प्रोग्रामिंग सीखने के लिए हमारे चैनल Learn Coding को सब्सक्राइब करें।
आज के इस एक video में मैं आपको कंप्लीट C Language सिखा दूंगा। तो ये C Language का जो full course मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ ये बिल्कुल ही फ्री होगा, इसके लिए आपको कोई भी चार्ज देने की ज़रूरत नहीं है। तो हम स्टार्ट करते हैं। C Language Basic क्या होता है। Basic में आ जाता है इंट्रोडक्शन टू सी, मतलब C Language क्या होता है आपको इंट्रोडक्शन जानना चाहिए। उसके बाद आपको C Language का सिंटैक्स ज़रूर जानना चाहिए, क्योंकि कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीखने से पहले उसके सिंटैक्स को आपको आना चाहिए कि उसका सिंटैक्स क्या है। उसके बाद हमें क्या करना, टर्बो सी कंपाइलर या फिर Dev C plus plus या कोड ब्लॉक्स I D E अपने सिस्टम में डाउनलोड और इंस्टॉल करना है, क्योंकि इन्हीं का यूज़ करके हम C Language के प्रोग्राम को बना सकते हैं। तो ये जो C Language का सिंटैक्स होगा, इसी सिंटैक्स का यूज़ करके हम सी का पहला प्रोग्राम लिख के दिखाएंगे आपके सामने। फिर हम keyword, Datatype, Variable, Identifier और ऑपरेटर के बारे में बताएंगे। तो ये सारे चैप्टर C Language के Basic होते हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं introduction to C basic concept क्या होता है। पहला क्वेश्चन है what is C Language. C Language क्या होता है? C is a middle level procedural oriented programming language developed by Dennis Ritchie at A T and T's Bell Laboratory in the year 1972 in USA. C Language एक मिडिल लेवल लैंग्वेज है। इसे मिडिल लेवल लैंग्वेज इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये हाई लेवल और लो लेवल यानी मशीन लेवल लैंग्वेज के फीचर को सपोर्ट करता है। ठीक है, इन दोनों के बीच जो गैप है उसको ख़त्म करता है, इसीलिए सी को मिडिल लेवल लैंग्वेज भी बोलते हैं। प्रोसीड्यूरल ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जिसे महान साइंटिस्ट डेनिस रिची ने डेवलप करा था। डेनिस रिची जो साइंटिस्ट है वो एक ऑपरेटिंग सिस्टम बनाना चाहते थे यूनिक्स नाम का, इसीलिए उन्होंने एक लैंग्वेज बनाई जिसका नेम उन्होंने क्या रखा, C Language. इसी C Language का यूज़ करके उन्होंने अपना पहला ऑपरेटिंग सिस्टम बनाई, बनाया यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम। आज के टाइम में C Language का यूज़ किया जाता है सिस्टम प्रोग्रामिंग, कंपाइलर डिज़ाइन और ऑपरेटिंग सिस्टम को बनाने के लिए। तो ये जो डेनिस रिची थे इन्होंने 1972 में यूएसए में A T and T's Bell Laboratory में इस C Language को डेवलप करा। तो ये हो गया इंट्रोडक्शन टू C Language. अभी हम आपको बताते हैं इस C Language का सिंटैक्स क्या होता है। तो जिस तरह से मैथमेटिक्स में प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए फॉर्मूला होता है, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में सिंटैक्स होता है। प्रोग्राम को लिखने के लिए आपको कुछ सिंटैक्स दिया जाता है, इसी सिंटैक्स का यूज़ करके आप प्रोग्राम लिख सकते हैं। तो यहाँ पे सिंटैक्स आप देख सकते हो, बड़ा ही सिंपल सिंटैक्स है। ये जो आपको हैश का सिंबल दिख रहा है इसको C Language में बोला जाता है प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव। और ये जो एस टी डी आई ओ है ये एक स्टैंडर्ड लाइब्रेरी है C Language में, इसी के अंदर सारे प्री डिफाइंड फंक्शन है C Language का, जिनका यूज़ हम अपने प्रोग्राम में करेंगे। तो इसका पूरा नाम होता है स्टैंडर्ड इनपुट आउटपुट। तो इसका एक्सटेंशन डॉट एच रखा गया है, मतलब ये एक हेडर फाइल है। तो हमें इस हेडर फाइल को इस प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव के साथ लिंक करना होता है।
इसीलिए हम एक स्टेटमेंट यूज़ करते हैं, उसका नेम है इंक्लूड। तो यहाँ पे हैज़ इंक्लूड स्टूडियो डॉट एच, ये पूरा हो गया हेडर फाइल का सेक्शन, यानी प्री प्रोसेसर कमांड हो गया। ठीक उसी तरह यहाँ पे एक और हेडर फाइल है कोनायो डॉट एच, इसका मतलब होता है console input output dot H. ठीक है, अगर आप अपने आउटपुट स्क्रीन कंसोल में कुछ भी इनपुट आउटपुट ऑपरेशन परफॉर्म कराएंगे तब आपको इसे इंक्लूड करना होगा। अभी देखो यहाँ पे वॉइड मेन, मेन एक फंक्शन है C Language में जिसका रिटर्न टाइप वॉइड है, मतलब ये कोई भी वैल्यू रिटर्न नहीं करेगा। इसकी बॉडी स्टार्ट होती है ओपन कर्ली ब्रैकेट से और क्लोज होता है इस वाले क्लोज कर्ली ब्रैकेट से। ये हो गया ओपन कर्ली ब्रैकेट, ये हो गया क्लोज कर्ली ब्रैकेट, और इसी बॉडी के बीच में हम जो भी स्टेटमेंट लिखेंगे वही एग्जीक्यूट होगा, वही प्रोग्राम हमारा होगा। तो इसके बीच हम कुछ भी स्टेटमेंट लिख सकते हैं। उसके, उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि C Language में हम आउटपुट के लिए यूज़ करेंगे एक फंक्शन होगा प्रिंटफ, इसका यूज़ हम आउटपुट के लिए करेंगे। और अगर हमें कुछ भी इनपुट लेना होगा तो हम एक और फंक्शन यूज़ करेंगे, इसका नेम होगा स्कैनएफ। ये होगा इनपुट के लिए यूज़ और इस वाले फंक्शन का यूज़ हम करेंगे आउटपुट के लिए। ये बेसिक चीज़ मैं आपको बता दे रहा हूँ। और हमारे इस कंप्लीट ट्यूटोरियल में आपको क्या मिलेगा, notes plus program plus concept मैं आपको समझाता हुआ चलूँगा। तो अभी पहला क्वेश्चन ये आता है कि हम C Language का प्रोग्राम बनाएंगे कैसे और कहाँ बनाना है। तो हमें यहाँ पे क्या करना होगा, अपने सिस्टम में how to download and install Turbo C. Turbo C यानी टर्बो कंपाइलर को हमें सिस्टम में इंस्टॉल करना होगा। आप चाहें तो Dev C++ या फिर कोड ब्लॉक्स को भी इंस्टॉल कर सकते हैं। तो चलिए हम देख जानते हैं कि टर्बो सी प्लस प्लस को कैसे अपने सिस्टम में इंस्टॉल करना है और उसे यूज़ कैसे करना है। एक और मोस्ट इम्पोर्टेंट बात आपको बताने के लिए क्या बच गया, ये जो आपको स्कैनएफ और प्रिंटफ फंक्शन दिख रहे हैं ना, ये दोनों प्री डिफाइंड फंक्शन है और ये दोनों इसी standard I O dot H header file के फंक्शन है। इसीलिए C Language के हर एक प्रोग्राम में हमें ये कंपलसरी होता है कि हम इस हेडर फाइल को अपने प्रोग्राम में क्या करें, इंक्लूड करें, स्टूडियो डॉट एच। इसको आप कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते, ये ऑप्शनल होता है। अगर आप टर्बो सी में प्रोग्राम बनाएंगे तभी आपको इस हेडर फाइल का यूज़ करना है, नहीं तो आप नहीं भी करेंगे तो चलेगा। Dev C++ या फिर कोड ब्लॉक्स में ये ऑप्शनल होता है, नहीं भी करेंगे तो आपका काम हो जाएगा। तो चलिए अभी हम आपको टर्बो सी कंपाइलर डाउनलोड और इंस्टॉल करके बताते हैं कि अपने सिस्टम में इसे कैसे इंस्टॉल करना है और यूज़ करना है। और इसी टर्बो सी का यूज़ करके हम पहला C Language का प्रोग्राम आपको लिख के दिखाएंगे। आप चाहें तो अपने सिस्टम में Dev C++ या फिर कोड ब्लॉक्स IDE का भी यूज़ कर सकते हैं।
टर्बो सी को डाउनलोड करने के लिए आपको अपने गूगल ब्राउज़र में आना है और यहाँ पे सर्च क्या करना है, टर्बो सी डाउनलोड। बस आपको इतना ही सर्च करके एंटर प्रेस करना है। जब आप एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है। इस वेबसाइट पे हम विजिट करके टर्बो सी को डाउनलोड करेंगे, फॉर्स डॉट कॉम। इसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से डायरेक्टली डाउनलोड कर पाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे फ्री डाउनलोड वाले ऑप्शन पे हम क्लिक कर देंगे।
ठीक है, तो हमारा ये अभी डाउनलोडिंग थोड़ा ही टाइम में स्टार्ट हो जाएगा। इसको क्लोज करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखो स्टार्ट डाउनलोड, तो हमें क्या करना है, स्टार्ट डाउनलोड पे फिर से क्लिक करना है। तो नीचे साइड में यहाँ पे देख सकते हैं हमारा ये कंप्लीट डाउनलोड हो चुका है। कंट्रोल जे प्रेस करके मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखो, अभी हम शो इन फोल्डर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखो हमारा टर्बो सी का ई फ़ाइल खुल चुका है। इस पे हमें क्या करना है, डबल क्लिक करना है। जब हम इस पे डबल क्लिक कर देंगे तो अभी क्या होगा, इसका सेटअप फाइल ओपन होगा और हमें यस नो का परमिशन बोलेगा तो हम यस करेंगे। तो हमारा इंस्टॉलिंग अभी देखो यहाँ पे चालू हो चुका है। नेक्स्ट करना है हमें, उसके बाद लाइसेंस को एक्सेप्ट करके फिर नेक्स्ट, अभी इंस्टॉल। तो देखो हमारा टर्बो सी का यहाँ पे आइकन डेस्कटॉप पे आ चुका है। फिनिश पे क्लिक करेंगे तो अभी हमने इसे न्यू फ्रेशली इंस्टॉल किया तो एक बार ये अपने से हमारे सिस्टम में इस तरह से ओपन होगा। मैं आपको एक एक स्टेप बताऊंगा कि इसमें प्रोग्राम कैसे बनेगा। तो ये सबसे पहले तो बाय डिफ़ॉल्ट विंडो है, तो हमें फाइल में जाना है और नया पेज लेना है। उसके बाद यहाँ पे एरो पे राइट साइड में क्लिक करेंगे तो हमारा पेज खुल चुका है। अभी यहाँ पे प्रोग्राम बनाने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें लिखना है हैज़ इंक्लूड। उसके बाद हमने क्या बोला था, एस टी डी आई ओ, ठीक है, ये हमारे हेडर फाइल का नेम है S T D I O dot H. उसके बाद एक और हेडर फाइल होगा हमारा हैज़ इंक्लूड conio dot H. तो मैंने जो आपको सिंटैक्स बताया है सेम उसी सिंटैक्स का यूज़ करके मैं यहाँ पे प्रोग्राम बना रहा हूँ। उसके बाद हमारा वॉइड मेन फंक्शन होगा, ओपन कर्ली ब्रैकेट और क्लोज कर्ली ब्रैकेट, और इसी के बीच हमारा स्टेटमेंट होगा जो भी कोड आप लिखना चाहते हैं। मान लो मुझे एक मैसेज प्रिंट करना है तो मैंने क्या बोला, आउटपुट के लिए हम क्या यूज़ करेंगे, प्रिंटफ फंक्शन यूज़ करेंगे। तो इस प्रिंटफ फंक्शन में हमें क्या लिखना है, जो भी मैसेज आप प्रिंट कराना चाहते हैं, जैसे हम क्या चाहते हैं, हम चाहते हैं Learn Coding, ठीक है, ये हमारे चैनल का नेम है। अगर आपने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया है, वीडियो को लाइक नहीं किया है, तो प्लीज़ कर दीजिए। अभी स्क्रीन होल्डिंग के लिए हम यहाँ पे गेट सी एच एक फंक्शन यूज़ करेंगे ताकि हमारा आउटपुट स्क्रीन होल्ड हो सके। तो ये get C H function conio dot H header file का प्री डिफाइंड फंक्शन है और ये जो प्रिंटफ फंक्शन है ये studio dot H header file का प्री डिफाइंड फंक्शन है। तो हमारा कोडिंग यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। कंपाइल करने के लिए ऊपर में कंपाइल का ऑप्शन है, हम इसमें जाएंगे और यहाँ पे क्लिक करेंगे। आप चाहें तो कीबोर्ड में अल्ट एफ नाइन भी प्रेस कर सकते हैं। तो देखो प्रोग्राम कंपाइल हो गया। अब इसे रन करने के लिए रन वाले ऑप्शन पे जाएंगे, कंट्रोल एफ नाइन से भी रन हो जाएगा। तो देखो Learn Coding मैसेज यहाँ पे आ चुका है। अभी एंटर प्रेस करो तो आपका कोडिंग विंडो आपके सामने फिर आ जाएगा।
तो देखो, अगर आप इस वीडियो को कंप्लीट देख लेते हो तो इसकी पूरी गारंटी है कि आप C Language सीख जाओगे और किसी के भी सामने मेरे ही तरह किसी को भी पढ़ा भी सकते हो। अभी चलो अपना अगला टॉपिक हम डिस्कस करते हैं।
नेक्स्ट टॉपिक क्या है हमारा, What is keyword. Keyword क्या होता है C Language में, फुल एक्सप्लेनेशन आप वीडियो को भी देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा। Keyword is a reserve word whose meaning already defined in the compiler. Keyword एक रिजर्व वर्ड है C Language में, जिसका मतलब कंपाइलर में पहले ही डिफाइंड किया जा चुका है। इसका मतलब कीवर्ड प्री डिफाइंड होते हैं। तो आपको एक बात क्या याद रखनी है, 32 कीवर्ड्स होते हैं C Language में टोटल। इंटरव्यू में अक्सर ये पूछा जाता है तो वो क्या होते हैं, int, char, float, double, void, auto, register, return, extern, go to, break, continue, do, switch, case, while, for, const, if, else, enum, signed, unsigned, static, size of, sort, struct, union, type def, volatile, default और लॉन्ग। तो ये टोटल 32 कीवर्ड्स होते हैं C Language में। अभी आपको दो बातें क्या याद रखनी है कि हम किसी भी कीवर्ड को एज अ Variable नेम और as a method name use नहीं कर सकते अपने पर्सनल काम के लिए। जैसे एक एग्जाम्पल के थ्रू मैं आपको शो करता हूँ यहाँ पे, अगर हम लिखें इंट फ्लोट इक्वल 10, तो इस फ्लोट को हम as a Variable name use नहीं कर सकते क्योंकि फ्लोट एक कीवर्ड है C Language में, इसका मीनिंग पहले ही डिफाइंड है। अगर हम लिखें डबल मेथड का नेम यानी फंक्शन का नेम अगर हम डबल ले तो हम ये भी नहीं ले सकते क्योंकि डबल भी एक C Language में कीवर्ड है। तो कीवर्ड को पहचानने का तरीका क्या होता है, चलिए हम प्रैक्टिकली आपको दिखाते हैं।
तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इस प्रोग्राम को मिटा देते हैं। ये हमारा लास्ट प्रोग्राम है जो हमने आपको बना के दिखाया था। तो कीवर्ड को पहचानने का तरीका क्या होता है कि आप जैसे ही कोई भी कीवर्ड लिखेंगे, जैसे I N, अभी कुछ नहीं हुआ, जैसे हम टी लिखे देखो इसका कलर व्हाइट हो गया। तो जितने भी कीवर्ड्स है C Language में उनका कलर टर्बो सी कंपाइलर में क्या होता है, व्हाइट कलर हो जाता है। Dev C plus plus code blocks में भी कलर चेंज होगा, पता नहीं कौन सा कलर वहां पे होता है। तो आप कीवर्ड का देखेंगे पहचानने का तरीका कि सबसे पहला कलर चेंज होगा, और किसी भी कीवर्ड को आप अपने पर्सनल यूज के लिए नहीं कर सकते, जैसे आप इस तरह से नहीं कर सकते फ्लोट इक्वल 10। कीवर्ड को आप एज अ Variable यूज नहीं कर सकते, अगर करेंगे तो आपको बढ़िया सा एरर मिलेगा। हमने जब लास्ट प्रोग्राम बनाया था तो उसमें भी देखो एक कीवर्ड यूज किया हुआ था वॉइड, वॉइड भी एक कीवर्ड है, इसका भी कलर देखो चेंज है, व्हाइट है, ठीक है। तो इस तरह से आप कीवर्ड को पहचान सकते हैं, वही है ना।
और हम का बोले थे,
हाँ, और कोई भी सी का प्रोग्राम बनाएंगे तो स्टूडियो डॉट एच हेडर फाइल, हम्म, हम्म,
क्या क्या चीज कंपलसरी है वो ध्यान दे लो। और एक बात ले, इसी में कंटिन्यू करें।
हाँ कर दे।
अगर आप कोई भी सी का प्रोग्राम बनाते हैं तो क्या क्या चीज़ कंपलसरी होगा मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले stdio dot H header file, ये कंपलसरी है इसका रहना। सेकेंड, ये मेन फंक्शन रहेगा। और ऑब्वियसली हम कोई भी प्रोग्राम अगर बना रहे हैं तो हमें उसका तो आउटपुट चाहिए होगा, तभी तो हम प्रोग्राम बना रहे हैं। तो अगर आउटपुट चाहिए तो प्रिंटफ फंक्शन भी हमें क्या करना होगा, यूज करना होगा। इतनी चीजें कंपलसरी है सी के हर एक प्रोग्राम में, क्योंकि ये सिंटैक्स का पार्ट है। ये conio dot H header file अगर आप नहीं भी रखेंगे तो भी चलेगा। और अभी मैं ये जो यूज करके आपको दिखा रहा हूँ इसे बोलते हैं कमेंट, ठीक है। अगर हम किसी भी चीज को कमेंट कर देते हैं तो कंपाइलर उसको इग्नोर कर देता है, उसे कंसीडर नहीं करता। तो ये हो गया सिंगल लाइन कमेंट। अभी मल्टीपल लाइन कमेंट अगर आपको एक बार में करना है तो आपको इस तरह से यूज करना है। तो ये हो गया मल्टीपल लाइन कमेंट। अभी आगे हम कुछ भी लिखेंगे तो ये हमारे प्रोग्राम का पार्ट होगा, ठीक है। तो इस कमेंट का भी आप यूज करेंगे अपने प्रोग्राम में, हम आपको करके भी दिखाएंगे। कोई भी प्रोग्राम बनाएंगे तो उसका सबसे पहले इंट्रोडक्शन हम कमेंट के थ्रू देंगे, ठीक है।
ये रहा हमारा अगला चैप्टर Datatype. तो हम सबसे पहले आपको ये बताते हैं what is Datatype, full explanation, मतलब इसको भी हम detail में कवर करेंगे। तो Datatype क्या होता है? Datatype specifies the size and type of values that can be stored in an variable. Datatype हमें साइज भी बताता है। साइज किसका बताता है? या तो Datatype खुद का साइज बताएगा Datatype का ही, या फिर जो भी Variable हम यूज़ कर रहे हैं उसके थ्रू भी हम Datatype का साइज पता लगा सकते हैं। साथ ही साथ Variable में हम किस तरह की वैल्यू को स्टोर कर रहे हैं उस वैल्यू के टाइप को भी कौन बताता है? Datatype. जैसे एग्जांपल के लिए अगर हम यहाँ पे लिख रहे हैं इंट ए इक्वल टेन, तो अभी इस ए में ये टेन वैल्यू आया है, तो इस टेन वैल्यू का टाइप कौन डिफाइन कर रहा है? ये इंट कर रहा है। ये टेन एक इंटीजर नंबर है, तो हमने ए में स्टोर करा तो ए का टाइप क्या बनना चाहिए? इंट बनना चाहिए। तो देखो ये इंट ना एक Datatype है, तो Datatype क्या स्पेसिफाई कर रहा है? टाइप ऑफ वैल्यू, वैल्यू का टाइप जो हम Variable में स्टोर करके रखे हैं वो भी बता रहा। और साथ ही साथ अगर हम इस तरह से लिखते हैं साइज ऑफ इंट, तो हमें Datatype का साइज भी पता चल जाएगा इंट का, या फिर आप इंट के जगह पे यहाँ पे साइज ऑफ ए भी लिख सकते हैं, क्योंकि हम ए Variable का ही तो एज अ इंटीजर यूज़ कर रहे हैं। अभी हम आपको ये बताते हैं कि Datatype कितने टाइप्स का होता है C Language में। दो तरह का होता है, पहला होता है प्राइमरी, सेकंड होता है सेकेंडरी। प्राइमरी Datatype में क्या क्या आते हैं? Int, char, float, double, void. तो इंटीजर Datatype का साइज होता है टू बाइट्स या फिर आप फोर बाइट्स भी बोल सकते हैं, ये कंपाइलर के ऊपर डिपेंड करता है। इसका रेंज होता है minus thirty two seven sixty eight से लेकर thirty two seven sixty seven तक। कैरेक्टर Datatype का रेंज होता है माइनस वन ट्वेंटी एट से प्लस वन ट्वेंटी सेवन तक, इसका साइज होता है एक बाइट का।
फ्लोट का साइज होता है फोर बाइट और इसका ये रेंज होता है one point seven five E की पावर माइनस थर्टी एट से लेकर थ्री पॉइंट फोर ई की पावर प्लस थर्टी एट। डबल का साइज होता है एट बाइट्स और वॉइड जो Datatype होता है इसका साइज जीरो बाइट होता है। वॉइड मतलब नथिंग, ये कोई भी साइज रिटर्न नहीं करता और इसका कोई भी टाइप भी नहीं होता, ठीक है। तो ये हो गया प्राइमरी Datatype. अभी सेकेंडरी Datatype आपको बता देते हैं, एरे, पॉइंटर, स्ट्रक्चर। इसी तरह आप चाहें तो यहाँ पे यूनियन भी लगा सकते हैं। तो ये सभी सेकेंडरी Datatype हैं। सेकेंडरी Datatype का साइज फिक्स नहीं होता है, वो आपके प्रोग्रामिंग के रिक्वायरमेंट के ऊपर डिपेंड करता है कि प्रोग्रामर कितना बड़ा प्रोग्राम बना रहा है, कितने वेरिएबल्स को यूज़ कर रहा है, ठीक है, वहाँ पे इसका साइज डिफाइंड होता है। तो अभी चलो प्रैक्टिकल में हम आपको ये बता देते हैं कि int char float double void Datatype का साइज कैसे प्रैक्टिकली प्रूव करके देख सकते हैं। इस कमेंट वाले सेक्शन को हटा देते हैं और अभी हम किस चीज़ का प्रोग्राम बना रहे हैं, हम आपको प्रोग्राम में ये दिखाएंगे कि कैसे किसी भी Datatype के साइज को आप पता लगा सकते हैं। तो हम कमेंट सेक्शन में सबसे पहले अपने प्रोग्राम का टाइटल यहाँ पे लिख दे रहे हैं, फाइंड Datatype साइज, ठीक है। तो कमेंट का यूज़ हम इसी तरह से करते हैं अपने प्रोग्राम का टाइटल बताने के लिए, किसी भी चीज़ का डिस्क्रिप्शन देने के लिए। तो अभी कोई भी हमारे प्रोग्राम को देखेगा तो वो समझ जाएगा कि अच्छा Datatype का साइज फाइंड करने का ये प्रोग्राम लिखने वाला है। तो इसलिए कमेंट देना अ-, बहुत अच्छा होता है ताकि आपका प्रोग्राम किसी को भी आसानी से समझ में आ जाए, आपको समझाना ना पड़े। तो यहाँ पे मेन फंक्शन के अंदर आते हैं। सबसे पहले एक इंटीजर टाइप का Variable बनाते हैं इंट ए। तो अभी इस ए Variable का टाइप क्या है, इस ए Variable का टाइप है इंटीजर। हमें कैसे पता चल रहा है, इस इंट Datatype की वजह से हमें पता चल रहा है, ठीक है। तो हमें इस इंट का ही साइज पता करना है, तो हम डबल कोट्स में percent D format string use करेंगे जो कि इंटीजर Datatype के लिए होता है C Language में, ठीक है। उसके लिए कॉमा देंगे हम यहाँ पे। अभी साइज ऑफ ऑपरेटर होता है जिसकी वजह से हम किसी भी Datatype का साइज पता कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम लिखेंगे इंट, तो ये हमें इंट का साइज बता देगा। गेट सी एच फंक्शन यूज़ कर रहे हैं स्क्रीन होल्ड करने के लिए, आउटपुट स्क्रीन होल्ड करने के लिए। कंट्रोल एफ नाइन से प्रोग्राम को रन कर रहे हैं। तो देखो यहाँ पे टू प्रिंट हुआ है, मतलब इंटीजर Datatype का साइज कितना है, टू है। तो हम चाहें तो यहाँ पे इंट के जगह पे ए को भी अगर साइज ऑफ में डालेंगे फिर भी इसका आउटपुट टू ही आएगा, क्योंकि ए किस टाइप का Variable है, इंटीजर टाइप का Variable है। तो यहाँ पे देखो टू आया है। तो अभी आपको लगता होगा ट्वेंटी टू प्रिंट हुआ है, लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ टू ही प्रिंट हुआ है। ये प्रीवियस आउटपुट भी हमें दिखा रहा है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, C L R S C R function use कर देंगे। तो ये जो C L R S C R function आपको दिख रहा है, ये conio dot H header file के अंदर प्री डिफाइंड फंक्शन अवेलेबल है। ये क्या करता है, हमारे आउटपुट स्क्रीन से पहले वाले आउटपुट को हटा देता है। अगर अभी हम प्रोग्राम को रन करेंगे तो देखो सिर्फ और सिर्फ टू प्रिंट हुआ है, ठीक है, टू बाइट्स इंटीजर का साइज। तो अभी इसका टाइप इंट है, तो हम क्या कर सकते हैं, इसमें इस तरह से इंटीजर वैल्यू ही ले सकते हैं, one two three four ten twenty इस तरह से।
और उस वैल्यू को हम क्या कर सकते हैं, बड़े ही आराम से यहाँ पे प्रिंट भी करा सकते हैं, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। अभी हमारे प्रोग्राम का रिजल्ट आएगा टेन, क्योंकि ए का वैल्यू क्या है, टेन है। लेकिन अगर हम मान लो यहाँ पे एक वैल्यू दे देते हैं टेन पॉइंट फाइव सिक्स, ठीक है, अभी हम इसको प्रिंट करने की कोशिश करेंगे अगर, तो यहाँ पे देखो क्या प्रिंट हुआ है, सिर्फ और सिर्फ टेन प्रिंट हुआ है। फ्रैक्शनल पार्ट को कंपाइलर ने इग्नोर कर दिया। ये इग्नोर इसलिए हुआ क्योंकि इस ए का टाइप क्या है, इस ए का टाइप है ये इंटीजर। तो अगर हमें फ्रैक्शनल वैल्यू भी चाहिए तो हमें क्या करना होगा, इस ए को एज अ फ्लोट Variable बनाना होगा। तो अभी ये पूरा रिजल्ट आएगा, लेकिन यहाँ पे हमें फॉर्मेट स्पेसिफायर भी चेंज करना होगा, परसेंट एफ। ये देख लो, फ्लोट के लिए परसेंट एफ, इंटीजर के लिए परसेंट डी या फिर परसेंट आई। तो अभी देखो यहाँ पे प्रोग्राम को रन करेंगे तो आउटपुट देखना दस पॉइंट छप्पन और चार जीरो ये बाय डिफ़ॉल्ट अपने से लेता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अगर हम ए का भी साइज पता करेंगे तो हमें कितना साइज बताएगा, ए का साइज बताएगा हमें फोर बाइट्स, जो कि फ्लोट का साइज होता है। अभी ए का टाइप क्या है, फ्लोट है, तो यहाँ पे देख लो साइज, तो देखो यहाँ पे साइज अभी हमें ज़ीरो बता रहा है क्योंकि साइज एक इंटीजर वैल्यू होता है, हमें इंटीजर के फॉर्म में रिजल्ट चाहिए होता है, ठीक है, इसीलिए ये ऐसा बोल रहा। हमें क्या करनी है, फॉर्मेट स्पेसिफायर बदल देना है, परसेंट डी करना है, क्योंकि हम साइज पता करना चाहते हैं तो साइज क्या है, एक इंटीजर वैल्यू है। अभी हम क्या करेंगे, इसको रन करेंगे तो फ्लोट का साइज मिल जाएगा फोर, क्योंकि हमें बस एक इंटीजर नंबर में फोर में साइज जानना था फ्लोट का, इसीलिए हमें format string percent D use करना है, तभी हमें फ्लोट का भी साइज पता चल जाएगा। तो चलिए अभी हम अपने अगले टॉपिक की ओर बढ़ते हैं।
What is variable. अभी हम आपको Variable के बारे में बताएंगे कि Variable क्या होता है C Language में, फुल एक्सप्लेनेशन मतलब टाइप के साथ एग्जाम्पल भी शेयर करेंगे। तो अगर आपसे कोई पूछ दे Variable के बारे में तो आपको सिंपली आंसर करना है, Variable is the name of memory location where we store data. Variable जो होता है वो मेमोरी लोकेशन का नेम होता है जहाँ पे हम डेटा स्टोर करते हैं। बिना Variable का यूज़ किए बिना हम कंप्यूटर मेमोरी में कोई भी डेटा, कोई भी वैल्यू स्टोर नहीं करा सकते और ना ही कंप्यूटर मेमोरी में पड़ी किसी भी वैल्यू को हम एक्सेस कर सकते हैं। बिना Variable के ये पॉसिबल नहीं है। तो यहाँ पे एग्जांपल के थ्रू अगर मैं आपको बताऊँ तो इसको आप कंसिडर करो, ये क्या है, ये है हमारा मेमोरी, ठीक है, रैम मेमोरी है, और इस मेमोरी में बहुत सारे छोटे-छोटे ब्लॉक्स हैं। तो ये मान लो ये चार ब्लॉक्स हैं और इनका कुछ भी पर्टिकुलर एड्रेस हो सकता है। मैं यहाँ पे रैंडमली कुछ भी एड्रेस ले रहा हूँ,
ये एड्रेस हो गया। अब मान लो मुझे इस पर्टिकुलर एड्रेस में कोई एक वैल्यू स्टोर करानी है, मुझे वैल्यू क्या स्टोर कराना है, टेन कराना है। तो अगर मैं यहाँ पे इस तरह डायरेक्ट टेन लिख दूँ तो ये टेन तो यहाँ पे स्टोर होगा नहीं, ठीक है। वैल्यू कहीं भी स्टोर हो सकता है, पर मान लो कि हमें इस ब्लॉक में स्टोर कराना है, तो अभी वैल्यू को स्टोर कराने के लिए हमें इस वैल्यू का एक नाम देना होगा। जैसे हमने यहाँ पे क्या लिखा, ए इक्वल टेन, तो अभी इस टेन का एक नेम हो गया है, वो क्या है, ए। और यही ए क्या है, ये ए है Variable. तो इसका टाइप हम दे देते हैं इंट। इसका मतलब क्या होगा कि हमें इस टेन को स्टोर कराने के लिए कंप्यूटर मेमोरी में टू बाइट्स का मेमोरी मिलेगा। तो यहाँ पे ये टेन स्टोर हो गया और इस ब्लॉक का नेम क्या हो गया, ए हो गया। अब मान लो मुझे इस वैल्यू को इस मेमोरी से फेच करना है, टेन यहाँ पे स्टोर हो गया है टू थाउजेंड एड्रेस में इस ब्लॉक के अंदर। मुझे अगर फेच करना है तो मैं कैसे फेच करूँगा, मुझे बस लिखना होगा प्रिंट ए। अगर हम ए को प्रिंट कर देंगे तो ये वैल्यू प्रिंट हो जाएगा, क्योंकि ये जो टेन स्टोर हुआ है इस ब्लॉक में जिसका एड्रेस टू थाउजेंड है, उसका हमने नेम क्या दिया है, हमने नेम दिया है ए, जो कि Variable का नेम है। अब मान लो इस पर्टिकुलर ब्लॉक के अंदर एक डेटा है, स्ट्रिंग टाइप का वैल्यू है राज, यूज़र का नेम है, ठीक है। अब इस राज को मुझे क्या करना है, अपने स्क्रीन में डिस्प्ले करना है, जो कि इस ब्लॉक के एड्रेस में स्टोर है, जिसका एड्रेस थ्री थाउजेंड है। तो इसको भी एक्सेस करने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना होगा, इसका भी एक नाम देना होगा। तो हमें नाम देने के लिए Variable चाहिए फिर से, तो हमें इस तरह से क्या करना होगा, Variable बनाना होगा। अभी हम क्या करेंगे, ए को प्रिंट करेंगे तो क्या होगा, हमारा ये राज वैल्यू प्रिंट हो जाएगा। इसका भी नाम मान लो हमने ए दिया, ठीक है। वैसे आप अलग नाम देंगे, सेम दो Variable का नेम हम नहीं दे सकते। तो Variable का सिंपल यूज़ है, कंप्यूटर मेमोरी में आप कुछ भी डेटा स्टोर कराना चाहते हैं या फिर वहाँ से डेटा फेच करना चाहते हैं, तब आपको Variable की ज़रूरत पड़ेगी। Variable क्या होता है, मेमोरी लोकेशन का नेम होता है। जैसे इस लोकेशन का एड्रेस टू थाउजेंड है तो इसका नेम हमने क्या रखा, ए। तो यही ए तो होता है Variable. और हम Variable क्या करते हैं, मेमोरी लोकेशन में डेटा स्टोर करते हैं। तो यहाँ पे हमने डेटा देखो स्टोर किया हुआ है। तो ये हो गए Variable क्या होता है। अभी चलो हम आपको बता देते हैं types of variable C language में। पहला होता है लोकल Variable, सेकंड होता है ग्लोबल Variable और थर्ड होता है स्टैटिक Variable. तो चलो हम प्रैक्टिकली प्रोग्राम के ज़रिए इन तीनों वेरिएबल्स को आपको प्रूव करके देते हैं लाइव। प्रोग्राम बनाने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले Variable बनाएंगे, क्योंकि हम आपको Variable का प्रोग्राम बता रहे हैं। तो इंट ए नाम का हमने यहाँ पे एक Variable बनाया मेन फंक्शन के जस्ट ऊपर हेडर फाइल के नीचे, ठीक है। उसके बाद मेन फंक्शन में अभी हम आ जाते हैं और यहाँ पे एक और Variable बनाते हैं इंट बी। उसके बाद हम बनाते हैं स्टैटिक इंट सी।
हमने तीन Variable बनाया है। तीन Variable में लोकल कौन सा है, ग्लोबल कौन सा है, स्टैटिक कौन सा है, अभी आपको पता नहीं चलता होगा। स्टैटिक आपको पता चल गया होगा क्योंकि यहाँ पे स्टैटिक लिखा हुआ, लेकिन ये हो गया अपना ग्लोबल Variable, इसको बोलते हैं ग्लोबल Variable. और ये ग्लोबल Variable प्रोग्राम में कहीं भी हम यूज़ कर सकते हैं क्योंकि ये ग्लोबल है, ठीक है। उसके बाद ये वाला जो Variable है इसको बोलते हैं हम लोग लोकल Variable, जो कि ये बी Variable लोकल है, इसीलिए इसको केवल इसी मेन फंक्शन के अंदर ही यूज़ किया जा सकता है। और ये वाला Variable हो गया हमारा स्टैटिक Variable. ये जो स्टैटिक Variable है इसको भी सिर्फ हम सिर्फ इसी मेन फंक्शन के अंदर ही यूज़ कर सकते हैं। लेकिन लोकल और स्टैटिक में डिफरेंस क्या है कि लोकल Variable जितना बार हम इसे यूज़ करेंगे उतना बार नया मेमोरी इसका क्रिएट होता है, लेकिन ये स्टैटिक Variable का एक मेमोरी ही बनता है, उसके बाद उसी सेम मेमोरी को ये बार-बार यूज़ करता है, ठीक है। स्टोरेज क्लास अपना अगला चैप्टर होगा, जब आगे आएगा तो हम वहाँ पे आपका डाउट और भी अच्छे से क्लियर कर देंगे, प्रैक्टिकल प्रूफ करके दिखाएंगे, ठीक है। अभी हम क्या कर रहे हैं, सबसे पहले इन वेरिएबल्स का डिफ़ॉल्ट वैल्यू क्या होता है आपको वो बताते हैं। तो तीन प्रिंटफ यूज़ कर रहे हैं, तीन Variable है हमारे पास। आप चाहें तो एक प्रिंटफ में भी काम कर सकते हैं, आगे चल के हम एक प्रिंटफ में ही काम करेंगे, लेकिन फ़िलहाल तीन में करके दिखा रहे हैं क्योंकि अभी अपना Basic है। इंटीजर टाइप का वैल्यू है तो परसेंट डी फॉर्मेट स्पेसिफायर, फिर से यहाँ पे भी क्या परसेंट डी कॉमा बी को प्रिंट करेंगे, और इस वाले प्रिंटफ में क्या प्रिंट करेंगे परसेंट डी, उसके बाद कॉमा सी को हमने प्रिंट करा। अभी आउटपुट देखने के लिए गेट सी एच फंक्शन लगा देंगे ताकि आउटपुट स्क्रीन आए, और स्क्रीन भी हम चाहते हैं क्लियर रहे, तो क्लियर स्क्रीन के लिए हम क्या करते हैं, मैंने आपको बताया था अगले प्रोग्राम में, इससे पिछले वाले प्रोग्राम में C L R S C R function ये स्क्रीन क्लियर करेगा, गेट सी एच स्क्रीन को होल्ड करता है, ये दोनों फंक्शन इस conio dot H header file के अंदर है। तो देखो हमने हर Variable के साथ कमेंट यूज़ कर दिया है, तो अभी हमें आपको ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि कौन सा ग्लोबल है कौन सा लोकल है। यही तो फ़ायदा होता है कमेंट यूज़ करने का। कमेंट हमारे प्रोग्राम का पार्ट नहीं होता, कंपाइलर इसको इग्नोर कर देता है। सबसे पहले प्रोग्राम को क्या करते हैं, सेव कर लेते हैं। फाइल में जाएंगे, सेव एस लेंगे हम, इसका एक नेम हम दे देते हैं वेर डॉट सी एक्सटेंशन होगा हमारा, ठीक है। प्रोग्राम सेव हो गया। अभी क्या कर रहे हैं, इसको रन कर रहे हैं, रन वाले ऑप्शन पे जाएंगे, रन कर देंगे। तो देखो यहाँ पे आउटपुट आ चुका है, समझ में नहीं आ रहा कौन सा Variable का आउटपुट कौन सा है, कोई बात नहीं। अलग अलग लाइन में हमें अगर रिजल्ट चाहिए ना C Language में, तो स्लैश एन यूज़ करेंगे हर एक वैल्यू के साथ, ठीक है। परसेंट डी के बाद आपको क्या करना है, स्लैश एन यूज़ करना है। मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे, इस तरह से।
अभी प्रोग्राम को फिर से रन करते हैं। अभी देखो ज़ीरो प्रिंट हुआ है, उसके बाद गार्बेज वैल्यू प्रिंट हुआ है, उसके बाद फिर से ज़ीरो प्रिंट हुआ है। तो ऐसा क्यों हो रहा बताते हैं। देखो पहले ज़ीरो प्रिंट हुआ यहाँ पे, यहाँ पे क्या प्रिंट हुआ, ज़ीरो। तो ग्लोबल Variable का डिफ़ॉल्ट वैल्यू क्या होता है, ज़ीरो होता है, तो ज़ीरो प्रिंट हुआ। उसके बाद लोकल Variable का डिफ़ॉल्ट वैल्यू होता है गार्बेज। गार्बेज मतलब कोई भी पॉजिटिव या फिर नेगेटिव नंबर, वो हर बार अलग हो सकता है, ठीक है। उसके बाद स्टैटिक Variable का डिफ़ॉल्ट वैल्यू भी होता है ज़ीरो। तो यही तीनों रिजल्ट तो यहाँ पे आया था, देखो। तो ये सिंपल सा टाइप्स ऑफ Variable थे C Language में।
हमारा नेक्स्ट टॉपिक क्या है, What is Identifier. Identifier क्या होता है C Language में, चलो हम आपको बता देते हैं। Identifier refers to the name that is use to identify variables, function and so on. ये जो Identifier होता है ना, ये नेम को रेफर करता है। तो वो नेम क्या हो सकता है, वो नेम हो सकता है Variable का नेम, फंक्शन का नेम, स्ट्रक्चर का नेम, यूनियन का नेम एंड सो ऑन, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए आपको समझाने के लिए लिखें इंट ए हमने लिखा, तो ये ए जो आपको दिख रहा है ये ए एक Identifier है। फिर मैंने क्या लिखा, मैंने लिखा इंट बी, तो ये बी भी Identifier है। तो हम जितना भी Variable अपने प्रोग्राम में यूज़ करने के लिए बनाते हैं वो सभी क्या है, वो सभी वेरिएबल्स होते हैं Identifier, ठीक है। अब मान लो आगे चल के मैंने क्या लिखा, वॉइड सम, फिर मैंने लिखा वॉइड फन। तो जितना भी फंक्शन का नेम हम बनाते हैं, जितने भी फंक्शन को हम बनाते हैं यूज़र डिफाइंड फंक्शन, वो सभी क्या है, वो सभी है Identifier. तो हम एक तरह से बोल सकते हैं कि जितने भी वेरिएबल्स होते हैं वो सभी Identifier होते हैं, जितने भी फंक्शन के नेम होते हैं वो सभी Identifier होते हैं। लेकिन सभी Identifier Variable नहीं हो सकते। क्यों? क्योंकि Identifier में तो देखो मेथड का नेम यानी फंक्शन का नेम भी आ रहा, Variable का नेम भी आ रहा, तो ये दोनों आ रहे, तो ये तो हो नहीं सकता कि सभी Identifier Variable है, क्योंकि ये सम नाम का ये क्या है, ये फंक्शन है, ये Variable नहीं है, लेकिन ये भी Identifier है, ये भी Identifier है, ठीक है। तो यही होता है Identifier. उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा। अब हम आपको बताएंगे What is operator. Operator क्या होता है C Language में, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। तो चलिए जान लेते हैं ऑपरेटर क्या होता है। Operator is a symbol that tells the compiler to perform mathematical and logical task. Operator एक तरह का सिंबल होता है जो कंपाइलर को ये बताता है कि अब यूज़र जो हम हैं वो मैथमेटिकल या फिर लॉजिकल टास्क परफॉर्म कराना चाहते हैं। ये कंपाइलर को पता चल जाता है अगर हम कोई भी ऑपरेटर यूज़ करते हैं अपने प्रोग्राम में तब, ठीक है। और प्रोग्राम में ऑपरेटर यूज़ करने का मतलब ही है कि हम मैथमेटिकल या फिर लॉजिकल टास्क परफॉर्म कराना चाहते हैं।
तो यहाँ पे टाइप्स ऑफ ऑपरेटर हम देख लेते हैं। हमारा फर्स्ट टाइप क्या है, अरिथमेटिक ऑपरेटर। अरिथमेटिक ऑपरेटर में आ जाते हैं प्लस, माइनस, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन और ये रिमाइंडर वाला मॉडुलस ऑपरेटर। ये पांचों होते हैं अरिथमेटिक ऑपरेटर के पार्ट। तो अरिथमेटिक ऑपरेटर का एग्जांपल हम आपको शो करेंगे आने वाले टॉपिक में, स्विच केस में हम आपको अरिथमेटिक का प्रोग्राम बना के दिखाएंगे, ठीक है, जहाँ पे ये पांचों ऑपरेटर हम यूज़ करेंगे। उसके बाद सेकंड होता है हमारा रिलेशनल ऑपरेटर। रिलेशनल ऑपरेटर में less than, greater than, less than equal, greater than equal, equal equal, not equal. Relational operator का यूज़ हम करते हैं किसी भी वैल्यू को आपस में कंपेयर करने के लिए, ठीक है। तो इसका प्रोग्राम भी हम आपको if else में बना के दिखाएंगे, जो कि हमारा अपकमिंग टॉपिक है, अभी आने वाला है थोड़ी देर में। थर्ड हो गया लॉजिकल ऑपरेटर। लॉजिकल में तीन ऑपरेटर होते हैं, लॉजिकल एंड, लॉजिकल और और लॉजिकल नॉट ऑपरेटर। तो इसका प्रोग्राम हम आपको यहीं पे अभी शो करके दिखाएंगे। फोर्थ हो गया इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट ऑपरेटर में प्लस प्लस माइनस माइनस होता है। तो pre increment pre decrement operator होता है जिसमें वेरिएबल के पहले ही इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट का सिंबल होगा, ठीक है। और पोस्ट इंक्रीमेंट पोस्ट डिक्रीमेंट में क्या होगा, वेरिएबल के बाद प्लस माइनस का सिंबल होगा। इसका मतलब यहाँ पे वैल्यू पहले इंक्रीज हो जाएगा, फिर यहाँ पे हम प्रिंट करेंगे तो दिखेगा, यहाँ पे वैल्यू पहले प्रिंट होगा फिर इंक्रीज करेगा बाद में। पोस्ट मतलब बाद, प्री मतलब पहले। तो इसका प्रोग्राम भी हम आपको अभी शो करके दिखाएंगे, आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है, समझ में आ जाएगा। फिर हो गया हमारा फिफ्थ नंबर पे टर्नरी ऑपरेटर। इसका भी यूज़ हम क्या करते हैं, कंपेयर करने के लिए। दो तीन वैल्यू अगर आपको साथ में कंपेयर करनी है बिना इफ़ के, तब आप क्या करेंगे, टर्नरी ऑपरेटर का यूज़ करके कर पाएंगे। एक लाइन में हो जाता है इसका सारा काम। अभी हो गया असाइनमेंट ऑपरेटर, ये इक्वल, इसका यूज़ होता है किसी भी वैल्यू को असाइन करने के लिए वेरिएबल में, या फिर किसी भी चीज़ को एक दूसरे चीज़ में असाइन करने के लिए, इसीलिए इसका नेम है असाइनमेंट ऑपरेटर। तो चलिए हम आपको लॉजिकल इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट टर्नरी और असाइनमेंट ऑपरेटर का प्रोग्राम प्रैक्टिकल करके दिखाते हैं।
सबसे पहले हम आपको प्रोग्राम में क्या करते हैं, असाइनमेंट ऑपरेटर का एग्जांपल दिखाते हैं। तो अगर हम लिखें इंट ए इक्वल टेन, तो यहाँ पे हमने इस वैल्यू टेन को स्टोर करने के लिए वेरिएबल ए में कौन सा ऑपरेटर यूज़ किया हुआ है, इक्वल ऑपरेटर। तो यही इक्वल कहलाता है असाइनमेंट ऑपरेटर, ठीक है। अभी हम प्रिंटफ में सबसे पहले क्या कर रहे हैं, ए को प्रिंट कर दे रहे हैं, तो यहाँ पे टेन रिजल्ट आना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे अभी हम प्री इंक्रीमेंट ऑपरेटर यहाँ पे यूज़ करेंगे। प्री इंक्रीमेंट, प्री इंक्रीमेंट मतलब प्लस प्लस ए, वेरिएबल के पहले ऑपरेटर होगा, यानी ऑपरेंड के पहले operator pre increment plus plus. अभी यहाँ पे क्या करेंगे, पोस्ट इंक्रीमेंट करेंगे तो ए प्लस प्लस, वेरिएबल के बाद ऑपरेटर, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करने वाले हैं हम, प्री डिक्रीमेंट करने वाले हैं, तो माइनस माइनस ए, उसके बाद पोस्ट डिक्रीमेंट बच गया तो ए माइनस माइनस, और लास्ट में क्या करते हैं, यहाँ पे अपने रिजल्ट ए को फिर से प्रिंट करते हैं।
अभी इस प्रोग्राम का मैं आपको रिजल्ट दिखा रहा हूँ, आउटपुट उसके बाद ड्राई रन करके समझा भी दूंगा, ठीक है। कंट्रोल एफ नाइन मैंने प्रेस करा, अपना प्रोग्राम रन हुआ। सबसे पहले ए का नॉर्मल वैल्यू टेन, फिर बढ़ गया एक इलेवन, फिर इलेवन, फिर इलेवन, फिर इलेवन, फिर टेन। तो ये क्यों हुआ अभी आपको समझाते चलिए। देखो यहाँ पे ए को प्रिंट करा तो यहाँ पे टेन प्रिंट होगा, कॉमन सा बात है। उसके बाद अभी इस लाइन पे आते हैं, प्लस प्लस ए मतलब टेन से वैल्यू एक बढ़ेगा, एक बढ़ेगा तो इलेवन हो गया। इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट में वैल्यू एक बढ़ता है या तो घटता है, तो अगर प्लस प्लस ए पहले है तो पहले वैल्यू बढ़ जाएगा, ठीक है। उसके बाद अभी क्या हुआ, यहाँ पे देखो ए प्लस प्लस है, तो अभी यहाँ पे ए का वैल्यू क्या है, पहले इलेवन था तो वो इलेवन प्रिंट होगा, उसके बाद प्रिंट होने के बाद यहाँ पे वैल्यू बढ़ चुका है, ट्वेल्व हो चुका है। फिर हमने क्या किया, यहाँ पे माइनस माइनस ए किया तो ए का वैल्यू अभी ट्वेल्व है तो घट के क्या हो गया इलेवन। फिर हम क्या कर रहे, पोस्ट डिक्रीमेंट कर रहे, तो यहाँ पे क्या होगा, ए का वैल्यू क्या है अभी इलेवन, तो सबसे पहले इलेवन प्रिंट होगा, उसके बाद वैल्यू क्या होगा घटेगा, तो इलेवन से एक घटेगा टेन होगा। फिर हमने यहाँ पे ए को प्रिंट करा तो यहाँ पे टेन प्रिंट हुआ, तो यही सेम रिजल्ट यहाँ पे है, देख लो, ठीक है। तो ये हो गया assignment operator, pre increment, post increment, pre decrement, post decrement operator. अब एक और आपको बताते हैं, अगर हम लिखें ए प्लस इक्वल टेन, तो ये जो आपको बीच में दिख रहा है ना, ये भी असाइनमेंट ऑपरेटर ही है, इसको बोलते हैं कंपाउंड असाइनमेंट ऑपरेटर और इस वाले को बोलते हैं सिंपल असाइनमेंट ऑपरेटर। तो इसमें क्या होता है कि वैल्यू एक बार में ही दस बढ़ जाएगा। अगर यहाँ पे इसको हम प्रिंट करें, ये भी आपको बताना ज़रूरी है क्योंकि आप बहुत जगह इसको भी देखोगे, फिर आपको ये समझने में दिक्कत होगी, आपको लगेगा कि मैंने बताया ही नहीं, ठीक है। ए को प्रिंट करते हैं, स्लैशन लगा देते हैं। अभी हम प्रोग्राम को रन कर रहे हैं तो लास्ट में ए का वैल्यू क्या प्रिंट होना चाहिए, बीस प्रिंट होना चाहिए। ये देखो बीस प्रिंट हुआ, इसका मतलब ये अगर आप एक बार में बहुत सारी वैल्यू को घटाना बढ़ाना चाहते हैं तब आप इसका यूज़ कर सकते हैं। अब बताते हैं आपको टर्नरी ऑपरेटर के बारे में, टर्नरी ऑपरेटर कैसे यूज़ करेंगे। प्रिंटफ लिखो सिंपल सा, हमें बस रिजल्ट चाहिए तो एक ही format specifier percent D use कर रहे हैं। और यहाँ पे टर्नरी ऑपरेटर ना दो Variable के साथ काम करता है, दो ऑपरेंड के साथ काम करता है। तो यहाँ पे एक और Variable मुझे बनाना होगा, बी नाम का, मैंने ट्वेंटी वैल्यू इसमें डाल दिया। अभी तक जो असाइनमेंट और इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट ऑपरेटर था वो एक ऑपरेंड पे काम करता है, इसीलिए इसको यूनरी ऑपरेटर बोलते हैं, ठीक है। अभी ये टर्नरी ऑपरेटर दो ऑपरेंड पे काम करता है, दो Variable पे। सबसे पहले यहाँ पे कंडीशन देते हैं, बिना इफ का ये काम करता है। ए ग्रेटर अगर बी करें तो क्वेश्चन मार्क देना है, उसके बाद ए प्रिंट होगा अगर ए का वैल्यू बड़ा होगा, नहीं तो कॉलन बी प्रिंट होगा, बी का वैल्यू अगर बड़ा होगा। यही होता है टर्नरी ऑपरेटर। अभी इस प्रोग्राम को क्या कर रहे हैं हम, इस प्रोग्राम को हम रन कर रहे हैं। तो चलिए कर देते हैं इसको रन।
लास्ट में यहाँ पे एक एरर हमें डिस्प्ले हो चुका है। एरर क्या डिस्प्ले हुआ है? यहाँ पे एरर इसलिए बोल रहा क्योंकि एक पैरेंथेसिस हमने ज़्यादा लगाया हुआ है। अभी फिर से रन करके देखते हैं प्रोग्राम को। तो लास्ट में देखो रिजल्ट 20 प्रिंट हुआ है क्योंकि 10 और 20 में कौन सा बड़ा है। एक काम करते हैं, सबसे पहले इस सारे कचड़ा को हम हटा देते हैं, ठीक है। ये हमें डिस्टर्ब कर रहा है, हम Variable को अपने नहीं देख पा रहे, तो ये बड़े दुख की बात है, ठीक है। अभी ज़्यादा नहीं मिटाते क्योंकि दिख नहीं रहा ऊपर का चीज़। टर्बो सी में एक प्रॉब्लम होता है, ऊपर नीचे करने में बहुत मुश्किल है, माउस से तो बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। तो देखो अभी अपने पास दो Variable है और इन दोनों में टेन ट्वेंटी है। तो यहाँ पे कंडीशन चेक हुआ, क्या टेन ग्रेटर देन ट्वेंटी है, कंडीशन फॉल्स हो गया। जैसे ही कंडीशन फॉल्स हुआ ये बी प्रिंट हो गया। अभी अगर वैल्यू रिप्लेस कर दे इसका, इसका वैल्यू कर देते हैं पचास। अब फिर से रन करते हैं कंट्रोल एफ नाइन। तो अभी देखो पचास प्रिंट हुआ, इसका मतलब ए ग्रेटर बी क्या पचास बीस से बड़ा है, कंडीशन ट्रूथ, अभी ए प्रिंट हो गया, ठीक है। यहाँ पे ए में दिखा देता हूँ वाइट करके, ये ए अभी प्रिंट हो गया। तो टर्नरी ऑपरेटर का यूज़ आप if else के अल्टरनेट में कर सकते हैं। अगर आपको if else use करने से मना किया जाए तब आप टर्नरी ऑपरेटर यूज़ करिएगा, तो वहाँ पे भी आपका कंडीशन चेक होगा और ये एक लाइन में काम कर जाता है, इसके लिए मल्टीपल लाइन का कोड लिखने की ज़रूरत नहीं है। अब हम आपको लॉजिकल ऑपरेटर का प्रोग्राम बना के दिखाते हैं। तो यहाँ पे देखो टर्नरी में हमने एक रिलेशनल ऑपरेटर भी यूज़ कर दिया था ग्रेटर देन, इसका मतलब आप समझो रिलेशनल ऑपरेटर भी हमने कवर कर दिया, ठीक है। तो इसको क्या करते हैं, हटा देते हैं। अभी बात होगी लॉजिकल ऑपरेटर की। लॉजिकल ऑपरेटर भी क्या करता है, दो ऑपरेंड में काम करता है, यानी दो Variable होना चाहिए। यहाँ पे ए ग्रेटर बी लिख रहे हैं, उसके बाद लॉजिकल एंड ऑपरेटर, और यहाँ पे फिर से क्या लिख रहे हैं, ए लेस देन बी। अगर दोनों कंडीशन ट्रू होगा तभी ये रिजल्ट ट्रू देगा, ट्रू होगा मतलब वन प्रिंट होगा। फिर से एक प्रिंटफ, प्रिंटफ बहुत लिखना पड़ता है, ठीक है, टाइम लगता है, मेरा टाइपिंग उतना तेज नहीं है तो थोड़ा सा वेट कर लो, पर समझोगे ज़रूर। यहाँ पे अभी लॉजिकल और ऑपरेटर की बात करें तो बड़ा ही सिंपल है, फिर से ए ग्रेटर बी लिखो, लॉजिकल और ये रहा यहाँ पे कीबोर्ड में, उसके बाद यहाँ पे ए लेस देन बी। तो इसमें अगर एक भी कंडीशन ट्रू हुआ तो रिजल्ट ट्रू आएगा, मतलब वन आएगा, ठीक है। फिर अभी एक और प्रिंट एफ, क्योंकि लॉजिकल तीन ठो होता है ना, दो होता तो बहुत आसानी हो जाता, कोड कंप्लीट हो गया था। स्लैशन लगा देते हैं, कॉमा, उसके बाद लॉजिकल नॉट, तो पहले नॉट का सिंबल दे दो और यहाँ पे एक सिंपल सा कंडीशन ए ग्रेटर बी दे दो। तो ये हो गया लॉजिकल ऑपरेटर। सबसे पहले इसका रिजल्ट दिखाते हैं, फिर आपको ड्राई रन करके समझा भी देंगे। तो प्रोग्राम को करते हैं हम अभी रन। तो देखो ज़ीरो वन ज़ीरो ये रिजल्ट आया है। न्यू लाइन में क्यों नहीं आया, क्योंकि यहाँ पे स्लैशन नहीं दिया।
तो इसका रिजल्ट क्या आया था? इसका रिजल्ट आया था ज़ीरो। ज़ीरो क्यों आया? क्योंकि टेन ग्रेटर ए ग्रेटर बी है, मतलब क्या पचास बीस से बड़ा है, यहाँ पे तो कंडीशन ट्रू हो गया। फिर क्या वही पचास बीस से छोटा है, यहाँ पे कंडीशन फॉल्स। अगर एक भी कंडीशन फॉल्स मतलब फॉल्स, और फॉल्स का वैल्यू होता है ज़ीरो। फिर आ जाते हैं यहाँ पे नीचे में, सेम कंडीशन है, क्या पचास बीस से बड़ा है, कंडीशन ट्रू, क्या पचास बीस से छोटा है, कंडीशन फॉल्स। अगर एक भी कंडीशन ट्रू तो यहाँ पे ट्रू होगा तो वन आया। फिर यहाँ पे नीचे लाइन में आ जाते हैं, यहाँ पे क्या हुआ, क्या पचास बीस से बड़ा है, कंडीशन ट्रू तो वन प्रिंट होना चाहिए। लेकिन आगे में क्या लगा हुआ है, नोट लगा हुआ है, तो नोट क्या करता है, रिजल्ट को रिवर्स कर देता है, जीरो कर देता है। वन को जीरो यानी कंडीशन ट्रू था तो फॉल्स कर देगा। तो यहाँ के, यहाँ पे ए का वैल्यू पचास है इसीलिए पचास से कंपेयर कर रहे हैं, बी का वैल्यू बीस है इसीलिए बीस से कंपेयर कर रहे हैं। रन कराते हैं, न्यू लाइन में रिजल्ट आएगा, इस बार कोई दिक्कत नहीं। देखो ज़ीरो वन ज़ीरो, तो ये लॉजिकल ऑपरेटर का सिंपल सा प्रोग्राम था।
C language के जितने भी Basics टॉपिक थे हमने आपको कवर करके अभी दिखाया। अगर आपको अभी तक video अच्छा लगा हो तो video को लाइक करिए, शेयर करिए, और आपसे एक प्रॉमिस करता हूं कि आने वाले दिनों में C plus plus, Java, Python, H T M L, C S S, JavaScript और ओरेकल डेटाबेस, इन सभी सब्जेक्ट्स का भी full course मैं आपके लिए लाऊंगा बिल्कुल फ्री में, ठीक है। तो video को लाइक करिए, शेयर करिए। अभी हमारा नेक्स्ट मॉड्यूल क्या है, कंडीशनल स्टेटमेंट। ये थोड़ा सा Advance टॉपिक हो रहा है C Language का, धीरे धीरे हम Advance की ओर जा रहे हैं। तो पहला हो गया इफ़ स्टेटमेंट। अगर एक कंडीशन है तो हम इफ़ यूज़ करेंगे, अगर दो कंडीशन है तब हम if else use करेंगे, दो से ज़्यादा कंडीशन के लिए हम if else if statement use करेंगे। अगर कंडीशन के अंदर कंडीशन हमें देनी है तब हम नेस्टेड इफ़ यूज़ करेंगे। और मल्टीपल चॉइस कंडीशन के साथ हमें काम करना है और पर्टिकुलर किसी एक को सेलेक्ट करके काम करना है तब हम स्विच का यूज़ करेंगे। तो चलिए चलिए अभी हम कंडीशनल स्टेटमेंट एक एक करके डिस्कस करते हैं। अब हम आपको बताएंगे कि इफ़ स्टेटमेंट क्या होता है C Language में। तो हमने लिखा है what is if statement, full explanation मतलब एग्जाम्पल प्रोग्राम भी डिस्कस करेंगे और इसका सिंटैक्स भी आपको बताएंगे। तो सबसे पहले इफ़ स्टेटमेंट होता क्या है, इसका यूज़ हमें कब करना है वो जान लेते हैं। If statement is used when we want to test a condition. If statement का यूज हम तब करेंगे जब हमें कंडीशन टेस्ट करनी हो। हम कोई कंडीशन टेस्ट करना चाहते हैं और वो भी एक सिंगल कंडीशन है हमारे पास, तब हम यूज़ करेंगे इफ़ स्टेटमेंट। तो इफ़ स्टेटमेंट का प्रोग्राम बनाने के लिए इफ़ स्टेटमेंट का पास एक सिंटैक्स होता है। ये इफ़ स्टेटमेंट का खुद का सिंटैक्स है। जिस तरह से मैथ्स में फॉर्मूला होता है, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में हर एक टॉपिक का सिंटैक्स होता है। तो यहाँ पे हमें लिखना होगा इफ़, और इस पार्ट में हमारे पास पैरेंथेसिस के अंदर क्या होगा, कंडीशन होगा। अगर ये कंडीशन सही हुआ, ये ट्रू होगा, तभी ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूट करेगा जो इस बॉडी के अंदर लिखा हुआ है, ओपन करली ब्रैकेट और क्लोज करली ब्रैकेट के बीच में।
अगर ये कंडीशन फॉल्स हो जाता है तो ये वाला स्टेटमेंट एग्जीक्यूट नहीं करेगा, हम सीधा यहाँ से बाहर आ जाएंगे और यहाँ पे जो कुछ भी स्टेटमेंट रहेगा ये एग्जीक्यूट करेगा। कंडीशन ट्रू हो या फिर फॉल्स हो, इफ़ स्टेटमेंट के बाहर का स्टेटमेंट हमेशा एग्जीक्यूट करेगा। तो अभी हम आपको बताते हैं कि write a program to show the example of if statement. तो चलिए एक सिंपल सा इफ़ स्टेटमेंट का हम प्रोग्राम बना के आपके साथ एग्जाम्पल प्रैक्टिकल शो करके दिखाते हैं।
अब आप प्रोग्राम देखोगे प्रोग्राम कैसे बनेगा। सबसे पहले हम क्या करते हैं, एक इंटीजर टाइप का Variable ले लेते हैं पासवर्ड नाम का, ठीक है। हम अपने मोबाइल फ़ोन में भी क्या करते हैं कि पासवर्ड सही एंटर करते हैं तभी हमारा मोबाइल फ़ोन अनलॉक होता है, और उसमें भी एक ही कंडीशन होता है, अगर पासवर्ड सही होगा तो अनलॉक होगा, नहीं तो लॉक ओपन नहीं होगा। तो यहाँ पे भी इफ़ यूज़ करेंगे हम, तो इसमें भी एक ही कंडीशन होता है, ठीक है। अगर हमारा पासवर्ड इक्वल इक्वल, मान लो हमारे मोबाइल फ़ोन में फोर डिजिट का पासवर्ड है टू थ्री ज़ीरो एट, अगर पासवर्ड और मोबाइल का पासवर्ड टू थ्री ज़ीरो एट दोनों बराबर होते हैं तब क्या होगा, हमारा मोबाइल अनलॉक होगा या फिर हम यहाँ पे इफ़ बॉडी के अंदर आएंगे। तो यहाँ पे हमें पासवर्ड में एक वैल्यू इनपुट करनी होगी। तो हम क्या करते हैं, प्रिंटफ फंक्शन में एक मैसेज देते हैं। सबसे पहले अभी हम रन टाइम में यूज़र से वैल्यू ले रहे हैं, हम क्या बोल रहे हैं, एंटर पासवर्ड, आप अपना पासवर्ड एंटर करिए, ये हम मैसेज दे रहे हैं। उसके बाद हमें पासवर्ड एंटर करना होगा, तो स्कैनफ फंक्शन से हम वैल्यू इनपुट लेंगे। तो हमें इंटीजर टाइप की वैल्यू इनपुट लेनी है, तो परसेंट डी फॉर्मेट स्पेसिफायर, उसके बाद किस में इनपुट करानी है, पासवर्ड Variable में, तो एम्परसेंट पासवर्ड यहाँ पे लिखना है, ठीक है। एड्रेस ऑफ ऑपरेटर के साथ पासवर्ड Variable को आपको यहाँ पे लिखना है। तो अभी हमारा प्रोग्राम का बेसिक चीज़ रेडी हो चुका है। अगर पासवर्ड टू थ्री ज़ीरो एट हम एंटर करेंगे तब हम लॉगिन हो जाएंगे, ठीक है, हमारा अनलॉक हो जाएगा, जो भी पासवर्ड रहेगा वो खुल जाएगा। तो यहाँ पे हम एक मैसेज दे देते हैं वेलकम, ठीक है। और इस इफ़ के बाहर भी हम एक मैसेज दे देते हैं, एक स्टेटमेंट लिख देते हैं यहाँ पे। ये हमेशा एग्जीक्यूट होगा, फिर चाहे पासवर्ड सही हो या फिर ना हो। यहाँ पे क्या लिख देते हैं, मेन फंक्शन, ठीक है, मेन फंक्शन एंडेड, हमने ये मैसेज यहाँ पे लगा दिया। अभी इस प्रोग्राम को अगर मैं रन करूँ तो हमें सबसे पहले एक वैल्यू इनपुट करने बोलेगा, ठीक है। तो गेट सी एच फंक्शन हमने अभी नहीं लगाया है तो लगा देते हैं, ठीक है। ऊपर में हम C L R S C R function भी लगा देते हैं स्क्रीन को क्लियर रखने के लिए। और सबसे बड़ी बात, इस प्रोग्राम को हम सेव कर लेते हैं, ठीक है, किस नाम से, इफ डॉट सी नाम से। सेव हो गया हमारा प्रोग्राम। अब हम इसे कर रहे हैं रन, तो कंट्रोल एफ नाइन प्रेस करेंगे, एंटर पासवर्ड। अगर मैं पासवर्ड एंटर करता हूँ टू थ्री ज़ीरो एट, ठीक है, मान लो मैंने एंटर करा टू थ्री ज़ीरो एट, ये हमारे मोबाइल का मान लो पासवर्ड है, हमने एंटर करा, देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है, वेलकम, उसके बाद मेन फंक्शन एंडेड, ये मैसेज भी आ गया। तो अभी आपको समझ में नहीं आता होगा रिजल्ट कैसे आया।
सबसे पहले तो हम न्यू लाइन में वैल्यू इनपुट लेंगे, तो यहाँ पे लगाते हैं स्लैश एन। इस मैसेज के बाद हमारा अगला मैसेज भी न्यू लाइन में आए। अभी करते हैं फिर से इसको रन। अभी पासवर्ड हम इनपुट कर देते हैं फोर फाइव सेवन एट, ठीक है, सेवन सिक्स। तो ये पासवर्ड देखो गलत पासवर्ड है, तो मेन फंक्शन एंडेड मैसेज आ गया, लेकिन हम वेलकम मैसेज नहीं आया, मतलब हम लॉगिन नहीं हो पाए हैं। तो यहाँ पे अगर हम करेक्ट पासवर्ड डालते हैं, जैसे two three two three zero eight हमने पासवर्ड डाला, तो अभी देखो वेलकम भी आया है, मेन फंक्शन एंडेड भी आया है, इसका मतलब हम लॉगिन हो चुके हैं, हमने सही पासवर्ड यहाँ पे एंटर करा, दोनों बराबर थे। तो अगर एक कंडीशन हो, इस तरह का सिचुएशन हो, तब आप इफ़ स्टेटमेंट यूज़ करेंगे। हमारे मोबाइल फ़ोन में भी एक ही कंडीशन होता है, पासवर्ड सही डालेंगे तो खुल जाएगा, नहीं तो नहीं खुलेगा। तो बस इसी केस में इसको यूज़ करना है। मैंने रियल लाइफ से रिलेटेड प्रोग्राम इसलिए बनाया ताकि आपको अच्छे से समझा सकूं। अब हम आपको कंडीशनल स्टेटमेंट का सेकंड चैप्टर बताएंगे, if else statement. If else statement क्या होता है, इसका यूज़ कहाँ करना है, syntax, flow chart, algorithm, program, सभी चीज़ें डिस्कस करूंगा इसका। ये सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला इफ एल्स स्टेटमेंट है कंडीशनल में, ठीक है। ये क्या होता है, it is use to execute two statements, either if statement और else statements for a single condition. If else क्या करता है कि दो स्टेटमेंट्स को एग्जीक्यूट करता है, या तो इफ स्टेटमेंट एग्जीक्यूट करेगा या तो एल्स स्टेटमेंट एग्जीक्यूट करेगा, वो भी एक सिंगल कंडीशन के लिए। कंडीशन हमारे पास एक ही होगा, लेकिन इसी एक कंडीशन पे या तो इफ स्टेटमेंट चलेगा या तो एल्स पार्ट का स्टेटमेंट एग्जीक्यूट करेगा, और यही इफ एल्स सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला कंडीशनल स्टेटमेंट है। तो इसका सिंटैक्स देख लो, यहाँ पे इसी सिंटैक्स का यूज़ करके हम प्रोग्राम बनाएंगे। यहाँ पे देखो इफ और हमारा कंडीशन होगा, अगर ये कंडीशन मान लो सही होता है तब क्या होगा, ये वाला स्टेटमेंट एग्जीक्यूट करेगा, स्टेटमेंट वन यहाँ पे रन कर जाएगा। और मान लो ये वाला कंडीशन मान लो बाय चांस गलती हो गया, फिर क्या होगा, हम डायरेक्ट यहाँ पे आएंगे एल्स में और ये वाला स्टेटमेंट एग्जीक्यूट करेगा। तो आप देख सकते हैं कंडीशन अपने पास एक ही है, अगर कंडीशन सही होता है तो ये चलेगा, कंडीशन गलत होता है तो ये चलेगा। रियल लाइफ एग्जांपल, अगर कोई पर्सन 18 प्लस है तो वो क्या कर सकता है, वोटिंग कर सकता है, 18 से नीचे उसका एज है तो वो वोट नहीं कर सकता। तो इसी प्रोग्राम को हम बनाएंगे, लेकिन प्रोग्राम बनाने से पहले इस प्रोग्राम का एल्गोरिदम और फ्लो चार्ट हम आपको ड्रॉ करके दिखा देते हैं ताकि आपका डाउट और अच्छे से क्लियर हो। Write a program to check a person is eligible for vote और नॉट. इसी प्रोग्राम का हम क्या करेंगे, एल्गोरिदम आपको लिख के दिखाएंगे। तो चलिए एल्गोरिदम लिखते हैं। तो एल्गोरिदम क्या होता है सबसे पहले ये बता देता हूँ आपको। Step by step detail description of any program is called algorithm. तो चलिए इस प्रोग्राम का एल्गोरिदम लिखते हैं। स्टेप वन, जैसा कि मैंने बोला स्टेप बाय स्टेप, तो स्टेप वन होगा स्टार्ट।
स्टेप टू, स्टेप टू में हम क्या करेंगे, इनपुट एज, जो भी यूज़र होगा उसका एज इनपुट करेंगे। उसके बाद step three, if age greater 18 then print होना चाहिए। क्या मैसेज प्रिंट होना चाहिए? प्रिंट हो जाना चाहिए वोट, मतलब वो एलिजिबल है वोट देने के लिए, ठीक है। अदरवाइज प्रिंट में क्या मैसेज आना चाहिए? प्रिंट में मैसेज आ जाना चाहिए नॉट एलिजिबल फॉर वोट। इस तरह से एल्गोरिदम कंप्लीट हुआ। अब हम स्टेप फोर में क्या करेंगे? स्टेप फोर में हम करेंगे स्टॉप, या फिर आप एंड भी लिख सकते हैं, जो आपकी मर्जी। तो अगर आप किसी भी प्रोग्राम को बनाने से पहले उसका एल्गोरिदम इस तरह से लिख लेते हैं स्टेप बाय स्टेप, तो आप कोई भी प्रोग्राम बहुत ही आसानी से बना पाएंगे, आपको कभी भी कुछ भी दिक्कत नहीं आएगा, ये मेरी गारंटी है। तो अभी जो हमने एल्गोरिदम लिखा है, चलिए इसी एल्गोरिदम का यूज़ करके सेम टू सेम हम प्रोग्राम बनाते हैं। उसके बाद इसी प्रोग्राम का फ्लो चार्ट भी हम आपको ड्रॉ करके दिखाएंगे।
तो ये वाला हमारा प्रीवियस प्रोग्राम है। तो सबसे पहले इस प्रोग्राम को क्या करते हैं, हटा देते हैं। यहाँ पे कंडीशन बस हमारा दूसरा होगा, ठीक है। तो कंडीशन हटा देते हैं इफ़ का। हम सबसे पहले क्या करते हैं, पासवर्ड Variable को हटा के एक Variable बनाते हैं एज नाम का, और क्या करेंगे, एंटर एज, यहाँ पे मैसेज देंगे, आप अपनी उम्र एंटर करिए कि आप कितने साल के हैं। एज इनपुट हो जाएगा, ठीक है। अभी हमें क्या करना है, इफ एल्स का सिंटैक्स लिखना है, तो इफ लिखा हुआ है, यहाँ पे हम लगा देंगे एल्स, और एल्स का भी एक ब्लॉक बना देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे प्रिंटफ में एक कंडीशन चलेगा हमारा, अगर हमारा एज ग्रेटर देन इक्वल 18 होगा तब क्या होगा, तब हम वोटिंग के लिए एलिजिबल होंगे। हमने जो सिंट जो एल्गोरिदम आपको लिखाया, देखो उसी एल्गोरिदम को फॉलो करते हुए यहाँ पे हम प्रोग्राम लिख रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिख देते हैं, मैसेज लिख देते हैं एलिजिबल फॉर वोट, ठीक है। अब मान लो ये एज हमारा 18 से कम है, तब क्या होगा, तब हम यहाँ पे एल्स पार्ट में आएंगे और एल्स पार्ट में प्रिंटफ में एक और मैसेज दे सकते हैं, नॉट एलिजिबल फॉर वोट, ठीक है, इस तरीके से। तो आप इस तरीके से रियल लाइफ का प्रोग्राम बनाएंगे तो आपको भी कभी कोई दिक्कत नहीं होगा। इस प्रोग्राम को सबसे पहले सेव कर लेते हैं इफ एल्स नाम से, ठीक है, क्योंकि अभी इफ एल्स का प्रोग्राम हम बना रहे हैं। अभी इसको क्या करते हैं, देख लो रेड में हमने एंटर एज लिखा हुआ है, यहाँ पे परसेंट डी है, अगर आपको ना दिखता हो तो एलिजिबल फॉर वोट, अगर 18 या उसके बराबर एज होगा, 18 से प्लस भी होगा तो एलिजिबल फॉर वोट, नहीं तो not eligible for vote, else part में हम आएंगे। सिंटैक्स भी वही है, एल्गोरिदम भी वही है। अभी प्रोग्राम को चलो रन करते हैं।
तो एंटर एज, अगर एज इनपुट कर देते हैं मान लो हम 23, एलिजिबल फॉर वोट, ठीक है। फिर से क्या करते हैं, रन करते हैं अपने प्रोग्राम को। अभी एज इनपुट कर रहे हैं 12, तो देखो नॉट एलिजिबल फॉर वोट, इसका मतलब हमारा ये प्रोग्राम सही काम कर रहा है। अभी हमने एज इनपुट कर दिया था यहाँ पे 12, तो क्या 12 ग्रेटर देन 18 था? नहीं। जब ये वाला कंडीशन फॉल्स हो गया तो हम एल्स में आए और यहाँ पे क्या प्रिंट हो गया, नॉट एलिजिबल फॉर वोट। और फर्स्ट टाइम हमने एज क्या इनपुट किया था, पहली बार हमने इनपुट किया था 23, तो 23 सच में बड़ा है 18 से, तो यहाँ पे एलिजिबल फॉर वोट मैसेज पहली बार आया था। तो ये सिंपल सा प्रोग्राम था। अभी चलो इसी प्रोग्राम का फ्लो चार्ट कैसे ड्रॉ करना है वो डिस्कस कर लेते हैं।
फ्लो चार्ट ड्रॉ करने से पहले मैं आपको कुछ सिंबल और नोटेशंस के बारे में यहाँ पे बता देना चाहता हूँ, क्योंकि इन्हीं सिंबल का यूज़ करके हम किसी भी फ्लो चार्ट को ड्रॉ कर कर पाएंगे, ठीक है। तो ये जो आपको सिंबल दिख रहा है इसका यूज़ करते हैं हम स्टार्ट और स्टॉप पॉइंट को दर्शाने के लिए, ठीक है। इस सिंबल का यूज़ हम करते हैं इनपुट और आउटपुट के लिए। इनपुट आउटपुट का जो भी लॉजिक होगा हम इसके अंदर लिखेंगे। प्रोसेसिंग का जो भी थोड़ा सा भी अगर फ्लो चार्ट में आता है हमारा काम तो हम यहाँ पे रेक्टेंगल वाले सिंबल में लिखेंगे। डायमंड सिंबल का यूज़ हम करेंगे कंडीशन को शो करने के लिए, और ये जो एरो दिख रहा है इसका यूज़ हम करते हैं फ्लो ऑफ कंट्रोल के लिए कि प्रोग्राम का फ्लो किधर जा रहा। तो फ्लो चार्ट क्या होता है, graphical representation of any algorithm is called flow chart. अगर हम एल्गोरिदम को इन सिंबल का यूज़ करके ग्राफिकली डायग्राम के थ्रू रिप्रेजेंट कर दे तो वही कहलाता है फ्लो चार्ट। तो चलिए हमने जो प्रोग्राम आपको बना के दिखाया उसका हम फ्लो चार्ट ड्रॉ करके दिखाते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए। फ्लो चार्ट को ड्रॉ करने के लिए सबसे पहले हमें स्टार्ट पॉइंट देना होगा, जो हमारे एल्गोरिदम का स्टेप वन था। स्टार्ट पॉइंट को हम इस सर्कल से दिखाते हैं, ठीक है, इलिप्स का सिंबल होता है। उसके बाद हमें देना है एरो, फ्लो ऑफ कंट्रोल। यहाँ पे हमें क्या करना है, इनपुट एज, जो कि हमारा स्टेप टू, टू था हमारे एल्गोरिदम का। तो एल्गोरिदम को ही देखो हम इन सिंबल्स का यूज़ करके डायग्राम के थ्रू रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो यही फ्लो चार्ट कहलाता है। इनपुट एज होने के बाद अभी हमें दो कंडीशन देना होगा। अगर एज ग्रेटर देन 18 होता है तो कंडीशन को हम डायमंड सिंबल से रिप्रेजेंट करेंगे, तो ये हो गया। तो अगर एज मान लो 18 से कम है तो हमें क्या करना होगा, यहाँ पे नो लिखना होगा, और हम अगर नो लिखते हैं तो यहाँ पे हमारा फ्लो चार्ट एंड हो जाएगा, डायरेक्ट स्टॉप हो सकता है, ठीक है। नॉट मतलब वोट हम नहीं दे सकते हैं, ठीक है। अब मान लो यस होता है, एज 18 प्लस होता है, तो क्या होगा, यहाँ पे वोट, हम वोट दे पाएंगे, हम वोटिंग के लिए एलिजिबल हैं, ठीक है।
अब दोनों एल्गोरिदम क्या करना है, दोनों फ्लो चार्ट को लाना है यस नो वाले को, और यहाँ पे स्टॉप कर देना है। तो यही सिंपल सा फ्लो चार्ट है इस वोटिंग सिस्टम वाले प्रोग्राम का। अगर आप कोई भी प्रोग्राम बनाने से पहले उसका फ्लो चार्ट और एल्गोरिदम ड्रॉ कर लेते हैं तो ज़िंदगी में कभी भी कोई भी प्रोग्राम बनाने में आपको दिक्कत नहीं आएगी। यहाँ पे हम पहले ही कॉपी में सारी चीज़ों को समझ लेते हैं, अब बस हमें प्रोग्रामिंग इंप्लीमेंट करनी होती है। तो मैंने सिर्फ इसी एक प्रोग्राम का आपको एल्गोरिदम फ्लो चार्ट ड्रॉ करके दिखाया है, आप बाकी सभी का खुद से करिएगा, ठीक है। हमारे इस प्रोग्राम में देखो एक कंडीशन था एज ग्रेटर 18, तो हमने डायमंड सिंबल यूज़ किया हुआ है। अगर मान लो ए प्लस बी दो नंबर का एडिशन का आपको फ्लो चार्ट में ड्रॉ करने के लिए बोल दूं तो वहाँ पे ए प्लस बी प्रोसेसिंग का लॉजिक है, तब आपको रेक्टेंगल वाला सिंबल यूज़ करना है, बाकी सेम टू सेम होगा, ठीक है।
अब देख लेते हैं what is if else if ladder statement. ये क्या होता है, अगर मान लो हमारे पास मल्टीपल कंडीशन है, 10-15 कंडीशन है और हमें इफ़ यूज़ करके ही उसे हैंडल करना है, तब हम if else if ladder statement use करेंगे उस केस में। तो इसका यूज़ और क्या होता है, ये if else if statement used when we have multiple more than two conditions, then we should use if else if ladder statement. इसका एक सेकेंड नेम भी होता है एल्स इफ, ठीक है। तो चलिए इसका सिंटैक्स हम देख लेते हैं, क्योंकि सिंटैक्स बहुत ज़रूरी है। इसी सिंटैक्स का यूज़ करके हम प्रोग्राम बनाएंगे। इफ़ अगर मान लो कंडीशन वन, ये कंडीशन वन है, ये कंडीशन अगर ट्रू हो गया तो क्या होगा, ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूट करेगा हंड्रेड परसेंट, इसमें कोई डाउट नहीं है। मान लो ये कंडीशन फॉल्स हो गया, फिर हम क्या करेंगे, यहाँ पे कंडीशन देखेंगे, कंडीशन टू अगर मान लो ट्रू होता है तो ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूट करेगा। मान लो ये वाला कंडीशन भी फॉल्स हो गया और ये कंडीशन भी फॉल्स हो गया, फिर क्या होगा, हम अपने आप इस एल्स में आ जाएंगे। अगर सारी कंडीशन फॉल्स होती है तो ये एल्स ब्लॉक एक ऐसा ब्लॉक होता है जो अपने आप कंडीशन फॉल्स होने के बाद एग्जीक्यूट होता है। तो यहाँ पे जो स्टेटमेंट थ्री लिखा होगा वो एग्जीक्यूट करेगा। तो इसी सिंटैक्स का यूज़ करके चलिए इस वाले प्रोग्राम को हम बनाते हैं, write a program to check student result. इसका मतलब क्या हुआ कि अगर स्टूडेंट 80 परसेंट से ज़्यादा लाएगा तो वो टॉपर होगा, 60 परसेंट से ज़्यादा लाएगा फर्स्ट होगा, 33 से कम लाएगा तो वो फेल हो जाएगा। तो इसी तरह का प्रोग्राम चलिए हम ड्रॉ करके आपको दिखाते हैं।
जब भी कोई भी प्रोग्राम बनाओ ना, सबसे पहले उसका सिंटैक्स जो होता है उस सिंटैक्स को लिख लो। तो अभी हम if else if ladder statement का प्रोग्राम बनाने वाले हैं। तो जो सिंटैक्स मैंने आपको बताया है, देखो सबसे पहले हमने सिर्फ सिंटैक्स को अभी लिखा है, अभी हमने कोई भी कोड नहीं लिखा है, बस सिंटैक्स को यहाँ पे लिख रखा है। तो अभी चलो कोडिंग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम क्या करते हैं, एक मार्क्स नाम का Variable लेते हैं और उस मार्क्स को एंटर कर देते हैं यहाँ पे, ठीक है। अभी मान लो यहाँ पे मार्क्स अगर हो जाता है मार्क्स हो जाता है इक्वल इक्वल 100। अगर मान लो कोई स्टूडेंट 100 मार्क्स ला रहा है, इसका मतलब क्या होगा, वो स्टूडेंट काफ़ी तेज है पढ़ने में। तो उसके लिए हम एक मैसेज यहाँ पे दे रहे हैं जीनियस, ठीक है। ये मैसेज होगा अगर कोई 100 नंबर ला देगा पूरा तब। सेकंड कंडीशन क्या होगा कि अगर मान लो मार्क्स ग्रेटर देन इक्वल 80 से लेके वही सेम स्टूडेंट का मार्क्स अगर लेस देन 100 के बीच होता है तो ये स्टूडेंट भी तेज ही है, तभी तो 80 से 100 के बीच में कुछ भी नंबर ला सकता है, तो ये स्टूडेंट होगा टॉपर, ठीक है। अब मान लो कोई स्टूडेंट जो है वो अपना मार्क्स ला रहा है एग्जाम में ग्रेटर देन इक्वल 60 से लेके उसका मार्क्स क्या है, उसका मार्क्स है लेस देन यहाँ पे 79, लेस देन इक्वल 79 करते हैं, ठीक है। तो वो स्टूडेंट क्या होगा, वो स्टूडेंट होगा यहाँ पे फर्स्ट डिवीजन का। तो यहाँ पे प्रिंटफ में एक मैसेज हम दे देते हैं, वो स्टूडेंट क्या करेगा, फर्स्ट करेगा। तो मैं प्रोग्राम वही बना रहा हूँ जो हम रियल लाइफ में ऑलरेडी हमारे साथ हो चुका है। अगर मान लो ये तीनों कंडीशन गलत हो जाता है तब क्या होगा, तब हमारे पास देखो एक और एल्स ब्लॉक है। यहाँ पे क्या लिख देते हैं, यहाँ पे लिख देते हैं एवरेज स्टूडेंट, ठीक है। आप चाहें तो फेलियर का भी एक ब्लॉक बना सकते हैं कि अगर मार्क्स 33 से कम आएगा तो वो फेल कर जाएगा, पर मैं अभी वो नहीं बना रहा हूँ। मैं इस प्रोग्राम को क्या करता हूँ, रन करता हूँ। समझ में तो आपको आ ही गया होगा। अगर हम मार्क्स इनपुट कर दे मान लो 100, तो यहाँ पे देखो जीनियस प्रिंट हुआ है, मतलब स्टूडेंट ने 100 में 100 डाल मार्क्स अटेंड कर लिया, ठीक है। तो इसको ड्राई रन कर देते हैं क्योंकि इतना बड़ा प्रोग्राम पहली बार बनाए हैं आपके सामने, ठीक है। मार्क्स हमने इनपुट करा 100, तो यहाँ पे इफ में कंडीशन चलेगा, क्या 100 इक्वल इक्वल 100 है, क्योंकि मार्क्स का वैल्यू भी 100 हम लिए थे। कंडीशन ट्रू हो गया तो जीनियस हो गया, मतलब स्टूडेंट जीनियस है। अभी फिर से क्या करते हैं, प्रोग्राम को रन करते हैं। अभी मार्क्स इनपुट कर देते हैं 83, तो देखो टॉपर आया है। टॉपर क्यों आया है, अभी यहाँ पे मार्क्स का वैल्यू हमने क्या इनपुट करा था 83, तो कंडीशन देखिएगा क्या 83 इक्वल इक्वल 100 है। यहाँ पे देखो कंडीशन गलत हो गया, बराबर तो है नहीं। जब ये कंडीशन गलत हुआ तभी इसमें आएगा। इसमें क्या देखेगा, इसमें देखेगा कि हमने क्या इनपुट करा 83, क्या 83 ग्रेटर देन इक्वल 80 है, यहाँ पे तो सही बात हो रहा। लॉजिकल एंड मतलब ये वाला कंडीशन अब जो लिखने जा रहे हैं ये भी सही होना चाहिए। क्या वही 83 100 से छोटा है, कंडीशन ट्रू, तो यहाँ पे क्या मैसेज है, यहाँ पे मैसेज है टॉपर। तो आउटपुट में भी क्या आया था, टॉपर आया था, ठीक है। अभी एक बार और रन करके आपको आउटपुट दिखा देते हैं। जैसे हम मार्क्स इनपुट कर देते हैं 34, तो एवरेज स्टूडेंट, ठीक है, बस पास हो जा रहा लहा भी आके, इतना ही। ये लास्ट वाला ब्लॉक एग्जीक्यूट कर गया क्योंकि 34 मार्क्स किसी कंडीशन में मैच नहीं कर रहा, तो एल्स में आ गया एवरेज स्टूडेंट। तो ये सिंपल सा प्रोग्राम था if else if ladder statement का।
What is nested if else statement? Nested if else statement क्या होता है और स्पेशली नेस्टेड का मतलब क्या होता है? Whenever we define if else block inside another if else block called nested if else statement. अगर हम कोई if else का ब्लॉक किसी दूसरे if else block के अंदर लिखते हैं तो वही कहलाता है nested if else statement. Nested मतलब एक if else के अंदर दूसरा if else. तो यहाँ पे सिंटैक्स देखो, जो हमने थ्योरी में आपको बताया सिंटैक्स यहाँ पे लिखे हैं हम, इसी सिंटैक्स का यूज़ करके प्रोग्राम बनेगा। सिंटैक्स समझना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो नहीं समझ पाओगे। इफ़ अगर कंडीशन वन ट्रू होता है तब क्या होगा, हम यहाँ पे एंटर करेंगे, और कंडीशन टू भी अगर सही हो जाता है, ये दोनों सही होगा अगर, तब ये स्टेटमेंट वन एग्जीक्यूट करेगा जो यहाँ पे हमने लिखा है। अगर मान लो ये कंडीशन टू फॉल्स होता है, ये वाला कंडीशन फॉल्स हो गया, ठीक है, ये ट्रू है, ये फॉल्स हो गया, तब इस एल्स में हम आएंगे, ये वाला स्टेटमेंट एग्जीक्यूट करेगा, ठीक है। अब मान लो ये जो ऊपर में इफ़ का कंडीशन है, ये कंडीशन फॉल्स हो गया, तब हम डायरेक्टली यहाँ पे जंप करेंगे एल्स में। ये मेन वाले इफ़ का एल्स है, तो इस एल्स में भी हमने if else use किया हुआ है। तो यहाँ पे अगर कंडीशन थ्री ट्रू होगा तो स्टेटमेंट थ्री एग्जीक्यूट करेगा, अगर ये कंडीशन फॉल्स होता है तो हम एल्स में आएंगे, स्टेटमेंट फोर एग्जीक्यूट करेगा। तो इसका यूज़ करके हम एक सिंपल सा प्रोग्राम चलिए बनाते हैं, उस प्रोग्राम में सेम यही सिंटैक्स यूज़ करेंगे। नेस्टेड if else use करके हम क्या करेंगे, तीन नंबर में सबसे बड़ा नंबर कौन सा है ये पता लगाएंगे। तो सबसे पहले अगर आधा विंडो इस तरह से आपके सिस्टम में भी खुलता हो तो एफ फाइव प्रेस कर दो शॉर्टकट की, फुल विंडो आ जाएगा। तीन नंबर में ग्रेटर नंबर पता करना है तो हमारे पास क्या होना चाहिए, तीन Variable होना चाहिए। ए बी सी हमने तीन Variable बना लिया। हम क्या करते हैं, Variable में अभी वैल्यू असाइन कर दे रहे हैं, ठीक है। आपको क्या करना है, स्कैनएफ फंक्शन से ए बी सी में रन टाइम में वैल्यू इनपुट करानी है, ठीक है। हमने अभी ही वैल्यू इसमें डाल दिया कंपाइल टाइम में ही, आप स्कैनएफ से वैल्यू इनपुट लीजिएगा, ठीक है। वैल्यू हो गया हमारे Variable में। अब क्या करना है, नेस्टेड का हमें सिंटैक्स लिखना है। तो सबसे पहले ये हो गया इफ़ और ये हो गया आउटर एल्स, ठीक है। सिंटैक्स लिख लीजिए तब कोडिंग करिए, कोई दिक्कत नहीं होगा, कभी दिक्कत नहीं होगा। इफ़ के अंदर क्या होगा, if else होगा, यही तो हमने सिंटैक्स में आपको बताया भी है। और इस एल्स के अंदर भी क्या होगा, if else होगा।
अगर इस अप्रोच से कोई भी कोड लिखेंगे तो ना बड़ा लगेगा ना डिफिकल्ट लगेगा। अभी बस कंडीशन हमें डालना है। कंडीशन क्या होगा, अगर ए ग्रेटर बी होता है और वही अगर सेम ए ग्रेटर सी भी होता है, इसका मतलब ए बी से भी बड़ा है, सी से भी बड़ा है, तो यहाँ पे क्या प्रिंट होना चाहिए, यहाँ पे प्रिंट होना चाहिए सबसे बड़ा नंबर ए, ठीक है। तो परसेंट डी कॉमा ए। अब मान लो कि ये ए छोटा है सी बड़ा है, तब क्या होगा, एल्स में आएगा। एल्स में हम क्या प्रिंट करेंगे, तो यहाँ पे हम लिखेंगे प्रिंटफ में परसेंट डी, उसके बाद कॉमा, यहाँ पे हमें सी को प्रिंट करना है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा अभी आउटर इफ का कोडिंग। अब हम चलते हैं एल्स में। इस एल्स में हम तब आएंगे जब ये वाला कंडीशन फॉल्स होगा। अगर मान लो ए ग्रेटर बी गलत हो जाता है तब एल्स में आएंगे और यहाँ पे कंडीशन देंगे, अगर बी होता है सी से बड़ा तब क्या होगा, यहाँ पे प्रिंटफ होगा और यहाँ पे बी की वैल्यू अगर बड़ी है तो बी की वैल्यू प्रिंट होनी चाहिए स्क्रीन में, तो यहाँ पे बी करेंगे। और मान लो बी ग्रेटर सी में बी छोटा हो जाता है सी बड़ा है, तो अभी एल्स में आएंगे और यहाँ पे क्या करेंगे, सी की वैल्यू बड़ी है तो सी को प्रिंट कर देंगे। बहुत ही सिंपल सा कोड है। यहाँ पे हमने लास्ट में एक कंडीशन में ही काम कर लिया बी ग्रेटर सी, क्योंकि अगर मान लो यहाँ पे ए छोटा है इसका मतलब बी बड़ा है, तो यहाँ भी बी बड़ा है, यहाँ पे भी बी बड़ा है, इसीलिए बी प्रिंट होगा। और मान लो यहाँ पे बी छोटा हो जाता है तो सी प्रिंट होगा। प्रोग्राम रेडी है, इस प्रोग्राम को करते हैं रन, ठीक है। यहाँ पे शायद नीचे में गेट सी एच फंक्शन नहीं है बिल्कुल, तो गेट सी एच फंक्शन लगा देते हैं और ऊपर में C L R S C R function भी शायद नहीं है, बिल्कुल नहीं है, तो इसको भी लगा देते हैं ताकि स्क्रीन क्लियर रहे, ठीक है। अभी क्या करते हैं, इसको रन कर देते हैं। कंट्रोल एफ नाइन प्रेस करो, डायरेक्ट रन हो जाएगा। देखो 50 प्रिंट हुआ है, 50 क्यों प्रिंट हुआ है, देखो 10 5 50 में सबसे बड़ा 50 है, तो कंडीशन आएगा। कैसे 50 प्रिंट हो गया मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे कंडीशन चेक हुआ, क्या 10 ग्रेटर 5, क्योंकि ए का वैल्यू 10 है, बी का वैल्यू 5 है, ये कंडीशन फॉल्स हो गया। जैसे ही ये कंडीशन फॉल्स हुआ हम यहाँ पे एल्स में आ गए, ठीक है। आई एम सॉरी, यहाँ पे 10 ग्रेटर 5 का कंडीशन ट्रू है। अभी जब ये कंडीशन ट्रू है तो हम क्या करेंगे, इस इफ के अंदर यहाँ पे आएंगे, ठीक है। यहाँ पे फिर से कंडीशन लगा हुआ है ए ग्रेटर सी, ए का वैल्यू है 10 और सी का वैल्यू क्या है, सी का वैल्यू है 50। तो ये वाली कंडीशन फॉल्स हो गई। अब इस इफ की कंडीशन फॉल्स हुई, इसका मतलब हम इस एल्स में आएंगे और यहाँ पे एल्स में हमने क्या प्रिंट किया हुआ है, यहाँ पे हमने सी को प्रिंट करा है, तो सी का वैल्यू क्या है 50 है, वही 50 प्रिंट हो गया। फिर से करते हैं प्रोग्राम को रन।
एक सेकेंड, यहाँ पे हमें Variable में खुद से वैल्यू चेंज करनी होगी, ठीक है। अभी मान लो हम इसकी वैल्यू को कर देते हैं 59, ठीक है। अब करते हैं इसको रन, तो देखो अभी 59 प्रिंट हुआ है क्योंकि 59 ही सबसे बड़ा नंबर है। इसको भी कर देते हैं हम आपको ड्राई रन। ए का वैल्यू तो 10 ही है, 10 ग्रेटर देन 59, कंडीशन यहाँ पे फॉल्स हो गया। अभी कंडीशन फॉल्स हुआ तो इस एल्स में यहाँ पे आएंगे, ठीक है। चलो यहाँ पे आ जाते हैं। तो अभी यहाँ पे कंडीशन चेकिंग होगा। बी का वैल्यू हमने 59 लिया है और सी का वैल्यू क्या है, सी का वैल्यू 20 है। तो क्या 59 ग्रेटर 20 है, कंडीशन ट्रू हो गया, तो जब ट्रू हुआ तो बी प्रिंट हो गया, बी का वैल्यू क्या है, 59 है। इस तरह से आप तीन नंबर में ग्रेटर नंबर पता लगा सकते हैं नेस्टेड if else use करके। हमारा लास्ट चैप्टर है स्विच स्टेटमेंट, कंडीशनल स्टेटमेंट का, ठीक है। तो स्विच स्टेटमेंट क्या होता है, इसका यूज़ कहाँ करना है, इसका प्रोग्राम कैसे बनेगा, सभी चीज़ों को चलिए डिस्कस करते हैं एक एक करके। Switch statement used when we want to select any one case out of multiple cases. अगर मान लो हमारे पास मल्टीपल केसेस हैं और उन मल्टीपल केसेस में हमें किसी एक पर्टिकुलर केस को सेलेक्ट करना है और उसको एग्जीक्यूट कराना है, ठीक है, एक्सप्रेशन के अकॉर्डिंग, तब हम यूज़ करेंगे स्विच स्टेटमेंट। इसीलिए तो बोला जाता है स्विच जो है मल्टीपल चॉइस सिलेक्शन स्टेटमेंट होता है। तो इसका सिंटैक्स देखो, क्योंकि इसी सिंटैक्स का यूज़ करके प्रोग्राम बनने वाला है। सबसे पहले स्विच होगा, जो कि एक कीवर्ड है, स्विच के लिए हम यूज़ करते हैं। यहाँ पे एक्सप्रेशन होगा। अगर मान लो एक्सप्रेशन का वैल्यू वन है, तब क्या होगा, केस वन में देखेगा क्या ये वाला वन और ये वाला वन बराबर है, दोनों मैच कर गया, तो ये वाला स्टेटमेंट चलेगा। उसके बाद ब्रेक हो जाएगा, तो यहाँ से ब्रेक होगा तो हम स्विच से बाहर चले जाएंगे। यहाँ पे स्विच की बॉडी से हम बाहर आ चुके हैं। और मान लो इस एक्सप्रेशन का वैल्यू, यहाँ पे स्विच में देखो इस एक्सप्रेशन का वैल्यू मान लो टू है, फिर क्या होगा, क्या ये टू वन के बराबर है, नहीं। क्या ये टू इस टू से मैच कर रहा, हाँ कर रहा, तो अभी ये वाला स्टेटमेंट चलेगा, ये नहीं चलेगा। ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होने के बाद ब्रेक लिखा हुआ है, मतलब फिर से हम बाहर जाएंगे, ठीक है, स्विच की बॉडी के बाहर। अगर मान लो यहाँ पे ऐसा एक्सप्रेशन लिखा हुआ है, मान लो एक्सप्रेशन लिखा हुआ है टेन, ठीक है, तो यहाँ पे देखो हमारा स्विच के सिंटैक्स के अंदर में वन टू है, टेन नहीं है। तो जब कोई भी केस से हमारा एक्सप्रेशन मैच नहीं करेगा तब ये डिफ़ॉल्ट अपने आप एग्जीक्यूट करेगा। इस डिफ़ॉल्ट में हम जो भी स्टेटमेंट लिखेंगे वो चलेगा और उसके बाद ब्रेक होगा तो हम बाहर आ जाएंगे। अगर ब्रेक नहीं भी होगा फिर भी यहाँ पे हम बाहर आ सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये लास्ट स्टेटमेंट है। लेकिन केस वन में स्टेटमेंट के बाद हमें ब्रेक देना कंपलसरी है। अगर हम ब्रेक नहीं देंगे तो क्या होगा मैं आपको बताता हूँ। मान लो हमारा ये एक्सप्रेशन का वैल्यू वन है तो ये केस वन एग्जीक्यूट होगा, इसका स्टेटमेंट चलेगा, और यहाँ पे अगर ब्रेक नहीं होगा तो ये केस टू का स्टेटमेंट भी एग्जीक्यूट कर जाएगा, जबकि ये केस टू एक्सप्रेशन से मिसमैच हो रहा, फिर भी ये चल जाएगा। इसीलिए हम ब्रेक देते हैं कि अगर केस वन का स्टेटमेंट हम एक्सप्रेशन के अकॉर्डिंग एग्जीक्यूट कर लिए हैं तो अभी ये एग्जीक्यूट होने के बाद ब्रेक हो जाना चाहिए, मतलब कोई और स्टेटमेंट एग्जीक्यूट नहीं होना चाहिए, एक केस ही एग्जीक्यूट होना चाहिए। यही स्विच केस का मोटो होता है। तो C Language में जो भी स्टेटमेंट होता है वो सेमी कॉलन से एंड होता है। सेमी कॉलन ही हमें बताता है कि ये स्टेटमेंट एक अलग स्टेटमेंट है और उसके बाद का जो भी स्टेटमेंट है वो अलग स्टेटमेंट है। स्टेटमेंट को सेपरेट करने का काम करता है सेमी कॉलन, ठीक है। अगर इसको नहीं लगाएंगे तो एरर मिलेगा हमें। तो चलिए एक सिंपल सा प्रोग्राम बनाते हैं। वो क्या होगा, write a program to perform arithmetic operation using switch case. इसी स्विच केस का यूज़ करके हम अरिथमेटिक ऑपरेशन यानी प्लस माइनस मल्टीप्लिकेशन डिवीजन और रिमाइंडर का प्रोग्राम चलिए आपकी आपको बना के दिखाते हैं।
स्विच स्टेटमेंट का प्रोग्राम हम बनाएंगे अरिथमेटिक ऑपरेटर के थ्रू, ठीक है। तो हमें प्लस माइनस सब्ट्रैक्शन ये सभी चीज़ें करनी है। तो हम क्या करेंगे, Variable बनाएंगे ए बी सी, ठीक है। देखो ये जो ए बी Variable है इसमें हम दो नंबर को इनपुट कराएंगे रन टाइम में। उसके बाद इस सी में हम रिजल्ट को स्टोर करेंगे। हम जो भी एडिशन सब्ट्रैक्शन परफॉर्म कराएंगे वो सी में स्टोर होगा, इस सी में, ठीक है। अभी क्या करना है, हमें स्विच का सिंटैक्स डिज़ाइन करना है, लेकिन सिंटैक्स डिज़ाइन करने से पहले स्विच में हमें एक्सप्रेशन भी पास करना होता है। तो यहाँ पे एक सी एच नाम का चॉइस Variable ले लेते हैं। वैल्यू हमें रन टाइम में इनपुट करनी है। तो यहाँ पे प्रिंटफ फंक्शन में क्या चलाएंगे, यहाँ पे प्रिंटफ फंक्शन में सिंपल सा मैसेज देंगे एंटर टू नंबर्स। कोई भी दो नंबर इनपुट करो जो आपकी मर्जी है। उसके बाद उन दोनों नंबर को स्कैनफ फंक्शन से क्या करेंगे, इनपुट ले लेंगे। तो दो नंबर इनपुट करना है तो दो बार परसेंट डी परसेंट डी देख लो मैं इस तरह से लिख रहा हूँ, ठीक है। तीन करना होगा तो तीन करना, फिर कॉमा दो बार M percent A comma M percent B, दो Variable के लिए दो बार। नंबर इनपुट हो चुका है। अब हमें क्या इनपुट करना, अब हमें इनपुट करना है चॉइस। तो यहाँ पे क्या करेंगे, प्रिंटफ लिखेंगे एंटर चॉइस। इसका मतलब ये है कि आप क्या करना चाहते हैं अपने प्रोग्राम में, एडिशन सब्ट्रैक्शन मल्टीप्लिकेशन डिवीजन, आपको बताना होगा कि आपको करना क्या है। तो उस केस के लिए यहाँ पे होगा स्कैनएफ। यहाँ पे लिखेंगे परसेंट डी
Comma ampersand C H. Choice हमने स्कैनएफ फंक्शन से इनपुट ले लिया यहाँ पे। इतना काम होने के बाद हमने दो नंबर इनपुट ले लिया, चॉइस इनपुट ले लिया। अब हमें क्या करना है, सिर्फ लॉजिक लिखना है। तो किसका यूज़ करके लिखना है, स्विच यूज़ करके लिखना है, स्विच केस से। तो स्विच केस का जो सिंटैक्स होता है सबसे पहले वो सिंटैक्स लिखो, कोडिंग करने में कभी दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। केस वन यहाँ पे स्टेटमेंट होगा, उसके बाद क्या होगा, ब्रेक, फिर क्या होगा, केस टू कॉलन, उसका भी फिर क्या हो जाएगा, ब्रेक। इसी तरह से केसेस बना लो सिंटैक्स के थ्रू, तो आपको पता रहेगा कि आपको कितना कोड लिखना है, कहाँ तक लिखना है, फिर कहाँ पे आपको स्टॉप कर देना है, ठीक है। हम चार काम को ही करेंगे, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन। आप रिमाइंडर वाला एक और केस बना के कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे लास्ट में लगा देते हैं डिफ़ॉल्ट। डिफ़ॉल्ट का सबसे पहले एक मैसेज दे देते हैं प्रिंटफ इनवैलिड चॉइस। यहाँ पे हम कोई काम नहीं कर रहे तो आपको मैसेज मिलेगा इनवैलिड चॉइस। अभी केस वन में चलते हैं। केस वन में हमें एडिशन करना है तो हम क्या करेंगे, ए प्लस बी करेंगे, जो मैथमेटिक्स में हम करते हैं, और इसका वैल्यू स्टोर कर देंगे वेरिएबल सी में। इतना करने के बाद रिजल्ट को कहाँ स्टोर करना है, रिजल्ट को स्टोर करना है प्रिंटफ फंक्शन में। रिजल्ट तो सी में स्टोर हुआ है, सी को क्या करना है, यहाँ पे प्रिंट कर देना परसेंट डी सी, ठीक है। अब हम क्या कर सकते हैं, सेम काम को हमें हर जगह करना है, तो यहाँ पे हम इसमें भी कर देते हैं। केस टू में आने के बाद मेरा टर्बो सी में माउस काम नहीं कर रहा, नहीं तो मैं कॉपी पेस्ट कर लेता। फिलहाल हम क्या कर रहे हैं, मैनुअली कोड को टाइप कर ले रहे हैं। ए माइनस बी हो गया। उसके बाद यहाँ पे क्या होगा, केस टू में प्रिंटफ में हमारा सी को यहाँ पे भी प्रिंट कर देंगे। एट अ टाइम एक रिजल्ट ही डिस्प्ले होगा हमारे सामने, ठीक है। केस थ्री में आ जाते हैं। केस थ्री में मल्टीप्लिकेशन करना है तो C equal A into B. बहुत आसान कोड है प्रोग्रामिंग, C Programming तो बहुत ही आसान होता है। तो यहाँ पे क्या करेंगे हम, फिर से सी को प्रिंट करेंगे। देखो सेम काम को बार बार कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे कॉपी पेस्ट नहीं कर पा रहे क्योंकि मेरा माउस काम नहीं कर रहा, नहीं तो और थोड़ा जल्दी हो जाता। C equal A divide B, हम जैसे कर रहे आपको भी वैसे ही करना है, समझ समझ के। एल्गोरिदम फ्लो चार्ट ड्रॉ करते हुए चलना हर एक प्रोग्राम का बनाने से पहले। यहाँ पे भी करते हैं सी को प्रिंट। देखो कोडिंग रेडी हो गया, थोड़ा सा टाइम लगा लेकिन रेडी हो चुका है। अब एक मेन काम क्या बचा है कि हम जो भी काम करना चाहते हैं वो हमें यहाँ से पास करना होगा एक्सप्रेशन। हमने सी एच को पास कर दिया है। नीचे में देखो गेट सी एच फंक्शन नहीं है तो क्या करते हैं, लगा देते हैं।
ऊपर में सी एल आर भी नहीं होगा, उम्मीद करते हैं बिल्कुल नहीं है, तो उसको भी यहाँ पे लगा देते हैं। अब करते क्या है, इसको रन करते हैं। एंटर टू नंबर्स, दो नंबर इनपुट हमने कर लिया। अब एंटर चॉइस, मान लो मुझे क्या करना है, ऐड करना है। ऐड करना है तो मुझे वन प्रेस करना होगा। तो देखो ऐड होके रिजल्ट क्या आ गया, 145 आया। तो 145 एडिशन क्यों आ गया मैं आपको बताता हूँ। देखो हमने यहाँ पे सी एच में वैल्यू इनपुट करा है वन, ठीक है, और यहाँ पे दो नंबर हमने मान लो हम भूल गए क्या इनपुट किए थे, तो यहाँ पे कुछ भी इनपुट कर ले रहे, ठीक है, दो नंबर भी इनपुट कर लिए, सी एच का वैल्यू वन इनपुट करा था। अभी यहाँ पे सी एच का वैल्यू क्या है, स्विच में वन है, तो ये जो वन नंबर आपको दिख रहा है, क्या ये वाला वन इस वन से मैच कर रहा? बिल्कुल मैच कर रहा। जब मैच कर रहा तो ये वाला सारा कोड एग्जीक्यूट हो गया, ए प्लस बी। एग्जीक्यूट होने के बाद यहाँ पे नीचे लाइन में ब्रेक लिखा हुआ है, इसका मतलब एडिशन होने के बाद हमें स्विच से बाहर कर दो। हम नहीं चाहते हैं कि एडिशन के टाइम में अपने आप सब्ट्रैक्शन आ जाए, इसीलिए हम केस वन को ब्रेक कर दिए यहीं पे ब्रेक लगा के। फिर से करते हैं इसको रन। अभी नंबर इनपुट करते हैं हम 700, उसके बाद 450। अभी क्या करना है, मुझे सब्ट्रैक्शन करना है, मैंने 2 दबाया तो देखो रिजल्ट क्या आया, 250 मतलब सब्ट्रैक्ट हो चुका है। तो अभी सी एच का वैल्यू हमने 2 इनपुट करा, ठीक है, इसको भी थोड़ा सा ड्राई रन कर देते हैं। सी एच का वैल्यू हमने 2 इनपुट करा तो यहाँ पे सी एच का 2 है। क्या 2 1 से मैच कर गया? नहीं करा, दोनों बराबर नहीं है। क्या हमारा सी एच का 2 और ये केस 2 का 2 बराबर है? बिल्कुल है। जब बराबर है तो क्या हुआ, ये वाला कोड तो एग्जीक्यूट हो गया, यहाँ पे ए माइनस बी लिखा हुआ है। अब एक आखिरी बार रन कर रहे हम, दो नंबर कुछ भी इनपुट करें और चॉइस हमने डाल दिया 8। इनवैलिड चॉइस, इनवैलिड चॉइस इसलिए बोल रहा क्योंकि केस 1 2 3 4 हमारे पास टोटल 4 केस है और हमने चॉइस क्या डाला था, सी एच का वैल्यू 8, तो 8 तो कहीं पे है ही नहीं है। जब 8 कहीं नहीं है तो डिफ़ॉल्ट वाला केस अपने से एग्जीक्यूट हो गया, यहाँ पे इनवैलिड चॉइस लिखा हुआ था। तो ये सिंपल सा कैलकुलेटर का प्रोग्राम हमने बनाया स्विच स्टेटमेंट यूज़ करके। अगर एग्जाम में स्विच का प्रोग्राम बोले, अरिथमेटिक ऑपरेटर का बोले, कैलकुलेटर का बोले, तो सेम प्रोग्राम को बना देना।
कंडीशनल स्टेटमेंट फिनिश करने के बाद हमारा अगला टॉपिक क्या है, लूपिंग स्टेटमेंट। लूप्स क्या होता है C Language में? थ्री टाइप्स का लूप होता है, while loop, do while loop, for loop. तो चलिए अभी हम इन तीनों के बारे में आपको detail में बताते हैं कि ये क्या होते हैं, इनका यूज़ कब करना चाहिए और ये लूप का मतलब क्या होता है, इसे भी समझते हैं। What is loop, loop क्या होता है, फुल एक्सप्लेनेशन मतलब टाइप्स और एग्जाम्पल सभी चीज़ें डिस्कस होंगी यहाँ पे। तो लूप क्या है, loop is use to repeat a block of code until the given condition is true.
लूप क्या करता है, ब्लॉक ऑफ कोड को रिपीट करता है, तब तक रिपीट करता है जब तक हमारे द्वारा दिया गया कंडीशन ट्रू होता है, तब तक ये सेम काम को बार-बार रिपीट करता रहता है और उसी काम के लिए हम लूप का यूज़ करते हैं। तो एक तरह से आप लूप का, लूप को क्या समझो, ये सर्कल समझो। अगर मैं आपको बोल दूँ सेम सर्कल में 50 टाइम्स इस पेन को ऐसे ऐसे करते रहो तो यही कहलाता है लूप। अगर सेम काम को बार-बार किया जा रहा है बिना किसी इंटरप्शन के तो वही होता है लूप, और इस काम को लूप के जरिए ही किया जाता है क्योंकि विदाउट लूप बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगा। ये भी हम डिस्कस करेंगे क्या प्रॉब्लम होगा। तो टाइप्स में देख लो, while loop, do while loop, for loop हमने पहले भी बताया। तो अभी ये वाइल लूप क्या होता है, चलो हम इसके बारे में यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। तो देखो वाइल लूप एक एंट्री कंट्रोल लूप है। ये क्या करता है, लूप बॉडी में एंटर करने से पहले ही कंडीशन देखता है। सिंटैक्स में देखो वाइल Keyword लिखना है हमें, उसके बाद यहाँ पे कंडीशन होगा। अगर ये कंडीशन सही हुआ मतलब ट्रू हुआ, तब इस लूप बॉडी के अंदर हमने यहाँ पे जो स्टेटमेंट लिखा है ये एग्जीक्यूट करेगा। ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूट करने के बाद दोबारा कंडीशन चेक करने के लिए हम आएंगे, फिर स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगा, फिर हम कंडीशन चेक करेंगे, फिर स्टेटमेंट। तो देखिए एक तरह से ये सर्कल की तरह घूम रहा, सेम लूप में हम घूमते जा रहे हैं। तो ये तब तक रिपीट होता रहेगा जब तक ये कंडीशन ट्रू है। मान लो ये कंडीशन फॉल्स हो गया तो क्या होगा, ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूट नहीं करेगा, हम डायरेक्ट यहाँ से बाहर हो जाएंगे, लूप टर्मिनेट हो जाएगा। ठीक है, इसीलिए वाइल लूप को एंट्री कंट्रोल लूप बोला जाता है क्योंकि ये पहले कंडीशन देखता है उसके बाद स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट कराता है जो लूप बॉडी के अंदर लिखा होता है। फ्लो चार्ट देख लो कि डायग्राम, डायग्राम के थ्रू इसे कैसे रिप्रेजेंट करेंगे। स्टार्ट, उसके बाद कंडीशन, ठीक है, तो कंडीशन ये वाला कंडीशन, अगर मान लो कंडीशन ट्रू होता है तो स्टेटमेंट, कंडीशन ट्रू होगा तो स्टेटमेंट, उसके बाद फिर से कंडीशन, फिर कंडीशन ट्रू, फिर स्टेटमेंट। जब तक ट्रू होता रहेगा यहीं पे घूमते रहेंगे। अब मान लो कंडीशन ये वाला फॉल्स हो गया तो हम एंड हो जाएंगे, मतलब स्टॉप हो जाएगा। तो चलो सिंपल सा वाइल लूप का जो प्रोग्राम होता है, एक प्रोग्राम आपको बना के दिखाते हैं। अगर मैं आपको बोलूं कि 1 से लेके 10 तक नेचुरल नंबर प्रिंट करो विदाउट यूजिंग लूप, बिना किसी लूप का यूज़ किए हुए, तब आपके पास दो रास्ता है। पहला क्या है, सबसे पहले तो आप एक Variable बनाओगे, उसमें एक वैल्यू डालोगे, ठीक। उसके बाद आप क्या करेंगे, उस वैल्यू को प्रिंट करेंगे प्रिंटफ की मदद से, फिर उस Variable की वैल्यू को इस तरह से इंक्रीज करेंगे, फिर आप क्या करेंगे, सेम प्रिंटफ से प्रिंट करेंगे। तो इंक्रीज करेंगे, प्रिंट करेंगे, इंक्रीज करेंगे, प्रिंट करेंगे, यही काम देखो हम 10 बार करेंगे, तब जाके बिना लूप की मदद से हम 1 से लेके 10 तक नेचुरल नंबर प्रिंट करा पाएंगे। तो इसी काम को हमें 10 बार करना पड़ेगा। तो ये हो गया पहला रास्ता। अभी विदाउट यूजिंग लूप में एक और सेकेंड रास्ता भी है, वो भी आपको बता देता हूँ। हमें इस तरह से ना 10 Variable बनाना पड़ेगा।
दस Variable बनाना पड़ेगा और उनमें अलग अलग वैल्यू डालनी पड़ेगी इस तरह से। उसके बाद इन दसों Variable को हमें क्या करना होगा, हमें प्रिंट करना होगा। मान लो ये दस Variable बन चुके हैं, अब इन दसों Variable को हमें बार बार करके एक एक करके प्रिंट करना होगा। तो आप देखो ध्यान से, हम एक ही काम को बार बार कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। तो इसी काम को हम इतना लंबा प्रोसेस में ना ले जाके हम लूप की मदद से कर सकते हैं। तो वाइल लूप में कैसे करेंगे, सबसे पहले वाइल लूप का जो सिंटैक्स है उसे लिखो, ठीक है। अभी यहाँ पे कंडीशन डालो, क्योंकि सिंटैक्स में मैंने बोला था यहाँ पे कंडीशन होगा। हमें कितना नंबर चाहिए, वन से लेके टेन तक ना, तो आई लेस देन इक्वल क्या कर देंगे, टेन कर देंगे। उसके बाद सबसे पहले स्टार्टिंग में आई का वैल्यू हमने क्या रखा है, स्टार्टिंग में यहाँ पे देखो आई का वैल्यू वन है, तो हम क्या करेंगे, हमें वन से टेन चाहिए तो सबसे पहले आई को प्रिंट करेंगे। तो percent I format specifier integer के लिए परसेंट डी परसेंट आई दोनों होता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आई को हम प्रिंट कर देंगे। आई प्रिंट होने के बाद हम चाहते हैं आई का वैल्यू बढ़े, तभी तो अभी सेकेंड टाइम I का वैल्यू टू होगा, कंडीशन ट्रू होगा, उसके बाद सेम आई में टू प्रिंट होना चाहिए, तो प्लस प्लस आई कर देंगे। अब क्या करते हैं, गेट सी एस से स्क्रीन होल्डिंग का कोड लिख देते हैं। कोड हमारा कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। यहाँ पे लगा देते हैं अपना famous function L R S C R, screen clear रखेगा। अभी कोड को रन करते हैं तो वन से टेन तक देखो रिजल्ट प्रिंट हो चुका है। स्पेस में हमें चाहिए, स्पेस में रिजल्ट डिस्प्ले हो, स्पेस दे देंगे यहाँ पे। और हम क्या चाहते हैं कि अभी ना वन से लेके ट्वेंटी तक नेचुरल नंबर प्रिंट हो, तो देखो रन करते हैं, अभी देखो वन से ट्वेंटी तक प्रिंट हो गया। अब मान लो मुझे वन हंड्रेड तक नेचुरल नंबर प्रिंट कराना है, तो इसका मतलब थोड़ी ना मैं कि वन हंड्रेड Variable बनाने जाऊंगा, बिल्कुल नहीं। हम वाइल लूप की मदद से कर सकते हैं, किसी भी लूप की मदद से कर सकते हैं। वाइल लूप में सबसे पहले यहाँ पे कंडीशन चेक होगा, उसके बाद लूप के अंदर लिखा हुआ ये स्टेटमेंट चलेगा। अगर ये स्टेटमेंट चलने के बाद दोबारा कंडीशन ट्रू होता है तो ये स्टेटमेंट कंडीशन के अकॉर्डिंग रिपीट होता रहता है, ठीक है। तो ये सिंपल सा एग्जाम्पल था वाइल लूप का।
अब हम आपको डू वाइल लूप के बारे में बताते हैं कि डू वाइल लूप क्या होता है। डू वाइल लूप एक एग्जिट कंट्रोल लूप है। इसका मतलब क्या होता है ये कि ये पहले स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट करता है, उसके बाद कंडीशन चेक करता है, इसीलिए इसको एग्जिट कंट्रोल लूप कहते हैं। सिंटैक्स देखो, पहले डू बॉडी के अंदर जो स्टेटमेंट लिखा होगा वो एग्जीक्यूट होगा, उसके बाद लूप बॉडी के बाहर हम कंडीशन चेक करते हैं बाद में, इसीलिए इसको बोलते हैं एग्जिट कंट्रोल लूप। अगर ये कंडीशन ट्रू होगा तब ये स्टेटमेंट फिर से एग्जीक्यूट होगा। और डू वाइल लूप की एक खासियत क्या है कि अगर हमारा कंडीशन मान लो फॉल्स दिया हुआ है, यहाँ पे हमने कोई फॉल्स कंडीशन डाला हुआ है, फिर भी ये एक बार एग्जीक्यूट कर जाता है क्योंकि कंडीशन से पहले इसमें स्टेटमेंट एग्जीक्यूट करता है, ठीक है। इसीलिए
कंडीशन ट्रू हो या फिर फॉल्स हो, डू वाइल लूप एक बार एग्जीक्यूट करता है। अगर कंडीशन ट्रू है उसके बाद ये दोबारा भी एग्जीक्यूट कर सकता है, तिबारा भी कर सकता है, ठीक है, वो कंडीशन के ऊपर डिपेंड करता है। तो फ्लो चार्ट देख लो कि डायग्राम के थ्रू इस चीज़ को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे सिंटैक्स को। स्टार्ट, उसके बाद स्टेटमेंट, मतलब ये डू में जो लिखा होगा कोड वो चलेगा। उसके बाद स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होने के बाद कंडीशन आएगा। अगर ये कंडीशन ट्रू हुआ, मतलब ये वाला कंडीशन, तो फिर से स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होगा, फिर से हम डू बॉडी के अंदर जाएंगे, स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट करेंगे। फिर क्या होगा, हम यहाँ पे आएंगे कंडीशन में, मान लो कंडीशन फिर से ट्रू हो गया, फिर रिपीट होता रहेगा, रिपीट होता रहेगा, सर्कल की तरह एक लूप में हम घूम रहे। अभी मान लो ये कंडीशन फॉल्स हो गया तो क्या होगा, स्टॉप हो जाएगा, एंड हो जाएगा, हम लूप बॉडी से बाहर आ जाएंगे, हमारा लूप टर्मिनेट कर जाएगा। तो चलो इसी सिंटैक्स और फ्लो चार्ट का यूज़ करके डू वाइल लूप का भी एक सिंपल सा प्रोग्राम आपको मैं दिखाता हूँ। तो ये हमारा प्रीवियस प्रोग्राम था वाइल लूप का। तो इसको हम डू वाइल लूप का प्रोग्राम कैसे बना सकते हैं, बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। सबसे पहले वाइल की कंडीशन हटाएंगे, इसको डू का पार्ट बना देंगे। तो ये हो गया हमारा स्टेटमेंट डू के अंदर में जो लिखा हुआ है। अभी डू बॉडी के बाहर यहाँ पे हम क्या करेंगे, कंडीशन लगाएंगे लूप का। तो यहाँ पे वाइल लिखने के बाद हम सेमी कोलन लगाएंगे। क्यों यहाँ पे सेमी कोलन लगा रहे हैं, क्योंकि लूप का जो भी बॉडी था यहाँ पे ऑलरेडी डिफाइन कर चुके हैं, ठीक है। यहाँ पे बस कंडीशन देना है। कंडीशन क्या होगा, एक से दस तक नंबर चाहिए, one I less than equal ten, ठीक है। तो अभी इस प्रोग्राम को भी अगर हम रन करेंगे तो वन से टेन तक रिजल्ट डिस्प्ले होगा, कोई दिक्कत नहीं है। दो एरर मिल चुका है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे डू में पैरेंथेसिस नहीं होगा, हमने सिंटैक्स गलत लिखा, अभी सही हो चुका है। अब करते हैं रन। तो यहाँ पे देखो वन से लेके टेन तक नंबर प्रिंट हो चुके हैं। मैं चाहूँ तो इसे आपको ड्राई रन करके भी समझा देता हूँ। सबसे पहले आई का वैल्यू वन है, तो यहाँ पे प्रिंटफ में क्या प्रिंट हुआ, वन प्रिंट हुआ। उसके बाद नीचे लाइन में क्या हुआ, यहाँ पे देखो आई का वैल्यू बढ़ के क्या हो गया, आई इक्वल यहाँ पे टू हो गया। फिर क्या हुआ, अब हम कंडीशन के लिए आ रहे हैं यहाँ पे, तो i less than equal ten है, मतलब क्या two less than equal ten है, कंडीशन ट्रू। जब कंडीशन ट्रू है फिर क्या होगा, आई को प्रिंट करा हमने, तो अभी क्या होगा, आई का वैल्यू पहले वन प्रिंट हुआ था, अभी टू प्रिंट होगा। फिर नीचे लाइन में क्या होगा, आई का वैल्यू बढ़ के थ्री हो जाएगा। कंडीशन यहाँ पे देखेंगे हम, कंडीशन भी सिंपल सा three less than equal ten, condition true. तो ये टेन टाइम्स तक कंडीशन ट्रू रहेगा, तो one two three dot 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 करके टेन तक प्रिंट होगा। लास्ट में जब आई का वैल्यू मान लो टेन प्रिंट हो चुका, इलेवन हुआ, ठीक है, आई का वैल्यू इस तरह से 11 हो गया। अभी कंडीशन देखिएगा कंपाइलर क्या हुआ, 11 लेस देन इक्वल 10 है, कंडीशन फॉल्स। जैसे ही कंडीशन फॉल्स हुआ लूप टर्मिनेट कर चुका है, 1 से 10 तक ऑलरेडी यहाँ पे डिस्प्ले हो चुका है। अभी मैंने डू वाइल लूप में क्या बोला था, चाहे कंडीशन ट्रू हो या फिर फॉल्स हो, डू वाइल लूप एक बार एग्जीक्यूट करता ही है। तो अभी देखो यहाँ पे हमने जो कंडीशन डाल दिया है वाइल में वो एक गलत कंडीशन है, वो पहले से ही फॉल्स है। फिर भी आप देखना एक बार डू वाइल का रिजल्ट डिस्प्ले होगा, यहाँ पे वन प्रिंट होगा। देखो वन प्रिंट हो गया, क्यों प्रिंट हुआ? क्योंकि आई का वैल्यू वन है और सबसे पहले ये वन प्रिंट हो गया, उसके बाद आई का वैल्यू यहाँ पे बढ़ के टू हुआ। अब कंडीशन चेक कर रहा क्या टू लेस देन जीरो है, कंडीशन फॉल्स। तो कंडीशन बाद में चेक हो रहा है, इसीलिए एक बार वैल्यू प्रिंट हो जा रहा है। डू वाइल लूप का यही एडवांटेज है कि अगर आपको लूप एक बार एग्जीक्यूट कराना है बिना कंडीशन के ऊपर डिपेंड हुए, तब आप डू वाइल लूप में जा सकते हैं और कंडीशन इसमें बाद में चेक करते हैं, इसीलिए ये हो गया एग्जिट कंट्रोल या फिर पोस्ट टेस्टेड लूप। अब बात करते हैं फॉर लूप के बारे में। फॉर लूप क्या होता है? फॉर लूप भी एक एंट्री कंट्रोल लूप है क्योंकि ये भी पहले कंडीशन देखता है, ठीक है। लेकिन वाइल डू वाइल लूप के मुकाबले फॉर लूप बेस्ट होता है। वो क्यों होता है सिंटैक्स में देखो, क्योंकि फॉर लूप में इनिशियलाइजेशन, कंडीशन और इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट हम देखो एक लूप पैरेंथेसिस के अंदर ही परफॉर्म करा लेते हैं, एक लाइन में ही सारे काम को कर लेते हैं, इसीलिए ये बेस्ट होता है वाइल डू वाइल के मुकाबले। वाइल डू वाइल में क्या होता है, इनिशियलाइजेशन हम दूसरे जगह करते हैं, इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट दूसरे जगह होता है, कंडीशन दूसरे जगह होता है, तो वो बेस्ट नहीं होता, इसका एग्जीक्यूशन भी फास्ट होता है। तो सबसे पहले नंबर वन इसमें इनिशियलाइजेशन होगा। नंबर टू जो भी वैल्यू इसमें इनिशियलाइज हुआ है उसे आप लूप का स्टार्टिंग पॉइंट कंसीडर करो। नंबर टू यहाँ पे कंडीशन चेक होगा इसी इनिशियलाइजेशन वैल्यू के साथ। अगर कंडीशन ट्रू होता है तब क्या होगा, ये नंबर थ्री ये स्टेटमेंट चलेगा, ठीक है, ये वाला स्टेटमेंट। ये स्टेटमेंट चलने के बाद नंबर फोर ये वैल्यू इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट होगा, वैल्यू या तो बढ़ेगा या तो घटेगा, जो भी हम करना चाहें। ये होने के बाद फिर से क्या होगा, हम कंडीशन में जाएंगे नंबर फाइव। अभी क्या होगा, कंडीशन ट्रू होगा, स्टेटमेंट चलेगा, फिर increment decrement, condition true, statement. अभी हम यहीं पे घूमते रहेंगे। इनिशियलाइजेशन केवल एक बार होता है स्टार्टिंग पॉइंट के लिए। लूप का स्टार्टिंग पॉइंट ये है, लूप का एंडिंग पॉइंट ये कंडीशन है। जब तक ये कंडीशन ट्रू रहेगा हम इसी में घूमते रहेंगे सर्कल की तरह। देखो इसी को बोलते हैं फॉर लूप। तो चलो फॉर लूप का फ्लो चार्ट आपको दिखाते हैं, उसके बाद प्रोग्राम भी डिस्कस कर लेते हैं। स्टार्ट सबसे पहले स्टार्ट होता है फ्लो चार्ट में, उसके बाद देखो इनिशियलाइजेशन रेक्टेंगल में हमने इसे डिनोट किया है।
इनिशियलाइजेशन के बाद फॉर लूप में आता है कंडीशन। अगर कंडीशन ट्रू हुआ तो ये स्टेटमेंट चलेगा, ये लूप बॉडी के अंदर लिखा हुआ स्टेटमेंट है। स्टेटमेंट चलने के बाद वैल्यू बढ़ेगी या तो घटेगी, वो हमारे ऊपर डिपेंड होगा, ठीक है। उसके बाद फिर कंडीशन अगर ट्रू हुआ तो सेम चीज़ रिपीट होता रहेगा इस तरह से। अभी मान लो ये कंडीशन फॉल्स हो गया, ये गलत हो गया, फिर क्या होगा, हम यहाँ आएंगे, यहाँ पे हमने क्या लिखा है एंड, मतलब हमारा लूप टर्मिनेट हो गया, हम यहीं पे स्टॉप कर जाएंगे, रुक, रुक जाएंगे, ठीक है। तो चलो एक सिंपल सा प्रोग्राम बना लेते हैं इसी फ्लो चार्ट के अकॉर्डिंग। सबसे पहले इस प्रोग्राम को रिमूव करते हैं और फॉर लूप का हम कोड लिखते हैं। फॉर लूप का सिंटैक्स क्या है, ये सिंपल सा क्या सिंटैक्स है फॉर लूप का। फॉर लूप की खासियत क्या है कि हमें इस चीज़ को यहाँ से हटा देना पड़ेगा, हम फॉर लूप में भी कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे डायरेक्टली हम इंट आई इक्वल वन लिख सकते हैं, इनिशलाइज कर दिए हैं वैल्यू आई में वन। उसके बाद i less than equal ten तक हमें जाना है, आई प्लस प्लस। मैं सेम प्रोग्राम को तीनों लूप से इसलिए बना के दिखा रहा हूँ ताकि आपको लगे कि कौन सा लूप इजी है और हम सभी लूप से सेम काम को कर सकते हैं। आपकी मर्जी, आप जो यूज़ करें, ठीक है। अभी यहाँ पे क्या करना है, हमें स्टेटमेंट लिखना है, तो प्रिंटफ लिखेंगे। आई को हमें क्या करना होगा, प्रिंट करना होगा, तो परसेंट डी, उसके बाद कॉमा आई। यहाँ पे ना हमें वैल्यू इंक्रीज करनी है ना डिक्रीज करनी है, क्योंकि वैल्यू ऑलरेडी हम यहाँ पे डिक्रीज कर चुके हैं, इंक्रीज कर चुके हैं, ठीक है। डिक्रीज करके भी मैं दिखा दूंगा। तो आई प्रिंट हो गया, कोड रेडी है, इसको क्या कर देते हैं, डायरेक्ट रन कर देते हैं। तीन एरर डिस्प्ले हो चुका है हमें। सिंटैक्स एरर बोल रहा हमें, क्यों बोल रहा भाई ऐसा एक्सप्रेशन सिंटैक्स, क्योंकि हमने आई को यहाँ पे डिक्लेयर कर दिया इसलिए। कोई बात नहीं, यहाँ पे करके छोड़ देते हैं, वैल्यू यहीं पे इनिशियलाइज कर रहे हैं, ठीक है। अभी देखते हैं, ओ अभी रन कर गया, वन से टेन तक रिजल्ट आ चुका है। स्पेस में वैल्यू चाहिए तो यहाँ पे स्पेस दे दो, और लूप को रिवर्स ऑर्डर में चलाना हो ना, इसको कर दो माइनस माइनस, लेस देन को कर दो ग्रेटर देन, इसको कर दो ग्रेटर देन इक्वल वन, आई की वैल्यू को स्टार्ट करो टेन से, तो अभी टेन नाइन एट सेवन करके रिजल्ट वन तक जाके प्रिंट होगा। तो देखो रिवर्स ऑर्डर में हमने लूप को चला दिया, डिक्रीमेंट ऑपरेशन भी आपको यहाँ पे हमने परफॉर्म करा के दिखा दिया। तो ये सिंपल सा एग्जाम्पल था फॉर लूप का। फॉर लूप की खासियत क्या है, इनिशियलाइजेशन, कंडीशन, इंक्रीमेंट, डिक्रीमेंट सब एक ही लाइन में हम कर लेते हैं, हमें बस यहाँ पे स्टेटमेंट लिखना होता है और कुछ भी नहीं, इसीलिए बेस्ट होता है सभी लूप के मुकाबले। While do while for loop खत्म होने के बाद एक और क्वेश्चन अराइज होता है कि नेस्टेड लूप क्या होता है, ठीक है। लूप्स होते हैं थ्री टाइप्स के ही C Language में, लेकिन नेस्टेड लूप का भी कॉन्सेप्ट होता है यहाँ पे, जिस तरह से नेस्टेड if else होता है। तो ये क्या होता है, a loop which contain inside another loop called nested loop. अगर कोई लूप अपने अंदर किसी और लूप को भी कंटेन कर रहा है तो उसी को बोलते हैं नेस्टेड लूप। तो यहाँ पे सिंटैक्स में देखो, मैं नेस्टेड लूप का एग्जांपल आपको फॉर लूप को नेस्टेड करके दिखा रहा हूँ, आप चाहें तो वाइल या फिर डू वाइल को भी नेस्टेड करके एग्जाम्पल अपने से ले सकते हैं। Initialization, condition, increment, decrement, initialization, condition, increment, decrement, दोनों का कंडीशन ट्रू होगा तब जाके ये स्टेटमेंट एग्जीक्यूट करेगा। तो इसी नेस्टेड फॉर लूप का यूज़ करके हम ये वाला सिंपल सा पैटर्न आपको ड्रॉ करके दिखाएंगे। इसमें क्या होगा ना, इसको ध्यान से देखो, ठीक है। ये वाला जो होता है ये होता है आई, मतलब ये रो है, ठीक है। तो कितने रो है आपको बता देते हैं, one two three four five, five rows हैं, ठीक है। इसका मतलब आई का वैल्यू वन से फाइव तक जाएगा और इधर जो दिख रहा है ये वाला one two three four five, तो ये क्या हो गया, ये हो गया कॉलम। तो कॉलम को कौन कौन हैंडल करेगा, जे नाम का हमारा एक वेरिएबल हम बनाएंगे प्रोग्राम में, वो हैंडल करेगा। फाइव रो फाइव कॉलम है, रो को आई डिनोट करेगा, कॉलम को जे डिनोट करेगा। तो चलिए इसी रो कॉलम कॉन्सेप्ट का यूज़ करके सबसे पहले इस पैटर्न को ड्रॉ करते हैं, उसके बाद ड्राई रन करके भी समझाऊंगा।
सेम स्टार पैटर्न को प्रिंट करने के लिए हमें क्या करना होगा, नेस्टेड फॉर लूप यूज़ करना होगा। आप चाहें तो nested while, nested do while कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं नेस्टेड फॉर लूप का जो बेसिक सिंटैक्स होता है उसे लिख रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। आपको भी क्या करना है, सिंटैक्स को पहले लिख लेना है, फिर कोडिंग स्टार्ट करनी है। तो यहाँ पे अभी लूप में हमें बस कंडीशन डालना है। तो आई वेरिएबल वन से स्टार्ट होगा, I less than equal five तक जाएगा क्योंकि फाइव रोज में चाहिए स्टार, आई प्लस प्लस। उसके बाद यहाँ पे जे वेरिएबल यूज़ करेंगे, ये भी वन से स्टार्ट होगा, J less than equal I तक जाएगा क्योंकि फाइव कॉलम्स में भी स्टार चाहिए और हर एक कॉलम में एक एक स्टार ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है, इसीलिए। तो यहाँ पे क्या करते हैं, जे प्लस प्लस कर देते हैं। अभी इस जे वाले फॉर लूप के अंदर हम क्या करेंगे, प्रिंटफ फंक्शन में अपने स्टार को प्रिंट कर देंगे क्योंकि हमें स्टार प्रिंट कराना है। तो यहाँ पे स्ट्रिक सिंबल। तो इनर लूप के बाहर और आउटर लूप के अंदर में एक और स्टेटमेंट हमें लिखना है ताकि हमारा पैटर्न सक्सेसफुली प्रिंट हो जाए, क्योंकि हमें न्यू लाइन में प्रिंट करना है, इसीलिए यहाँ पे हम स्लैश एन लगा रहे हैं। इस प्रोग्राम को रन कराने से पहले हमें वेरिएबल को डिक्लेयर करना होगा। अगर हम टर्बो सी में यहाँ पे इंट आई कर रहे हैं तो ये पता नहीं एरर क्यों दे रहा, इसीलिए हम यहाँ पे डिक्लेयर कर देते हैं इंट आई और जे दो वेरिएबल हमने यूज़ किया था, डिक्लेयर कर दिया। एक एक लाइन ड्राई रन करके समझाऊंगा। सबसे पहले रिजल्ट देख लो, डिस्प्ले हो रहा कि नहीं। तो यहाँ पे देखो बहुत ही अच्छे तरीके से हमारा पैटर्न प्रिंट हो चुका है। आप चाहें तो रो कॉलम्स की वैल्यू को यहाँ से कम कर सकते हैं, थ्री कर देंगे तो थ्री रो कॉलम में छोटा फॉर्मेट में प्रिंट होगा। ये देखो अभी बड़ा ही छोटा सा प्रिंट हुआ है। तो इसी थ्री रो कॉलम के लिए चलिए हम आपको ड्राई रन करके समझाते हैं, उसके बाद फाइव रो कॉलम का आप खुद से ड्राई रन कर लीजिएगा।
सबसे पहले देखो आउटर फॉर लूप में आई का वैल्यू क्या है, वन है। तो यहाँ पे हम कमेंट सेक्शन में लिख देते हैं आई इक्वल वन।
कंडीशन देखिएगा क्या i less than equal three है, आई का वैल्यू क्या है वन। इसका मतलब यहाँ पे बात कर रहा है क्या one less than equal three है, कंडीशन ट्रू। जब कंडीशन ट्रू हो गया तो अभी क्या होगा, हम इस जे वाले लूप में एंटर करेंगे, ठीक है, इनर लूप में। यहाँ पे क्या है, जे का वैल्यू देखो वन है, तो कमेंट सेक्शन में जे का वैल्यू भी लिख देते हैं जे इक्वल वन, ठीक है। कंडीशन देखिएगा j less than equal i, मतलब one less than equal one है क्या, क्योंकि जे का वैल्यू भी वन है, आई का वैल्यू भी वन है। यहाँ पे भी कंडीशन ट्रू है। फिर क्या होगा, एक स्टार यहाँ पे प्रिंट होगा, हो गया प्रिंट एक स्टार। अभी क्या होगा, जे का वैल्यू बढ़ेगा, जे का वैल्यू हो चुका है टू। कंडीशन देखेगा j less than equal i, मतलब क्या two less than equal one है, कंडीशन फॉल्स हो गया, तो अभी ये जे वाला लूप टर्मिनेट कर गया, ये एग्जीक्यूट नहीं करेगा। हम चलते हैं आउटर लूप में। आउटर लूप में आई का वैल्यू अभी बढ़ेगा, ये हो चुका है टू। फिर कंडीशन देखेंगे हम i less than equal three में आई का वैल्यू टू है, तो क्या two less than equal three है, कंडीशन ट्रू। जे में आते हैं, जे का वैल्यू अभी वन है, ठीक है, तो यहाँ पे लिख देते हैं जे का वैल्यू वन। क्या one less than equal two है क्या, क्योंकि जे का वैल्यू वन है, आई का वैल्यू टू है, तो one less than equal to condition true. तो फिर क्या होगा, एक स्टार प्रिंट होगा, तो ये स्टार नीचे लाइन में प्रिंट होगा, क्योंकि हम स्लैश एन यूज़ कर रहे हैं तो वो नीचे लाइन में ही जाएगा, ठीक है। उसके बाद क्या होगा कि जे का वैल्यू यहाँ पे इंक्रीज करेगा, तो जे का वैल्यू बढ़ के हो गया टू। अभी कंडीशन देखेगा क्या two less than equal to है, क्या कंडीशन ट्रू है। फिर क्या होगा, एक और स्टार प्रिंट होगा यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद जे का वैल्यू बढ़ेगा, ये हो जाएगा थ्री। कंडीशन देखिएगा क्या three less than equal to है, कंडीशन फॉल्स हो गया क्योंकि जे का वैल्यू थ्री, आई का तो अभी भी टू ही है, कंडीशन फॉल्स हुआ, ये वाला लूप एग्जीक्यूट नहीं करेगा अंदर वाला। चलो आउटर लूप में चलते हैं। अभी आई का वैल्यू बढ़ के क्या हो जाएगा थ्री। कंडीशन हम देखेंगे i less than equal three, मतलब क्या three less than equal three है, कंडीशन ट्रू है। जब कंडीशन ट्रू है तो फिर क्या होगा, हम जे वाले लूप में आएंगे, जे का वैल्यू देखो यहाँ पे वन है, ठीक है, इस सारे चीज़ को काटते हैं, जे का वैल्यू वन है, ठीक है। तो कंडीशन देखिएगा j less than equal i, तो जे का वैल्यू वन है, लेस देन इक्वल आई का वैल्यू क्या है थ्री है, कंडीशन ट्रू, एक स्टार प्रिंट होगा तो अभी नीचे लाइन में। जितनी बार हम आउटर लूप से घूम के आएंगे स्टार नीचे लाइन में प्रिंट होगा, ठीक है। उसके बाद प्रिंट होने के बाद जे का वैल्यू बढ़ेगा तो ये हो जाएगा टू। कंडीशन हम देखेंगे क्या two less than equal three है, कंडीशन अभी भी ट्रू है, फिर एक स्टार प्रिंट। उसके बाद जे का वैल्यू बढ़ गया, ये हो गया थ्री। अभी हम देखेंगे क्या three less than equal three है क्या, अभी भी कंडीशन ट्रू है। फिर क्या होगा, एक और स्टार यहाँ पे प्रिंट होगा।
फिर जे का वैल्यू बढ़ा प्लस प्लस जे के चलते। उसके बाद कंडीशन क्या, four less than equal three, इसको काटते हैं, ये कंडीशन फॉल्स हो गया। जैसे ही ये वाला कंडीशन फॉल्स हुआ, ये वाला लूप एग्जीक्यूट नहीं करेगा। अभी आउटर लूप में चलते हैं, आई का वैल्यू बढ़ के हो गया फोर। कंडीशन देखते हैं, I less than equal three, तो आई का वैल्यू क्या है, फोर है, लेस देन इक्वल थ्री, तो ये वाला कंडीशन भी अभी देखो फॉल्स हो गया, तो ये अपना पूरा लूप एग्जीक्यूट नहीं करेगा। जब ये आउटर लूप का कंडीशन फॉल्स हो गया तो ये आउटर लूप के अंदर ही तो इनर लूप है, तो ये तो कभी एग्जीक्यूट करेगा ही नहीं। तो थ्री रो थ्री कॉलम में देखो हमारा ये पैटर्न प्रिंट हो चुका है। आप क्या करिएगा, फाइव रो फाइव कॉलम का ड्राई रन करिएगा। मैं फाइव रो फाइव कॉलम का ड्राई रन इसलिए नहीं किया क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम हो जाता और यहाँ पे और कचरा हो जाता जो कि आपको समझ में नहीं आता। अब हमारा अगला चैप्टर है जंपिंग स्टेटमेंट। जंपिंग स्टेटमेंट क्या होता है, जैसे यहाँ पे देखो break, continue, exit, go to और रिटर्न, ये फाइव टाइप्स का होता है C Language में। तो ब्रेक का यूज़ करेंगे तो हमारे लूप को टर्मिनेट कर देगा, या फिर किसी भी इटरेशन में इसे यूज़ करेंगे तो उसे ये ब्रेक करेगा। कंटिन्यू क्या करता है, स्किप करने का काम करता है। एग्जिट हमें पूरे प्रोग्राम से एग्जिट कर देता है, जबकि ब्रेक हमें किसी पर्टिकुलर ब्लॉक से ब्रेक करता है, ठीक है, बाहर करता है। गो टू यूज़ करके हम क्या कर सकते हैं, लूप की तरह काम कर सकते हैं, प्रोग्राम्स को बना सकते हैं, रिपीटेड टास्क को परफॉर्म कर सकते हैं कंडीशन के थ्रू। और रिटर्न भी क्या करता है, वैल्यू रिटर्न करता है कॉलिंग फंक्शन से। कॉलिंग फंक्शन के पास जब हम फंक्शन पढ़ाएंगे तब इसे डिस्कस करेंगे। तो इन चारों को चलिए हम प्रोग्राम के जरिए सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं एग्जाम्पल से।
यहाँ से आगे हम जो भी प्रोग्राम बनाएंगे जंपिंग स्टेटमेंट का, वो हम Dev C plus plus I D E में बनाएंगे। तो हमारे सिस्टम में Dev C plus plus I D E install नहीं है, तो सबसे पहले हमें इंस्टॉल करना होगा।
Dev C plus plus को डाउनलोड करने के लिए आपको अपने ब्राउज़र पे क्या लिखना है, आपको लिखना है Dev C plus plus download. बस आपको इतना ही लिख के एंटर प्रेस करना है। और फर्स्ट नंबर पे ये जो वेबसाइट आया है, इसी वेबसाइट में हम विजिट करके इसे डाउनलोड करने वाले हैं। इसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से डायरेक्टली डाउनलोड कर पाओगे। अभी यहाँ पे डाउनलोड वाले ग्रीन बटन पे हमें क्लिक करना है। जब हम इस पर क्लिक करेंगे तो देखो यहाँ पे फाइव फोर टाइमर चल रहा, मतलब थ्री सेकेंड्स में हमारा डाउनलोडिंग यहाँ नीचे में देखना स्टार्ट होगा। तो यहाँ पे देखो नीचे साइड में हमारा डाउनलोडिंग स्टार्ट हो चुका है। कंट्रोल जे प्रेस करके मैं आपको दिखाता हूँ, फोर्टी एट एम बी का है। तो ये टाइम लेगा, तो हम इसे क्या करते हैं, फटाफट कैंसिल करते हैं। मैंने डाउनलोड कर रखा है, ठीक है। सो इन फोल्डर पे क्लिक करते हैं। अभी इस पे हम डबल क्लिक करेंगे तो क्या होगा कि हमारा इंस्टॉलेशन चालू होगा। यस नो का परमिशन बोलेगा, यस करना। इसको अभी मिनिमाइज करते हैं। तो यहाँ पे देखो हमारा देव सी प्लस प्लस का जो सेटअप है वो अब ओपन होगा। तो यहाँ पे हंड्रेड परसेंट होने देते हैं, उसके बाद इंस्टॉलिंग का प्रोसेस भी आपको समझा देंगे। इंग्लिश रहने दो।
उसके बाद I agree पे क्लिक कर दो, नेक्स्ट इंस्टॉल। तो यहाँ पे देखो अभी हमारा Dev C plus plus install हो रहा है, तो थोड़ा सा ये टाइम ले सकता है, वेट करते हैं हम। अभी इंस्टॉलेशन कंप्लीट होने ही वाला है, ये कंप्लीट हो गया तो फिनिश का ऑप्शन आ गया, यहाँ पे फिनिश हम करेंगे। देखो इसका आइकन डेस्कटॉप पे दिखने लगा है। तो यहाँ पे देखो सी का बेसिक सिंटैक्स दिख रहा है हमारे पास। अभी नेक्स्ट करेंगे, नेक्स्ट और ओके। तो यहाँ पे देखो ये विंडो हमारे सामने खुल चुका है। नया प्रोग्राम बनाने के लिए हमें फाइल में जाना है सबसे टॉप में, उसके बाद न्यू वाले ऑप्शन पे आएंगे, सोर्स फाइल पे क्लिक करेंगे। अब हमें यहाँ पे कोडिंग स्टार्ट करनी है तो हम सी का बेसिक सिंटैक्स लिख लेते हैं, hash include S T D I O dot H. तो देखो इसका फॉन्ट साइज काफ़ी छोटा है, हो सकता है आपको दिखाई ना देता हो। तो आपको क्या करना है, टूल्स वाले ऑप्शन पे जाना है, एडिटर ऑप्शन मिलेगा, फॉन्ट में जाइए और इसका साइज अपने हिसाब से जितना मन करे बढ़ाइए। और यहाँ पे चाहे तो फॉन्ट का स्टाइल भी चेंज कर सकते हो, पर मुझे नहीं करना है तो मैं रहने दूंगा, ओके कर दो। तो देखो अभी ये इतना बड़ा हो गया है, अभी शायद आपको दिखता होगा, ठीक है। अब यहाँ पे हम लिखते हैं इंट मेन, ठीक है, जो कि हमारे फंक्शन का रिटर्न टाइप इंट है, तो हम एक इंटीजर वैल्यू यहाँ से रिटर्न कर दे रहे हैं ज़ीरो, ठीक है। इसका कुछ काम नहीं है, बस ऐसे ही लिख दिए हैं क्योंकि मेन का रिटर्न टाइप क्या है, इंट है। अभी यहाँ पे मेन कोडिंग हम करने वाले हैं। सबसे पहले हम एक Variable ले लेते हैं आई नाम का, फॉर लूप यूज़ कर रहे हैं। तो पहला जंप स्टेटमेंट मैंने क्या बताया, ब्रेक। ब्रेक क्या करता है, किसी भी इटरेशन से हमें बाहर फेंकता है, किसी भी ब्लॉक से हमें एग्जिट करवाता है, ठीक है। जैसे यहाँ पे फॉर लूप का एक ब्लॉक हमने बनाया है, तो यहाँ पे अगर आई का वैल्यू हम वन से स्टार्ट करें, ये जाएगा टेन तक, आई प्लस प्लस। अब हम यहाँ पे ब्रेक जंप स्टेटमेंट किस तरह से यूज़ करते हैं, हम चाहते हैं कि जैसे ही आई का वैल्यू फाइव हो हमारा फॉर लूप टर्मिनेट कर जाए, हम ये चाहते हैं। तो यहाँ पे कंडीशन लगा देंगे, इफ अगर आई फाइव होगा तब क्या होगा, तब यहाँ पे फॉर लूप टर्मिनेट होगा, ब्रेक हो जाना चाहिए। अगर जब तक आई का वैल्यू मान लो फाइव नहीं हुआ है तब तक क्या होना चाहिए, तब तक हमारा ये मैसेज प्रिंट होना चाहिए, Learn Coding, ठीक है। एक काम करते हैं, ये वाली जो लाइन लिखे हैं इसको हम यहाँ पे लिख देते हैं फॉर लूप के बाहर, और फॉर लूप के अंदर क्या लिखते हैं, हम एक सिंपल सा लाइन लिख देते हैं। फॉर लूप के अंदर हम आई को ही प्रिंट कर देते हैं ताकि आपको ये बता सकूं कि आई का वैल्यू भी देखो प्रिंट हो रहा है यहाँ पे। उसके बाद फॉर लूप से ये बाहर गया, ठीक है। कोड हमारा रेडी है, बड़ा ही सिंपल सा कोड है। सबसे पहले एग्जीक्यूट वाले ऑप्शन पे जाओ रन कराने के लिए, कंपाइल एंड रन क्लिक कर दो। तो इस प्रोग्राम को सेव करने बोलेगा, तो मैं डेस्कटॉप लोकेशन पे इसे सेव करने जा रहा हूँ। इसका नेम मैं दे देता हूँ जंप डॉट सी, ठीक है।
अभी देखो हमारा प्रोग्राम क्या हो रहा, प्रोसेसिंग हो रहा, कंपाइल। ये देखो एग्जीक्यूट होने के लिए ये रेडी है। अभी यहाँ पे आउटपुट डिस्प्ले करेगा। पहली बार है, थोड़ा सा टाइम ले सकता है। तो यहाँ पे देखो वन टू थ्री फोर, उसके बाद Learn Coding. तो ये आउटपुट क्यों आया? देखो आई का वैल्यू जब वन था तो वो प्रिंट हुआ, टू था प्रिंट हुआ, थ्री था प्रिंट हुआ, फोर था तो प्रिंट हुआ। जैसे ही आई का वैल्यू फाइव हुआ, five equal equal five condition true हो गया, तो ब्रेक ने अपना काम कर दिया। ब्रेक ने क्या किया, हमें फॉर लूप से बाहर फेंक दिया और ये वाला मैसेज लास्ट में हमारे सामने प्रिंट हो चुका है। ठीक है, यहाँ पे स्लैशन लगा देते हैं न्यू लाइन के लिए। अगर अभी मैं यहाँ पे वैल्यू कर दूँ सेवन, तो अभी वन से सिक्स तक नंबर प्रिंट होगा, उसके बाद Learn Coding मैसेज लास्ट में आएगा। एफ इलेवन प्रेस करते हैं, कोड हमारा फिर से क्या होगा, रन हो जाएगा। देखो वन से सिक्स तक हुआ, उसके बाद Learn Coding मैसेज। तो ब्रेक का यूज़ आपको पता चल गया होगा। स्विच केस में केस को ब्रेक करना हो, फॉर लूप में इटरेशन को ब्रेक करना हो तो ब्रेक स्टेटमेंट। अब बात करते हैं सेकंड जंप स्टेटमेंट कंटिन्यू की। ठीक है, कंटिन्यू कंटिन्यू क्या करता है, जैसे यहाँ पे हमने कंडीशन लगाया है ना इफ में आई इक्वल इक्वल सेवन, कि आई का वैल्यू जैसे ही सेवन हो वो कंटिन्यू हो जाए, मतलब सेवन को स्किप कर देगा ये। इसका रिजल्ट दिखाते हैं, एफ इलेवन प्रेस करो, रन हो जाएगा। तो यहाँ पे देखो सेवन कहाँ है, सेवन नहीं है, मतलब कंटिन्यू ने क्या किया, सेवन को छोड़ के कंटिन्यू किया, सेवन को इसने स्किप कर दिया। अब बात करते हैं एग्जिट की। ठीक है, अगर मान लो यहीं पे हम लिख देते हैं एग्जिट, ठीक है, और यहाँ पे एक नंबर दे देते हैं क्योंकि एक इंटीजर टाइप का पैरामीटर लेता है, तो ज़ीरो हमने दे दिया। अब करते हैं प्रोग्राम को रन। तो यहाँ पे देखो one two three four five six print हुआ है। ठीक है, उसके बाद एग्जिट हो गया। सिक्स तक इसलिए प्रिंट हुआ क्योंकि यहाँ पे कंडीशन था, जैसे ही आई का वैल्यू सेवन हुआ तो हम एग्जिट हो गए। तो एग्जिट क्या करता है, लूप के साथ साथ प्रोग्राम को भी टर्मिनेट करता है। तभी तो इस बार क्या हुआ कि हमारा ये जो मैसेज था Learn Coding मैसेज नहीं आया है अभी। ठीक है, ये एग्जिट का काम होता है, एग्जिट प्रोग्राम को टर्मिनेट कर देता है, फिर चाहे आप कहीं भी यूज़ करें। अगर इसको हम हटा देते हैं ना तो अभी कोई आउटपुट नहीं आएगा, इसकी पूरी गारंटी है। प्रोग्राम को रन कराते हैं, देखो अभी ब्लैंक प्रिंट हुआ है। ब्लैंक इसलिए क्योंकि जैसे ही हम फॉर लूप में एंटर करें, एग्जिट ने अपना काम कर दिया, इसने हमारे प्रोग्राम को क्या किया, टर्मिनेट कर दिया। थर्ड जंप स्टेटमेंट क्या है हमारा, गो टू। तो अब गो टू की बात करते हैं हम। तो सबसे पहले इतने कोड को हटाते हैं, इस Variable में वैल्यू डाल देते हैं वन, ठीक है। उसके बाद अभी हमें क्या करना है, गो टू लेबल का एक नाम लेना है। तो गो टू एक लेबल होता है, Variable नहीं होता है, बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होना, ठीक है, एग्जाम में आता है। तो गो टू एक नाम, लेबल का हम नाम ले लेते हैं, लेबल ही ले लेते हैं, कोलोन से यहाँ पे इसको डिनोट करना है, ठीक है। उसके बाद देखो देव सी प्लस प्लस का एडवांटेज क्या होता है कि अभी देखो अंदर से लिखा रहा, ठीक है, हमें टर्बो में खुद से करना पड़ता है, लेकिन यहाँ अपने आप हो जाता है। यहाँ पे हम क्या करते हैं, प्रिंटफ से सिर्फ और सिर्फ सिंपल सा काम करना है, हमें आई को प्रिंट कर देना है। इतना काम करने के बाद इस मैसेज को हटाओ, ये क्या कर रहा है यहाँ पे। इतना काम करने के बाद आई को प्रिंट करने के बाद अब हम लगाते हैं यहाँ पे condition I less than equal ten. ये भी एक तरह से ना लूप का तरह ही ऊपर नीचे सर्कल की फॉर्म में हमें घुमाता है। आई का वैल्यू टेन कंडीशन से पहले इंक्रीज करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे प्लस प्लस आई कर देंगे। उसके बाद क्योंकि एक बार तो हम प्रिंट कर दिए, दोबारा के लिए प्लस प्लस फिर कंडीशन आए। अब क्या करते हैं, गो टू जो है लेबल को बंद करते हैं। तो यहाँ पे बंद करने के लिए सेमी कॉलन, तो यही होता है गो टू, ठीक है। यहाँ पे हमने देखो इसे क्लोज कर दिया। यहाँ पे हमें गो टू Keyword भी यूज़ करना है, तब काम करेगा, नहीं तो काम नहीं करेगा। मैं एक मिस्टेक करने जा रहा था, अच्छा हुआ मुझे याद आ गया, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, एफ इलेवन से इसे रन करते हैं। तो जैसे ही हम रन करें, अभी देखो हमारा आउटपुट शो होगा। यहाँ पे थोड़ा सा टाइम दे देते हैं। देखो वन से लेके टेन तक हमारा नेचुरल नंबर प्रिंट हो गया विदाउट यूजिंग लूप। तो आप गो टू लेबल यूज़ करके भी इस काम को कर सकते हैं बहुत आसानी से। करना क्या है, Variable है हमारे पास, लेबल, गो टू लेबल यहाँ से स्टार्ट हो रहा है और यहाँ पे, ठीक है, ख़त्म हो रहा। तो इसके अंदर प्रिंट करो, उसके बाद कंडीशन डाल दो अपना, जैसा लूप में डालते हैं, ख़त्म हो गया। तो ये हो गया हमारा गो टू जंप स्टेटमेंट। अब बात करते हैं हम रिटर्न की, इस रिटर्न की। तो जब मैं आपको फंक्शन चैप्टर पढ़ाऊंगा तो वहाँ पे हम रिटर्न आपको बताएंगे, सारा डाउट आपका क्लियर होगा। देव सी प्लस प्लस पे कोडिंग हमें यहाँ से आगे करेंगे। इसका एडवांटेज क्या होता है, मान लो मुझे दस स्टेप पीछे जाना है, कंट्रोल जेड मैं प्रेस करूँगा तो देखो ये पीछे ले जा रहा, ठीक है। अब मान लो मुझे फिर से आगे जाना है, फिर मैं कंट्रोल वाई प्रेस करूँगा तो देखो ये आगे ले जा रहा है, यानी रेडो कर रहा। कंट्रोल जेड क्या करता है, अंडू करता है, पीछे ले जाता है। और हमारा प्रोग्राम डेस्कटॉप में सेव है, यहाँ पे पाथ देख लो, तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे डेस्कटॉप में ये रहा सेव है। इस पे क्लिक करके डायरेक्ट सोर्स कोड भी हम देख सकते हैं। तो ये इसका फ़ायदा होता है यूज़ करने का।
अब हम बात करते हैं एरे के बारे में कि C Language में एरे क्या होता है, कितने टाइप्स का होता है। देखो टू टाइप्स का, one D array, two D array, ठीक है। एरे यूज़ करने का पर्पस क्या है, सभी चीज़ें प्रोग्राम के जरिए डिस्कस करेंगे हम। एरे कंप्लीट होने के बाद हम स्ट्रिंग और पॉइंटर के बारे में भी आपको बताएंगे कि ये क्या होता है, इन्हें लाने का पर्पस क्या था। तो चलिए सबसे पहले एरे से स्टार्ट करते हैं। What is array, full explanation, मतलब प्रोग्राम भी होगा, कॉन्सेप्ट भी समझाएंगे, इसे लाने का पीछे का पर्पस क्या था।
Array is a collection of similar type of data items in a contiguous memory location. Array जो है एक तरह के वैल्यू के कलेक्शन को ही हम क्या बोलते हैं, एरे बोलते हैं। और ये एक तरह के वैल्यू को क्या करता है, कंटीजियस मेमोरी लोकेशन में स्टोर करता है, मतलब सीरियल वाइज एक एक इंडेक्स के अकॉर्डिंग स्टोर करता है वैल्यू को, ठीक है। तो आपको याद क्या रखना है एरे पढ़ते वक्त, array index always starts from zero. Array का इंडेक्स जो होता है वो ज़ीरो से स्टार्ट होता है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। और एरे का ये सिंटैक्स आपको पता होना चाहिए, Datatype, array name, size. तो यहाँ पे एरे को लाने का पर्पस क्या था मैं आपको वो बताता हूँ। सबसे पहले अगर मैं आपको बोलूँ कि फाइव सब्जेक्ट्स का मार्क्स आप स्टोर करो, किसी भी स्टूडेंट का फाइव सब्जेक्ट्स का मार्क्स आप स्टोर करो, तो आप क्या करोगे, फाइव सब्जेक्ट्स के लिए फाइव वेरिएबल बनाओगे और उन पांच वेरिएबल्स में अलग-अलग सब्जेक्ट्स के मार्क्स को स्टोर करेंगे। लेकिन आपको पांच सब्जेक्ट के लिए पांच वेरिएबल लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप क्या कर सकते हो, इस तरह से अगर इंटीजर टाइप का मार्क्स तो इंटीजर टाइप का ही वैल्यू होगा, तो आप क्या करो, इंटीजर टाइप का इस तरह से एक एरे बना लो, साइज फाइव दे दो, फाइव सब्जेक्ट है तो। उसके बाद यहाँ पे कुछ भी मार्क्स यहाँ पे डाल दो, जो भी फाइव सब्जेक्ट का मार्क्स है, ठीक है, और इस तरह से क्लोज कर दो। तो मान लो physics, chemistry, maths, Hindi, English का ये मार्क्स है। तो देखो वेरिएबल एक ही है और एक सिंगल वेरिएबल में हमने फाइव वैल्यू स्टोर करा दिया। तो यही एरे का बहुत बड़ा एडवांटेज होता है। और इसमें हम क्या कर सकते हैं, इंडेक्स होता है, जैसे 98 का इंडेक्स है ज़ीरो, इसका है वन, इसका है टू, थ्री, फोर। तो अगर आप बोलोगे कि इंग्लिश वाले सब्जेक्ट का मार्क्स सिर्फ प्रिंट करके दिखाओ, तो इंग्लिश सब्जेक्ट का मार्क्स ये वाला है। तो हम क्या कर सकते हैं, एरे के फोर वाले इंडेक्स को अगर डिस्प्ले करेंगे तो ये फोर्टी मार्क्स प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। और एरे में क्या होता है कि देखो सिमिलर तरह का वैल्यू ही हम रख सकते हैं इसमें, मतलब इंटीजर टाइप का हमने एरे बनाया है तो इसमें सिर्फ और सिर्फ इंटीजर वैल्यू ही आ सकता है। अगर हम इसमें कैरेक्टर वैल्यू लेंगे, स्ट्रिंग टाइप का वैल्यू लेंगे तो ये नहीं हो सकता। इसीलिए स्टार्टिंग में ही बोला गया था array is a collection of similar type of data item. तो देखो अगर एक से ज़्यादा वैल्यू होता है तो उसी को हम बोलते हैं कलेक्शन। तो एक तरह के डेटा आइटम का कलेक्शन कौन है, ये एरे है, ठीक है। तो एरे बहुत बड़ा मेमोरी का प्रॉब्लम भी सॉल्व किया कि पांच वेरिएबल पांच सब्जेक्ट के लिए ना लेने के बजाय एक सिंगल वेरिएबल में भी हम ले सकते हैं, ठीक है। प्रोग्राम का लेंथ भी कम होगा, एग्जीक्यूशन भी फास्ट होगा। अब बात करते हैं टाइप्स की। तो one D array, two D array, ये दो टाइप होते हैं एरे के। तो ये क्या होते हैं, चलिए प्रोग्राम के ज़रिए ही हम आपको डिस्प्ले करके दिखाते हैं। Example, write a program to show the example of one D array and two D array. तो सबसे पहले वन डी एरे का सिंपल सा प्रोग्राम चलिए बनाते हैं। प्रोग्राम में हम क्या करेंगे, सबसे पहले एक इंटीजर टाइप का एरे बना लेते हैं ए नाम का।
और अभी मैं यहाँ पे जो रेड कलर में यूज़ किया हूँ, इसे मैं अभी ब्लू कर रहा हूँ, इसको बोलते हैं सब स्क्रिप्ट ऑपरेटर। इसी की मदद से हम एरे बनाते हैं, ठीक है। अभी हम अपने एरे में एलिमेंट डाल सकते हैं, तो अभी हम कितना भी एलिमेंट डाल सकते हैं क्योंकि हमने एरे का साइज़ डिसाइड नहीं किया है। तो यहाँ पे हम अगर एरे का साइज़ ले लें फाइव, इसका मतलब फाइव एलिमेंट्स ही हम अपने इस एरे में अभी रख सकते हैं और उसे एक्सेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे कुछ भी एलिमेंट हम ले लेते हैं, तो इसको आप कंसिडर करो स्टूडेंट का मार्क्स है फाइव सब्जेक्ट का। तो देखो यहाँ पे हमारे पास एक ही Variable है ए नाम का, और इस एक सिंगल Variable में हम मल्टीपल वैल्यू स्टोर करा पा रहे हैं। और वैल्यू जो होगा वो सेम टाइप का ही होना चाहिए, इंटीजर टाइप का, क्योंकि इसका टाइप हमने इंट लिया है। तो एरे बन चुका है। अब इसके एलिमेंट को प्रिंट कैसे करना है, प्रिंट करने के लिए हम फॉर लूप यूज़ कर रहे हैं। लूप हम इसलिए यूज़ कर रहे हैं क्योंकि एरे में मल्टीपल वैल्यू है, तो मल्टीपल वैल्यू को हम एक साथ एक्सेस करना चाहते हैं, प्रिंट करना चाहते हैं, इसीलिए हम फॉर लूप यूज़ कर रहे हैं। आप चाहें तो पांच बार प्रिंटफ की मदद से एक एक करके सभी के पोजीशन के अकॉर्डिंग प्रिंट कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे चलो स्टार्ट करते हैं लूप का कंडीशन। सबसे पहले लूप में हम एक Variable यूज़ करेंगे, तो उसे हम डिक्लेयर कर लेते हैं यहाँ पे। अभी आई का वैल्यू जीरो से स्टार्ट कर रहे हैं क्योंकि एरे का बेसिक इंडेक्स जीरो से स्टार्ट होता है। आई लेस देन कितना एलिमेंट है एरे में, पाँच एलिमेंट है ना, पाँच से एक कम तक लूप चलेगा, यानी लेस देन फाइव तक चलेगा। उसके बाद आई प्लस प्लस। अब इस फॉर लूप के अंदर हमें आना है, अपने एरे को प्रिंटफ फंक्शन की मदद से प्रिंट कर देना है। इंटीजर वैल्यू है परसेंट डी एक्सेस स्पेसिफायर, हम स्पेस में वैल्यू चाहते हैं तो एक स्पेस दे देते हैं। उसके बाद ए ऑफ आई, यहाँ पे एरे आई इसलिए प्रिंट कर रहे हैं क्योंकि जब आई का वैल्यू जीरो होगा तो 78 प्रिंट होगा, फिर आई का वैल्यू जब बढ़ेगा वन हो जाएगा तो 90 प्रिंट होगा। इसी तरह से आई का वैल्यू बढ़ता जाएगा और सभी एलिमेंट एक एक करके प्रिंट हो जाएंगे। यहाँ पे हमारा प्रोग्राम बिल्कुल रेडी है, हम आपको रन करा के रिजल्ट दिखाएंगे। रिटर्न ज़ीरो लिख देते हैं क्योंकि मेन फंक्शन का रिटर्न टाइप क्या है, इंट है, इसीलिए एक वैल्यू रिटर्न कर दे रहे हैं। एफ इलेवन प्रेस करके प्रोग्राम को हम रन कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखो हमारा प्रोग्राम सक्सेसफुली रन हो चुका है और हमारे एरे में फाइव एलिमेंट्स थे और वो सभी प्रिंट हो चुके हैं। तो ये वन डी एरे का एग्जाम्पल है। मैंने बोला था एरे में सिमिलर टाइप की वैल्यू हम रख सकते हैं। अगर यहाँ पे मैं एक कैरेक्टर रख दूँ कैपिटल ए, अब चलो इसे हम प्रिंट करते हैं। डिसिमिलर टाइप की वैल्यू हम यहाँ पे एरे में रख रहे हैं। एफ इलेवन दबाते हैं और इसका रिजल्ट देखते हैं। तो देखो 65 प्रिंट हुआ है। 65 क्या है, इस कैपिटल ए का आस्की वैल्यू है। आस्की वैल्यू इसलिए प्रिंट हो गया क्योंकि percent D access specifier integer वाला हम यूज़ किए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो सेम तरह का वैल्यू ही प्रिंट हो रहा कि नहीं, बिल्कुल हो रहा। अगर इसको हटा के कोई फ्रैक्शन वैल्यू रख दें और अभी हम प्रोग्राम को रन करें तो F11 प्रेस करते हैं तो ये रन हो जाएगा। तो देखो क्या प्रिंट हुआ, 67.8 हमने लिया था लेकिन 67 ही प्रिंट हुआ है। तो एरे सिमिलर टाइप की वैल्यू को ही क्या करता है, एक्सेप्ट करता है। अगर आप डिसिमिलर वैल्यू रखेंगे फिर भी आपको रिजल्ट में सिमिलर ही दिखेगा, इसीलिए आपको डिसिमिलर रखने का कोई सवाल ही नहीं उठता। अभी एरे का साइज 5 था, इसीलिए इसमें 5 एलिमेंट ही रख सकते हैं। अगर एक एलिमेंट में एक्स्ट्रा रख दूँ 78 और इस प्रोग्राम को करूँ मैं रन, ठीक है, यहाँ पे F11 से रन करते हैं तो देखो 78 प्रिंट ही नहीं हुआ है। तो अभी आप बोलेंगे लूप तो एक कम चला है, तो चलो लूप भी हम एक बढ़ा देते हैं, 6 कर देते हैं, ठीक है, और अभी करते हैं रन। तो देखो यहाँ पे 78 की जगह 0 प्रिंट हो गया। 0 एक अनयूज्ड गार्बेज वैल्यू है, ठीक है, इसका कोई काम नहीं है। तो इस 78 के लिए एरे में जगह ही नहीं है, तो इसको कैसे प्रिंट करेगा वो। 5 साइज के एरे के लिए ही मेमोरी एलोकेट हुआ है, इसीलिए 5 साइज ही रखेंगे। अब मान लो एरे का साइज 5 है, इसमें हम सिर्फ 2 एलिमेंट ही रख रहे हैं, ठीक है, और 5 तक ही लूप चला रहे हैं और इसको हम रन करा रहे हैं, तो इसको सक्सेसफुली रन होगा, रिजल्ट भी आ गया। लास्ट का जो 3 इंडेक्स था उसमें देखो 0 प्रिंट हो गया, जो कि अनयूज्ड वैल्यू है, हमारे किसी काम का नहीं है। तो जब आप इस तरह से करेंगे तो यहाँ पे देखो हमारा एरे का 3 इंडेक्स का मेमोरी वेस्ट हो गया। इसीलिए जब भी एरे बनाओ ना, साइज मत दो, जितना एलिमेंट आपको रखना आप रख लो अपने हिसाब से और प्रोग्राम को कर दो रन, कोई दिक्कत नहीं होगा, सभी एलिमेंट्स यहाँ पे प्रिंट होंगे। तो ये वन डी एरे का एग्जाम्पल था। अगर बिना फॉर लूप के हम प्रिंट करने बोलेंगे आपको और आपको ये बोले कि सिर्फ 67 को प्रिंट करके दिखाओ एक एलिमेंट को, मान लो ये स्टूडेंट का मार्क्स है 67, मैथ में वो लाया है 67, तो कोई बोल रहा है कि चलो मैथ का नंबर प्रिंट करके दिखाओ, तब आप क्या करेंगे, 67 का पोजीशन क्या है 0 1 2, तो यहाँ पे आपको लिखना होगा परसेंट डी, उसके बाद एक का 2 पोजीशन में है और कर दो प्रोग्राम को रन, तो देखो 67 आ गया। अभी हम आपको ये प्रूफ करके देते हैं कि एरे का इंडेक्स 0 से ही स्टार्ट होता है कि नहीं। अगर ए जीरो लिखे इसका मतलब 78 आ जाना चाहिए, तो यहाँ पे देखो 78 आ चुका है। तो इस प्रोग्राम में मैंने आपको एरे का जितना भी डाउट था सब क्लियर करने की आपकी कोशिश की है। वन डी एरे का ये सिंपल सा एग्जांपल पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो। अभी चलो टू डी एरे का प्रोग्राम कैसे बनाते हैं, रन टाइम में वैल्यू इनपुट लेके वहाँ पे दिखाऊंगा। टू डी एरे बनाने के लिए हमें क्या करना होगा, सबसे पहले इतने कोड को हटाते हैं। यहाँ पे हम इंटीजर टाइप का फिर से क्या कर रहे हैं, अब टू डी एरे बना रहे हैं। तो ए नाम का ही हम टू डी एरे बना रहे हैं। तो जब टू डी एरे बनाएंगे ना तो दो बार सब स्क्रिप्ट ऑपरेटर यहाँ पे आपको यूज़ करना है। अभी हम क्या करेंगे, इसमें साइज डाल देते हैं 2 और 2 का।
तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब बहुत ही सिंपल है, हम चाहते हैं एरे का एलिमेंट दो रो में प्रिंट होना चाहिए और दो कॉलम्स में होना चाहिए। टू रो टू कॉलम्स के फॉर्म में हम एरे के एलिमेंट्स को प्रिंट करना चाहते हैं मैट्रिक्स के फॉर्म में, ठीक है। तो अभी हमें इसमें क्या करना होगा, वैल्यू इनपुट करना होगा। तो सबसे पहले प्रिंटफ की मदद से एक मैसेज पास करते हैं यूज़र को, ताकि आउटपुट स्क्रीन में ये मैसेज हमें दिखे। उसके बाद हम एलिमेंट एंटर करें, एंटर एरे एलिमेंट्स। इस मैसेज को देख के हमें ये समझ में आएगा कि अच्छा हमें एलिमेंट इनपुट करना है अब, ठीक है। तो टू डी एरे में एलिमेंट इनपुट करने के लिए हम नेस्टेड लूप का यूज़ करेंगे। तो नेस्टेड फॉर हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। तो एक फॉर लूप के अंदर दूसरा फॉर लूप, ये मैंने आपको पढ़ाया है, ठीक है, इसे बताने की ज़रूरत नहीं है। तो दो लूप है तो दो लूप वेरिएबल चाहिए, तो यहाँ पे आई जे नाम से दो वेरिएबल भी डिक्लेयर कर लेते हैं। सबसे पहले आई की वैल्यू जीरो से स्टार्ट होगा, आई लेस देन टू तक जाएगा क्योंकि इंडेक्स जीरो वन में हो जाएगा दो रो का एलिमेंट, आई प्लस प्लस। ये जो आउटर लूप है, ये लूप कितने रोज में एलिमेंट प्रिंट होगा वो डिनोट करेगा। और ये जो जे वाला इनर लूप है ये बताएगा कि कितने कॉलम्स में एलिमेंट आना चाहिए, ठीक है। तो जे लेस देन भी क्या कर रहे हैं, टू कर दे रहे हैं, और जे प्लस प्लस, तो ये कॉलम्स को डिनोट करेगा, ठीक है, कि कितने कॉलम्स में आएगा। तो दो रो दो कॉलम्स। अब इनपुट लेना है तो इनपुट आपको पता है C Language में बहुत ही फेमस है स्कैनएफ फंक्शन, हमने बताया आपको स्टार्टिंग में ही, एकदम बिगनिंग में, इसीलिए हमने बता दिया था, ठीक है। एलिमेंट इनपुट लेंगे ए ऑफ आई और ए ऑफ जे में, ठीक है। लेकिन अभी इनपुट ले रहे तो यहाँ पे क्या लगाएंगे, ampersand of A of I J. Element input हो चुका है, अब क्या करना है, बस इसे प्रिंट करना है। तो यहाँ से कोड को कॉपी करेंगे और पेस्ट कर देंगे। यही तो Dev C प्लस प्लस का एडवांटेज है, ठीक है। यहाँ पे लिख देते हैं मैसेज चेंज करके मैट्रिक्स एलिमेंट, क्योंकि जब एलिमेंट प्रिंट होगा तो वो मैट्रिक्स के फॉर्म में प्रिंट होगा। तो यहाँ पे स्कैनएफ को हटाते हैं और प्रिंटफ फंक्शन को लगाते हैं, क्योंकि अभी वैल्यू हम प्रिंट करने जा रहे हैं ना कि इनपुट लेने। दो रो दो कॉलम में प्रिंट होगा। अब हम क्या करेंगे, एक रो में वैल्यू प्रिंट होने के बाद हम चाहते हैं कि अब दूसरे रो में प्रिंट होना चाहिए, ठीक है। तो प्रिंटफ फंक्शन यहाँ पे आउटर लूप में लगाएंगे और स्लैश एन न्यू लाइन के लिए यूज़ कर देंगे। क्यों? क्योंकि जब एक बार ये लूप चलेगा, इसका मतलब एक रो में दो एलिमेंट इनपुट हो जाएगा, उसके बाद इसका कंडीशन फॉल्स होगा, फिर ये वाला लूप एक बार चलेगा, फिर दूसरे रो में एलिमेंट हम इनपुट करेंगे, इसीलिए दूसरे रो में आने के लिए स्लैश एन, तभी मैट्रिक्स के फॉर्म में एलिमेंट आएगा। ये वाला कार्ली ब्रैकेट रिटर्न जीरो के बाद होगा, नहीं तो एरर मिलेगा हमें। प्रोग्राम को रन करके देखते हैं रन हो भी रहा है कि नहीं। यहाँ पे हमें एक एरर बोल रहा है कार्ली ब्रैकेट के लिए, वो एरर क्या है हम देख लेते हैं थोड़ा सा।
सेमी कॉलन, ठीक है, सेमी कॉलन के लिए बोल रहा कि सेमी कॉलन आपका मिसिंग है इस कार्ली ब्रैकेट के पहले यहाँ पे, और यहाँ पे भी सेमी कॉलन मिसिंग है। अभी करते हैं प्रोग्राम को रन। तो देखो प्रोग्राम हमारा रन हो चुका है, आप कोड भी देखो और हमारा आउटपुट भी देखना, ठीक है। एंटर एरे एलिमेंट्स, एलिमेंट डाल देते हैं, चार एलिमेंट हम डाल सकते हैं। अभी एंटर कर रहे हैं हम, तो यहाँ पे देखो एलिमेंट हमारा मैट्रिक्स के फॉर्म में प्रिंट नहीं हुआ है जैसा इसे होना चाहिए था। क्यों नहीं हुआ, चलो देख लेते हैं। सबसे पहले तो हम स्पेस दे देते हैं यहाँ पे, और यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, इस स्पेस को भी हटा रहे हैं क्योंकि यहाँ पे हमें कोई स्पेस नहीं चाहिए, और स्लैशन लगा दे रहे हैं, ठीक है। अब एफ इलेवन प्रेस कर रहे हैं, कोई भी चार एलिमेंट डाल दो जो आपकी मर्जी, जरूरी नहीं कि मैं जो डाल रहा हूँ वही डालो। देखो मैट्रिक्स के फॉर्म में प्रिंट हुआ है कि नहीं एलिमेंट, बिल्कुल हुआ है। हमने दो रो दो कॉलम के लिए चार एलिमेंट एरे में डाले और वो ये हो गया पहला रो, ये हो गया दूसरा रो, ये हो गया पहला कॉलम, ये हो गया दूसरा कॉलम। तो दो रो दो कॉलम के फॉर्म में टू डी एरे की मदद से आप एलिमेंट को एरे में इनपुट लेके उसे प्रिंट कर सकते हैं।
अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है व्हाट इज़ स्ट्रिंग. स्ट्रिंग क्या होता है, एग्जाम्पल के जरिए हम आपको सारे कॉन्सेप्ट को क्लियर करके दिखाएंगे। String is a sequence of characters and it always ends with null character. तो ये जो सिंबल दिख रहा है इसी को बोलते हैं नल कैरेक्टर, और स्ट्रिंग हमेशा नल कैरेक्टर से ही एंड होता है, ख़त्म होता है। तो सीक्वेंस ऑफ कैरेक्टर आप बोल सकते हैं। जैसे मान लो इस सिंटैक्स को देखो, Datatype, Variable नेम और डबल कोट्स में आप कुछ भी लिखेंगे तो वो स्ट्रिंग होगा। तो सीक्वेंस ऑफ कैरेक्टर किस तरह से बोल सकते हैं, जैसे मैंने मान लो यहाँ पे कैर टाइप का एक Datatype लिया, इसका साइज मैंने टेन ले लिया और यहाँ पे मैंने एक स्ट्रिंग लिया कोडिंग, ठीक है। तो आपको लगता होगा कि इस, इसका स्टार्टिंग कैरेक्टर सी है और एंडिंग कैरेक्टर जी है। तो स्टार्टिंग कैरेक्टर तो सी है ये पता है, लेकिन इसमें एंडिंग कैरेक्टर क्या है, ये नल है, ये वाला जो दिखाए थे स्ट्रिंग का एंडिंग कैरेक्टर नल होता है। तो कोडिंग अपने आप में क्या है, एक स्ट्रिंग है। तो यहाँ पे देखो कोडिंग में भी एक एक कैरेक्टर को जोड़ के ये स्ट्रिंग बना है। तो अगर हम अलग-अलग ब्लॉक में इसे डिवाइड कर दें, ठीक है, और जीरो वन टू हर ब्लॉक का एक एड्रेस होता है लिख दें, तो देखो कैरेक्टर के सीक्वेंस को ही हम बोलते हैं स्ट्रिंग। जैसे आपका नेम, मान लो आपका नेम राज है, तो राज में टोटल कितने कैरेक्टर है, तीन कैरेक्टर है। तो अगर इन तीनों कैरेक्टर को हम जोड़ेंगे तभी राज बनेगा और राज अपने आप में एक स्ट्रिंग बन जाएगा। एक सिंगल कैरेक्टर रहेगा तब वो सिंगल कोट्स में लिखा जाएगा और वो एक कैरेक्टर है, ठीक है। लेकिन अगर एक से ज़्यादा हुए तो वो स्ट्रिंग बन जाते हैं।
इसीलिए मैंने लिखा है सीक्वेंस ऑफ कैरेक्टर, आप बोल सकते हैं कलेक्शन ऑफ कैरेक्टर भी बोल सकते हैं। तो ये सिंपल सा सिंटैक्स था, इसी सिंटैक्स का यूज़ करके हम स्ट्रिंग बनाएंगे। तो हमारा प्रोग्राम क्या होगा, यहाँ पे स्ट्रिंग के कुछ प्री डिफाइंड फंक्शंस होते हैं C Language में, वो क्या-क्या होते हैं। S T R L E N, इसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं, किसी भी स्ट्रिंग का लेंथ फाइंड कर सकते हैं। अगर हमें एक स्ट्रिंग को दूसरे स्ट्रिंग में कॉपी करना है तो हम S T R C P Y के थ्रू कर सकते हैं। एक स्ट्रिंग और दूसरे स्ट्रिंग को अगर जोड़ना है, मर्ज करना है, तब हम क्या कर सकते हैं, कॉन्कैट कर सकते हैं S T R C A T function. दो स्ट्रिंग को आपस में कंपेयर करना है तब हम क्या कर सकते हैं, S T R C M P function ये वाला यूज़ कर सकते हैं। मान लो स्ट्रिंग हमारा लोअर केस में लिखा हुआ है, उसे हमें स्ट्रिंग अपर केस में लिखा हुआ है उसे लोअर में कन्वर्ट करना है, तब हम क्या करेंगे, S T R L W R use करेंगे। और मान लो स्ट्रिंग पहले से ही अपर केस में लिखा हुआ है, ठीक है, उसको हमें क्या करना है, लोअर में लिखा हुआ स्ट्रिंग, I am sorry, मान लो स्ट्रिंग इस तरह से लोअर में लिखा हुआ है, ठीक है, और मुझे इसे कन्वर्ट करना है इस तरह से अपर में, तब हम क्या कर सकते हैं, S T R U P R function use करके इस काम को कर सकते हैं। तो चलिए इन सभी फंक्शंस को यूज़ करके हम आपको दिखाते हैं प्रैक्टिकली। लेकिन हम स्ट्रिंग का जो भी इनपुट आउटपुट ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे इस तरह का स्ट्रिंग का, वो हम गेट्स फंक्शन के थ्रू इनपुट लेंगे, पुट्स फंक्शन के थ्रू हम आउटपुट डिस्प्ले करेंगे। स्ट्रिंग के लिए ये दो फंक्शन एक्स्ट्रा बनाए गए हैं C Language में। इसका एडवांटेज क्या होता है कि हमें स्कैनएफ की तरह फॉर्मेट स्ट्रिंग परसेंट सी नहीं लिखना पड़ेगा और ना ही इसमें डिस्प्ले करने के लिए परसेंट सी लिखना पड़ेगा। ये क्या करता है, डायरेक्टली हमारे वेरिएबल्स को इनपुट ले लेता है और प्रिंट भी कर देता है। तो चलिए एग्जाम्पल में डिस्कस करते हैं। स्ट्रिंग का प्रोग्राम बनाने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले प्रोग्राम में एक कैरेक्टर टाइप का एरे वेरिएबल बनाएंगे। तो यहाँ पे हम एस टी आर वेरिएबल का नेम ले रहे हैं, इसका साइज हम दे देते हैं 50, मतलब 50 कैरेक्टर्स लॉन्ग स्ट्रिंग को हम इनपुट करा सकते हैं अपने इस वेरिएबल एस टी आर में, ठीक है। अभी हमें क्या करना है, एक स्ट्रिंग को सिंपली इनपुट करना है और उसे प्रिंट करना है। हम एक सिंपल सा काम सबसे पहले करेंगे। तो पुट्स फंक्शन यूज़ करके हम एक आउटपुट स्क्रीन में सबसे पहले मैसेज दे देते हैं, एंटर एनी स्ट्रिंग, मतलब कोई भी स्ट्रिंग आप इनपुट कर सकते हो, ठीक है। अब क्या करेंगे, इस मैसेज के बाद हमें स्ट्रिंग इनपुट करना होगा। तो गेट्स फंक्शन होता है जिसका यूज़ करके हम क्या कर सकते हैं, अपने एस टी आर वेरिएबल में स्ट्रिंग को इनपुट कर सकते हैं। अभी स्ट्रिंग इनपुट हो चुका है, अब हमें क्या करना है, उस स्ट्रिंग को प्रिंट करना है। तो यहाँ पे हम पुट्स फंक्शन फिर से यूज़ करेंगे प्रिंट करने के लिए और यहाँ पे एस टी आर वेरिएबल को डाल देंगे। तो इतने प्रोग्राम में हमने कुछ नहीं किया है, बस हमने क्या किया है, गेट्स फंक्शन से यहाँ पे यूज़र से इनपुट लिया है रन टाइम में, और पुट्स फंक्शन से यहाँ पे क्या कर रहे हैं हम, आउटपुट को प्रिंट कर रहे हैं। प्रोग्राम को करते हैं रन, तो छोटा सा काम है। सबसे पहले आउटपुट दिखा देते हैं। अभी स्क्रीन में ना ये वाला मैसेज आएगा, एंटर एनी स्ट्रिंग, यहाँ पे ग्रीन कलर में यहाँ पे दिखेगा। थोड़ा सा टाइम ले रहा, फर्स्ट टाइम इसे रन किए, देखो ये आ गया। अभी कोई भी एक स्ट्रिंग मैं इनपुट करता हूँ, जैसे मैं कर देता हूँ अंकित, तो ये जो स्ट्रिंग इनपुट हमने किया है ना वो इस गेट्स फंक्शन की मदद से इनपुट हो पाया है। अब जैसे ही एंटर मारे तो ये जो आउटपुट आप देख पा रहे हैं वो सिर्फ और सिर्फ इस पुट्स फंक्शन की मदद से देख पा रहे हैं, ठीक है। तो ये सिंपल सा काम करने के बाद अब हम क्या चाहते हैं कि अगर हम ये इनपुट करें तो अपर केस में प्रिंट होना चाहिए हमारा ये आंसर। तो अपर केस में कैसे प्रिंट होगा, उसके लिए प्री डिफाइंड फंक्शन होता है S T R U P R, मैंने आपको लिखाया है। ये फंक्शन क्या करता है, लोअर स्ट्रिंग को अपर में कन्वर्ट करने का काम करता है। तो एज अ पैरामीटर आप जो भी स्ट्रिंग यहाँ पे इनपुट ले रहे हैं उसी स्ट्रिंग को आप यहाँ पे S T R U P R में पास कर दो, तो ये क्या करेगा, लोअर स्ट्रिंग को अपर में कन्वर्ट कर देगा। तो ये प्री डिफाइंड फंक्शन है जो कि string dot H header file के अंदर है। तो हमें क्या करना होगा, इंक्लूड करना होगा यहाँ पे स्ट्रिंग डॉट एच। अब करते हैं प्रोग्राम को रन। तो देखो प्रोग्राम सक्सेसफुली रन हुआ है। यहाँ पे एक स्ट्रिंग डाल देते हैं कुछ भी, अखिलेश। तो अभी आप रिजल्ट देखो, कैपिटल लेटर में सारा हमारा प्रिंट हो चुका है कैरेक्टर, यानी स्ट्रिंग डाले थे लोअर केस में, प्रिंट हुआ है अपर केस में। अभी मान लो मैं अपर केस में इनपुट करूँ और वो लोअर केस में प्रिंट होना चाहिए, अब मैं ये चाहता हूँ, तो उसके लिए मेथड होता है S T R L W R. L W R method क्या करेगा, अपर केस की स्ट्रिंग को जो हम इनपुट करेंगे लोअर केस में कन्वर्ट करेगा। प्रोग्राम को करते हैं रन और आपको रिजल्ट दिखाते हैं। सबसे पहले एक अपर केस की स्ट्रिंग हम इनपुट कर देते हैं। देखो यहाँ पे अभी इसका रिजल्ट देखो लोअर केस में प्रिंट हुआ है, मतलब इसने लोअर में कन्वर्ट कर दिया। अब हमारा रिक्वायरमेंट क्या है कि हम स्ट्रिंग इनपुट करें वो रिवर्स ऑर्डर में प्रिंट होना चाहिए। तो वो कैसे प्रिंट होगा, उसके लिए भी C Language का स्ट्रिंग में मेथड होता है S T R R E V. ये क्या करता है, स्ट्रिंग को रिवर्स ऑर्डर में प्रिंट करेगा, यानी उल्टे साइड से प्रिंट करेगा। चलो स्ट्रिंग इनपुट करते हैं, कुछ भी स्ट्रिंग ले लेते हैं, जैसे यहाँ पे हर्ष ले लिया हमने, कैपिटल लोअर किसी में भी लो कोई फर्क नहीं पड़ता। यहाँ पे देखो ये रिवर्स ऑर्डर में इस तरह से राइट टू लेफ्ट काउंट करके प्रिंट हुआ है। एक और स्ट्रिंग ले लेते हैं ताकि आपका डाउट क्लियर हो जाए। अभी हम बड़ा स्ट्रिंग ले रहे हैं, ठीक है।
Raj is a good boy, ठीक है। तो यहाँ पे देखो बॉय सबसे पहले रिवर्स होके आया है, उसके बाद गुड रिवर्स हुआ है, ए रिवर्स हुआ, एक वर्ड था, उसके बाद यहाँ पे ये रिवर्स हुआ, लास्ट में राज भी देखो यहाँ पे रिवर्स ऑर्डर में जार बन गया। तो यहाँ पे हमने जितने भी अभी आपको स्ट्रिंग फंक्शन बताया वो सिंगल स्ट्रिंग में काम करते हैं। अब मान लो मुझे किसी पर्टिकुलर स्ट्रिंग का टोटल लेंथ फाइंड करना है कि वो स्ट्रिंग का लेंथ क्या है, तो उसके लिए एक और फंक्शन होता है S T R L E N. L E N function क्या करता है, हम जो भी स्ट्रिंग इनपुट करेंगे यहाँ पे उसका टोटल लेंथ हमें प्रिंट करके देता है। तो चलो यहाँ पे देख लेते हैं कि स्ट्रिंग इनपुट करके हम इनपुट करते हैं स्ट्रिंग अखिलेश। तो यहाँ पे देखो कुछ भी प्रिंट नहीं हुआ है। ये इसलिए हुआ है क्योंकि ये जो S T R L E N function है ना, ये इंटीजर वैल्यू रिटर्न करता है, क्योंकि स्ट्रिंग का लेंथ एक नंबर होगा, तो नंबर जो रिटर्न हो रहा है वो पुट्स फंक्शन सपोर्ट नहीं करता। पुट्स फंक्शन का यूज़ आप केवल स्ट्रिंग को प्रिंट करने के लिए ही कर सकते हो और किसी काम के लिए नहीं। तो यहाँ पे हमें प्रिंटफ फंक्शन यूज़ करना होगा और हमें नंबर चाहिए, स्ट्रिंग का साइज चाहिए, तो percent D format specifier use करेंगे इंटीजर वैल्यू के लिए, क्योंकि हम एक नंबर चाहते हैं। अभी देखना साइज भी प्रिंट होगा जो भी स्ट्रिंग इनपुट करेंगे। जैसे स्ट्रिंग यहाँ पे डाल देते हैं Learn Coding, ठीक है। तो यहाँ पे देखो Learn Coding का टोटल लेंथ कितना है, ट्वेल्व। यहाँ पे देखो इसका हो गया फाइव, इसका हो गया सिक्स और बीच में एक स्पेस है, सिक्स और सिक्स कितना हो गया ट्वेल्व। तो इस तरह से आप किसी भी इनपुट किए गए स्ट्रिंग का लेंथ भी फाइंड कर सकते हैं S T R L E N की मदद से। तो अभी तक हमने जितने भी फंक्शन आपको बताए वो केवल एक स्ट्रिंग से ही काम कर जा रहे हैं। हम एक सिंगल स्ट्रिंग इनपुट कर रहे हैं, काम हो जा रहा। अब हम आपको बताएंगे एक स्ट्रिंग को दूसरे में कॉपी कैसे करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे एक और स्ट्रिंग Variable बना लेते हैं, उसका भी साइज हम ले लेते हैं चालीस ले लेते हैं, ठीक है। तो अभी एस टी आर में जो भी स्ट्रिंग हम इनपुट करेंगे ना उसको एस टी आर टू में हम कॉपी करेंगे। तो इनपुट तो हम ले चुके हैं, अब हमें क्या करना है, कॉपी करना है। तो यहाँ पे एक फेमस मेथड होता है S T R C P Y. इसका काम क्या होता है, इसका एक ही काम है, एक स्ट्रिंग को दूसरे में कॉपी करना। तो एस टी आर को मुझे कॉपी करना है किसमें, एस टी आर टू में करना है। तो सबसे पहले राइट साइड में एस टी आर को लिखो, उसके बाद लेफ्ट साइड में एस टी आर टू मतलब ये वाला स्ट्रिंग इसमें आ जाएगा। अभी हम प्रिंट करते हैं नॉर्मल पुट्स फंक्शन यूज़ करके हम प्रिंट कर सकते हैं। अभी स्ट्रिंग वैल्यू ही प्रिंट होगा क्योंकि यहाँ पे एस टी आर टू को हम प्रिंट कर रहे हैं। अगर एस टी आर टू में हमारा रिजल्ट आ जाता है, इसका मतलब क्या होगा, इसका मतलब हम स्ट्रिंग जो एस टी आर में इनपुट लिए थे वो एस टी आर टू में कॉपी हो चुका है। प्रोग्राम को करते हैं रन। तो यहाँ पे एक स्ट्रिंग वैल्यू हम इनपुट लेते हैं, जैसे क्या ले लें, मन, ठीक है। तो देखो यहाँ पे मन प्रिंट हो चुका है, इसका मतलब हम इनपुट तो ले रहे देखो एस टी आर में, यानी इस पहले वाले में हम इनपुट ले रहे हैं, और आउटपुट में हम किसको डिस्प्ले कर रहे हैं, आउटपुट में हम डिस्प्ले कर रहे हैं अपने सेकंड वाले स्क्रीन एस टी आर Variable को प्रिंट कर रहे हैं। इसका मतलब इसका स्ट्रिंग इसमें कॉपी हो चुका है, तभी तो रिजल्ट में देखो यहाँ पे ये आउटपुट आ चुका है, ठीक है। अभी आपको बताते हैं कि दो स्ट्रिंग को कंपेयर कैसे करते हैं, ठीक है। कंपेयर करना बहुत ज़रूरी है दो स्ट्रिंग को। इसको हटाते हैं। कंपेयर करने के लिए एक मेथड होता है S T R C M P. तो सबसे पहले हमें इफ एल्स यूज़ करना होगा, तभी हम इस काम को कर पाएंगे, नहीं तो नहीं। तो इफ एल्स का सिंटैक्स ये हो गया। S T R C M P function हम यहाँ पे लिखेंगे, ठीक है। S T R C M P function क्या करता है, दो स्ट्रिंग को एज अ पैरामीटर लेता है। तो दोनों स्ट्रिंग को हम क्या कर देते हैं, पास कर देते हैं, S T R one, S T R two, ठीक है। अब अगर दोनों स्ट्रिंग बराबर होगा, जीरो के साथ अगर बराबर होगा तो वो इक्वल होगा। तो अभी तो हमने एक ही स्ट्रिंग इनपुट किया है, तो क्या करते हैं, सेकंड वाली स्ट्रिंग को भी इनपुट ले लेते हैं। यहाँ पे एंटर एनी स्ट्रिंग टू कर देते हैं, एस टी आर टू में इनपुट होगा। यहाँ पे इनपुट होने के बाद अगर बराबर होगा तो मैसेज क्या आना चाहिए कि स्ट्रिंग्स आर इक्वल. तो यहाँ पे डबल कोट्स में मैसेज में क्या टाइप कर देंगे, बोथ स्ट्रिंग्स आर इक्वल, ठीक है। आप अपने समझने के लिए जो भी मैसेज डाल दो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर मान लो स्ट्रिंग इक्वल नहीं होता है तब क्या होगा, तब एल्स में हम आएंगे और एल्स में क्या होगा, एल्स में लिखेंगे both strings are not equal, वो बराबर नहीं है। तो ये काम कैसे होगा, सबसे पहले रिजल्ट दिखाते हैं फिर समझाते हैं आपको। तो अभी प्रोग्राम हमारा सक्सेसफुली रन हो चुका है। पहला स्ट्रिंग हम इनपुट करने जा रहे हैं अंकित, अभी सेकंड स्ट्रिंग हम इनपुट करने जा रहे हैं अंकुश। तो आप बताओ क्या ये वाला और ये वाला सेम टू सेम है, क्या बराबर है? नहीं। तो रिजल्ट देखो, both strings are not equal, इसका मतलब हमारा आउटपुट बिल्कुल सही आ रहा। अभी प्रोग्राम को क्या करते हैं, फिर से हम रन करते हैं, ठीक है। और इस बार क्या कर रहे हैं, सेम स्ट्रिंग इनपुट कर दे रहे हैं, जैसे अंकुश अंकुश। तो यहाँ पे देखो बोथ स्ट्रिंग्स आर इक्वल, ये ऐसा क्यों बोल रहा है? S T R C M P function देखा कि इसमें भी अंकुश है, इसमें भी अंकुश है, जब दोनों सेम है तो इसका वैल्यू क्या हो जा रहा है, जीरो हो जा रहा। तो क्या ये वाला जीरो इक्वल इक्वल इस जीरो के साथ बराबर है? बिल्कुल बराबर है। जब दोनों बराबर हो गया तो यहाँ पे ये वाला मैसेज चल गया कि दोनों स्ट्रिंग बराबर है। अब हम अगला काम आपको करके क्या दिखाएंगे कि दो स्ट्रिंग को कॉन्कैट कैसे करना है, यानी दो स्ट्रिंग को मर्ज कैसे करना है। तो हम तो दो स्ट्रिंग इनपुट ले चुके हैं। अभी एक मेथड होता है C Language में S T R C A T. ये मेथड क्या करता है, दो स्ट्रिंग को कॉन्कैट करने का काम करता है। तो सबसे पहले एस टी आर और एस टी आर टू दोनों को लिख देते हैं, मतलब एस टी आर टू को हम एस टी आर वन के साथ कंपेयर करना, कॉन्कैट करना चाहते हैं, ठीक है। ये वाला जो स्ट्रिंग इनपुट करेंगे बाद में, इस वाले स्ट्रिंग को हम चाहते हैं कि इसके साथ कंबाइंड हो जाए, मर्ज हो जाए, इसीलिए पहले इसको लिखे बाद में इसको लिखे। अब क्या करेंगे, रिजल्ट के लिए पुट्स फंक्शन यूज़ करेंगे और सिर्फ और सिर्फ एस टी आर को हम प्रिंट करेंगे। अगर मर्ज हो पा रहा है इसका मतलब कॉन्कैट हो चुका है। स्ट्रिंग इनपुट कर देते हैं यहाँ पे अखिलेश और सेकंड स्ट्रिंग इनपुट कर रहे कुमार। तो अगर आउटपुट आता है अखिलेश कुमार, एक स्पेस भी दे दे रहे ताकि स्पेस में आए। तो यहाँ पे देखो आउटपुट क्या आया, अखिलेश कुमार, जबकि हमने तो सिर्फ इस एस टी आर को प्रिंट किया है। इससे क्या हो गया कि यहाँ पे हम इनपुट किए अखिलेश, यहाँ पे इनपुट किए हम कुमार। तो S T R C A T ने क्या किया, अखिलेश और कुमार दोनों को एक साथ कॉन्कैट कर दिया, इसीलिए ये कॉन्कैट होकर रिजल्ट स्टोर हो गया फिर से इस एस टी आर में। इसीलिए जब इस एस टी आर को यहाँ पे हम प्रिंट किए तो हमें रिजल्ट में क्या मिल गया, हमें रिजल्ट में हमारा बिल्कुल सही आउटपुट यहाँ पे मिल चुका अखिलेश कुमार। तो हमने जितने भी स्ट्रिंग के प्री डिफाइंड फंक्शन थे आपको एक एक करके सभी का प्रोग्राम बना के दिखाया। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा।
What is pointer, pointer क्या होता है, फुल एक्सप्लेनेशन एग्जांपल भी बताएंगे और पॉइंटर का मतलब क्या होता है, इसका काम क्या है, ये भी डिस्कस करेंगे। तो पॉइंटर होता क्या है, pointer is a variable that can be able to hold address of another variable. Pointer एक Variable होता है और ये एक Variable होते हुए किसी दूसरे Variable के एड्रेस को होल्ड करता है, वही क्या कहलाता है, पॉइंटर कहलाता है। तो पॉइंटर पढ़ने से पहले आपको क्या याद रखना है, while working with pointer we need to require two unary operator या फिर आप बोल सकते हैं टू वाइल्ड कार्ड कैरेक्टर्स। पहला होता है ये एम्परसेंड, इसको बोलते हैं एड्रेस ऑफ ऑपरेटर। अगर आपको किसी भी Variable का एड्रेस चाहिए, Variable का एड्रेस चाहिए तब आप इसका यूज़ करेंगे। अगर आपको उस Variable के एड्रेस में क्या रखा हुआ है, एड्रेस में क्या डेटा है, उस डेटा को एक्सेस करना है, तब आप इस मल्टीप्लिकेशन वाले ऑपरेटर का यूज़ करेंगे। इसका नाम क्या है, वैल्यू एट एड्रेस ऑपरेटर। मतलब
एड्रेस ऑपरेटर में क्या वैल्यू रखा हुआ है ये ऑपरेटर यूज़ करेंगे तो हमें पता चल जाएगा। इसको स्ट्रिक बोलते हैं, ठीक है। तो पॉइंटर बनाने का सिंटैक्स बहुत ही सिंपल है। Datatype, मान लो Datatype इंट ले लिया, उसके बाद यहाँ पे ये वैल्यू एट एड्रेस ऑपरेटर देना है और पॉइंटर वेरिएबल का एक नाम ले लेना है, पॉइंटर बन गया। यहाँ पे नीचे देखो हमने बनाया है एक इंट ए नाम का वेरिएबल है, इसमें वैल्यू टेन है, ठीक है, और एक पॉइंटर है और एक और पॉइंटर टू पॉइंटर है, डबल स्टार मतलब पॉइंटर टू पॉइंटर। तो यहाँ पे देखो ये मेमोरी हमने बनाया आपको समझाने के लिए। तो सबसे पहले ये वेरिएबल ए है तो इसको लिखते हैं ए, और इसमें वैल्यू क्या है टेन, ठीक है, इस सेक्शन में हम वैल्यू लिखेंगे। और ये क्या है, एड्रेस है हमारे वेरिएबल का, ए का एड्रेस ये वाला है और ए का वैल्यू ये वाला है। उसके बाद एक पॉइंटर वेरिएबल है, तो मान लो पॉइंटर वेरिएबल यहाँ पे बना रहे हैं, ठीक है। पॉइंटर वेरिएबल क्या कर रहा, ए के एड्रेस को होल्ड कर रहा, तो ए वेरिएबल का एड्रेस यहाँ पे है, तो पॉइंटर वेरिएबल इस एड्रेस को क्या कर रहा, होल्ड कर रहा, ठीक है। पॉइंटर के पास ए का एड्रेस है। उसके बाद एक और क्यू नाम का पॉइंटर है, ये क्या कर रहा, पॉइंटर पी के एड्रेस को होल्ड कर रहा। तो मान लो क्यू पॉइंटर यहाँ पे हमने लिखा, तो पी पॉइंटर का एड्रेस क्या है, ये वाला, तो क्यू के पास पी का एड्रेस है। अभी इसमें समझने वाली बात क्या है कि अगर मैं यहाँ पे प्रिंट करूँ अपने स्क्रीन में, अगर मैं ए को प्रिंट करता हूँ तो क्या रिजल्ट आएगा, ए का वैल्यू क्या है टेन, तो टेन आएगा। अगर मैं फिर से प्रिंट करता हूँ यहाँ पे स्ट्रिक ऑफ पी, तो स्ट्रिक ऑफ पी मतलब इस पी के पास जो एड्रेस है इस एड्रेस में क्या वैल्यू है, ठीक है। तो ये वाला जो एड्रेस है वो वेरिएबल ए का एड्रेस है ये वाला, और इस एड्रेस में क्या वैल्यू है टेन है, तो यहाँ पे भी क्या प्रिंट होगा, टेन प्रिंट होगा। उसके बाद अगर हम प्रिंट करते हैं, मान लो हम प्रिंट करें क्यू को, तो क्यू क्या कर रहा है, क्यू पी के एड्रेस को होल्ड किया हुआ है, तो पी का एड्रेस यहाँ पे देखो ये वाला है, तो पी का एड्रेस यहाँ पे पॉइंटर पी का एड्रेस प्रिंट होगा क्यू को प्रिंट करने से। फिर से मान लो हमने क्या प्रिंट किया, हमने प्रिंट किया वैल्यू एट क्यू, ठीक है, क्यू का वैल्यू क्या है, तो क्यू का वैल्यू भी यही है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे क्यू ने कि, किसके एड्रेस को होल्ड किया, पी के, तो P as a value Q के पास आ रहा, ठीक है। तो यहाँ पे सेम चीज़ प्रिंट होगा, यहाँ पे ये वैल्यू नहीं प्रिंट होगा, ये हमने थोड़ा सा गलती बता दिया। देखो स्ट्रिक क्यू मतलब वैल्यू ऑफ क्यू, तो सबसे पहले देखो क्यू पॉइंटर के पास पॉइंटर पी का एड्रेस है, ठीक है, पी के पास पॉइंटर पी का ये वाला एड्रेस है, तो इस एड्रेस में क्या वैल्यू रखा हुआ है इसका मतलब वो होता है, तो इस वाले एड्रेस में ये वाला वैल्यू रखा हुआ है, तो ये वाला वैल्यू यहाँ पे प्रिंट होगा।
तो अभी मैंने आपसे जो जो बताया वो मैंने सही बताया कि नहीं, चलिए प्रैक्टिकली प्रूव करके देख लेते हैं। जो सिंटैक्स मैंने आपको पॉइंटर बनाने का दिखाया है वही सिंटैक्स यूज़ करके सबसे पहले क्या कर रहे, एक पॉइंटर Variable बना रहे पी नाम का, ठीक है। और इसी के साथ एक और ए नाम का नॉर्मल Variable बना रहे, लोकल Variable, उसमें वैल्यू डाल दे रहे टेन। इतना काम हो गया। इतना काम होने के बाद पॉइंटर Variable पी में क्या कर रहे, ए के एड्रेस को हम क्या कर रहे, इनिशलाइज कर दे रहे। और इसी के साथ साथ हम एक और पॉइंटर Variable बना लेते हैं क्यू नाम का, जो कि हमने आपको बना के दिखाया था। तो ये क्यू क्या कर रहा है, हमारा जो पॉइंटर टू पॉइंटर क्यू है ये एक दूसरे पॉइंटर के एड्रेस को होल्ड कर रहा है, वो पॉइंटर Variable है पी। इतना था Basic सा बात। अब चलो रिजल्ट देखना स्टार्ट करते हैं एक एक करके। Printf function percent D slash n लगा दे रहे क्योंकि बहुत सारा आउटपुट आने वाला है तो अलग अलग लाइन में चाहते हैं। सबसे पहले ए को प्रिंट कर रहे, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे, यहाँ पे बहुत सारे प्रिंटफ फंक्शन हमने कॉपी पेस्ट कर डाले हैं, इनका यूज़ हम अभी करने वाले हैं प्रोग्राम में, ठीक है। ए प्रिंट हुआ, उसके बाद क्या कर रहे, ए का हम एड्रेस प्रिंट करने की कोशिश करेंगे। ए का एड्रेस प्रिंट होने के बाद हम पॉइंटर Variable पी को प्रिंट करेंगे। उसके बाद पॉइंटर Variable पी के पास क्या वैल्यू है, वो वैल्यू चाहिए स्ट्रिक पी। फिर हम क्या कर रहे, pointer to pointer variable Q को प्रिंट कर रहे और इसी के साथ और भी प्रिंटफ हमें चाहिए। क्यू प्रिंट हुआ, उसके बाद स्ट्रिक ऑफ क्यू प्रिंट कर रहे और लास्ट में क्या कर रहे, स्ट्रिक स्ट्रिक क्यू कर रहे प्रिंट। तो इसका आउटपुट पहले मैं आपको समझा देता हूँ, उसके बाद दिखा भी दूंगा। सबसे पहले ए प्रिंट होगा, ए का वैल्यू क्या है टेन, यहाँ पे टेन आएगा, ठीक है। यहाँ पे एड्रेस ऑफ ए, ए का कुछ भी एड्रेस आएगा वो एड्रेस मुझे नहीं पता है, ठीक है। पॉइंटर ने क्या किया है, लाइन नंबर सिक्स में पॉइंटर Variable पी ए का एड्रेस होल्ड किया हुआ, मतलब सेम एड्रेस यहाँ पे भी प्रिंट होना चाहिए, ठीक है। अभी यहाँ पे पॉइंटर Variable ने Variable ए के एड्रेस को होल्ड किया हुआ है, तो उस एड्रेस में कौन सा वैल्यू रखा हुआ है, उस एड्रेस में वैल्यू रखा हुआ टेन। तो यहाँ पे स्ट्रिक पी प्रिंट करने से एड्रेस में कौन सा वैल्यू है, टेन है, तो यहाँ पे टेन आना चाहिए। उसके बाद हमने क्यू को प्रिंट किया है, हमारा पॉइंटर Variable क्यू क्या कर रहा, पॉइंटर पी के एड्रेस को होल्ड कर रहा, तो यहाँ पे एड्रेस किसका आएगा, एड्रेस आएगा पॉइंटर पी का। फिर क्या होगा, फिर यहाँ पे हमारा जो ये जो क्यू है ये पॉइंटर पी का एड्रेस होल्ड किया हुआ है, तो पॉइंटर पी के पास किसका वैल्यू है, पॉइंटर पी के पास ए का एड्रेस है, तो यहाँ पे ए का एड्रेस प्रिंट होगा, ठीक है, जो कि हमारे इस क्यू पॉइंटर के एज अ वैल्यू बनेगा।
उसके बाद डबल स्टार क्यू मतलब क्यू के पास पी का एड्रेस है, ठीक है। तो इतना को समझो पहले, इतना में तो आ जाएगा Variable ए का एड्रेस, ठीक है, ऊपर लाइन से ही समझ लो, Variable ए का एड्रेस इतना में आ गया। अब Variable ए का एड्रेस में कौन सा वैल्यू है, Variable ए का एड्रेस में कौन सा वैल्यू है, पूरा को मिला दे तो वैल्यू रखा हुआ है टेन, यही वैल्यू थे, तो यहाँ पे क्या आएगा, टेन आएगा। प्रोग्राम को करते हैं रन और आपको रिजल्ट हम दिखाते हैं एक एक करके। तो टाइम दे देते हैं थोड़ा सा। देखो सबसे पहले टेन, उसके बाद ए का एड्रेस देखो यहाँ पे, फिर ए का एड्रेस सेम टू सेम दोनों एड्रेस है, इसका मतलब पॉइंटर एड्रेस होल्ड कर रहा। फिर टेन प्रिंट हुआ है, यानी पॉइंटर ने जो एड्रेस होल्ड किया है उस एड्रेस में क्या वैल्यू है, ये टेन तो है, प्रिंट हो गया। फिर हमने लिखा एड्रेस ऑफ पी, ये पॉइंटर Variable पी का एड्रेस है। तो आप देखो गाइस दोनों में डिफरेंस कितना, फोर बाइट्स का डिफरेंस है, यानी चार बाइट का मेमोरी लेता है, इसीलिए चार बाइट का डिफरेंस में आया है। उसके बाद ये पॉइंटर का एड्रेस हो गया। फिर नीचे लाइन में आते हैं, ये जो क्यू है पॉइंटर Variable पी का एड्रेस होल्ड किया हुआ, पी का एड्रेस का वैल्यू क्या है, पी का एड्रेस का वैल्यू है ए का एड्रेस। तो यहाँ पे देखो फिर से Variable ए का एड्रेस, हमने एड्रेस ऑफ ए लिखा हुआ है। और लास्ट में देखो ये जो ए का एड्रेस है जो यहाँ पे स्टार क्यू में आया है, इस ए के एड्रेस में क्या है, टेन है। तो लास्ट में देखो टेन है, यहाँ पे भी हमने टेन लिखा था। तो इस तरह से पॉइंटर काम करता है। उम्मीद करते हैं हम आपको पॉइंटर समझाने में पूरी तरह से सफल हुए हैं।
टाइप्स ऑफ पॉइंटर, पॉइंटर का टाइप भी होता है, बहुत सारे टाइप्स होते हैं, अगर आपको नहीं पता है तो ये देखो, पहला void pointer, second wild pointer, null pointer, dangling pointer, pointer to pointer, function pointer. अगर आप इन सभी टाइप्स के ऊपर detail में जानना चाहते हैं तो मैंने इनके ऊपर सेपरेट video ऑलरेडी बना दिया है, आप यूट्यूब पे सर्च करिएगा वॉइड पॉइंटर तो आपको मिल जाएगा। कोई भी पॉइंटर का टाइप सर्च करेंगे आपको हमारा video मिलेगा, आप डाउट क्लियर कर सकते हैं। पॉइंटर यूज़ करने का सबसे बड़ा एडवांटेज क्या होता है कि आप डायनेमिक मेमोरी एलोकेट कर सकते हैं। पॉइंटर की मदद से आप डायनेमिक मेमोरी एलोकेट कर सकते हैं। इसका मतलब क्या होता है कि रन टाइम में अपने हिसाब से आप मेमोरी को घटा या फिर बढ़ा सकते हैं, जितनी मेमोरी की आपको ज़रूरत है आप उतना बना सकते हैं। जैसे अभी हमने एक एरे बनाया था फाइव इंडेक्स का, तो यहाँ पे देखो इसका, इस एरे का साइज फिक्स हो गया फाइव, और इसमें अगर हम फाइव एलिमेंट्स तो हम ले सकते हैं, लेकिन मान लो फाइव के बजाय मैंने सिर्फ टू एलिमेंट्स ही लिया, तो थ्री एलिमेंट्स का जो मेमोरी था वो वेस्ट हो गया। आगे चल के हमने एक पॉइंटर बनाया,
और इसमें हमने इस ए को क्या कर दिया, असाइन कर दिया। तो अभी यहाँ पे तीन इंडेक्स का मेमोरी वेस्ट हो रहा है और ये स्टैटिक टाइप का यहाँ पे मेमोरी एलोकेट हुआ है क्योंकि मेमोरी फिक्स है, फाइव साइज है। लेकिन डायनेमिक मेमोरी एलोकेट कर सकते हैं पॉइंटर की मदद से। तब हमें क्या करना होगा, कैलोक और मैलोक फंक्शन यूज़ करना होगा। इसकी मदद से हम जितनी मेमोरी चाहे रन टाइम में डिसाइड कर सकते हैं अपने प्रोग्रामिंग रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। तो ये सबसे बड़ा एडवांटेज होता है पॉइंटर यूज़ करने का। एरे, स्ट्रिंग और पॉइंटर, इन तीनों चैप्टर को ख़त्म करने के बाद अब हमारा अगला टॉपिक क्या है, फंक्शन और स्टोरेज क्लास। ये दोनों चैप्टर क्या होते हैं, इनका कॉन्सेप्ट क्या है, चलिए अभी हम फंक्शन और स्टोरेज क्लास चैप्टर को भी कवर करते हैं। What is function, function क्या होता है, अभी हमारा ये टॉपिक रहेगा फंक्शन। फुल एक्सप्लेनेशन मतलब टाइप्स और प्रोग्राम एग्जांपल भी आपके साथ मैं शेयर करूंगा। तो सबसे पहले ये फंक्शन का मतलब क्या होता है इसे समझ लेते हैं। Function is a block of code which take input from the user, process it and produce output. Function में एक ब्लॉक होता है और उसी ब्लॉक के अंदर हम कोड लिखते हैं, तो इसी ब्लॉक ऑफ कोड को हम फंक्शन कहते हैं। तो इसमें क्या होता है कि यूज़र से हम इनपुट लेते हैं, यूज़र मतलब हम रन टाइम में वैल्यू इनपुट लेते हैं, जो वैल्यू हम इनपुट लेते हैं वो प्रोसेस होता है, उसके बाद उसका आउटपुट आता है। तो फंक्शन का प्रोग्राम बनाने से पहले आपको एक बात क्या याद रखनी है, functions run only when it is called. Function तभी रन होता है, तभी एग्जीक्यूट होता है जब हम उसे कॉल करते हैं। अगर हम फंक्शन को कॉल नहीं करेंगे तो वो कभी भी रन नहीं होगा, ठीक है। तो टाइप्स देख लो, फंक्शन कितने टाइप्स का होता है C Language में। पहला होता है यूज़र डिफाइंड। यूज़र डिफाइंड वो फंक्शन है जिसे हम बनाते हैं अपने पर्सनल यूज़ के लिए, अपना जो भी काम करना होता है उसके लिए। जैसे void add, int sum, void m one, void main, ये सभी यूज़र डिफाइंड फंक्शन है, इनका नेम कुछ भी हो सकता है। तो यहाँ पे इस वाले फंक्शन को देखो, मेन फंक्शन भी एक यूज़र डिफाइंड फंक्शन है। ऐसा क्यों? क्योंकि मेन फंक्शन की भी कार्ली ब्रैकेट होती है इस तरह से, और इस इस ब्लॉक के अंदर हम कोड लिखते हैं खुद से। तो हम एक यूज़र हैं और मेन के अंदर कोडिंग कौन करता है, मेन फंक्शन का लॉजिक कौन लिखता है, इसके अंदर ब्लॉक के अंदर हम लिखते हैं, इसीलिए ये भी हो गया user defined function. Main function एक ऐसा यूज़र डिफाइंड फंक्शन है जो सी के हर प्रोग्राम में होता है। प्रोग्राम का बिगनिंग और एंडिंग पॉइंट यही है। अगर हम इसे कॉल नहीं करते हैं, इसे तो हम कॉल नहीं करते, ये अपने आप कॉल हो जाता है, ऑपरेटिंग सिस्टम इसको कॉल करता है। लेकिन इन सभी फंक्शन को हम किसी भी नाम से बना सकते हैं और इन्हें हमें खुद से मैनुअली कॉल करना होगा। अगर हम इन्हें कॉल नहीं करेंगे तो ये कॉल नहीं होंगे, जबकि मेन फंक्शन को ऑपरेटिंग सिस्टम प्रोग्राम के रनिंग टाइम में कॉल कर देता है। ठीक है, प्रोग्राम के जरिए हम डिस्कस करेंगे इसके बारे में अच्छे से। प्री डिफाइंड फंक्शन ऐसा फंक्शन होता है जो पहले ही डेवलपर्स के द्वारा डिफाइंड किया जा चुका है, जिन्हें हम केवल यूज़ कर सकते हैं। प्री डिफाइंड फंक्शन की एक खासियत क्या होती है कि इनकी कार्ली ब्रैकेट की इस तरह से बॉडी नहीं होती है।
और इनकी बॉडी नहीं होती तो इनका हम कोड भी नहीं लिख सकते, इन्हें बस हम यूज़ कर सकते हैं जिसके लिए इन्हें बनाया गया है। जैसे प्रिंटफ का हम आउटपुट के लिए यूज़ कर सकते हैं, स्कैनएफ इनपुट के लिए यूज़ होता है, S T R C P Y string को कॉपी करने के लिए, गेट्स पुट्स, तो ये जितने भी फंक्शन है ये प्री डिफाइंड है और इनका नेम भी हम नहीं बदल सकते, ठीक है। अगर मान लो ये printf scanf standard library studio dot H के अंदर प्री डिफाइंड फंक्शन ये रखा हुआ है, ठीक है। अगर studio dot H header file को इंक्लूड नहीं करेंगे तो हम इन्हें यूज़ नहीं कर पाएंगे, ये कॉल नहीं होगा, ठीक है। इसीलिए फंक्शन चाहे यूज़र डिफाइंड हो या प्री डिफाइंड, जब तक वो कॉल नहीं होगा वो रन नहीं करेगा, ठीक है। अभी देखो यूज़र डिफाइंड फंक्शन बनाने का सिंटैक्स क्या होता है। हम जो प्रोग्राम बनाएंगे उसमें यूज़र डिफाइंड भी होगा, प्री डिफाइंड भी होगा, ठीक है। तो अगर हम यूज़र डिफाइंड फंक्शन बनाते हैं सबसे पहले हमें रिटर्न टाइप लिखना होगा, चाहे आप इंट लिखो या फिर वॉइड लिखो, ठीक है। वॉइड लिखेंगे तो वैल्यू रिटर्न नहीं करना पड़ेगा, इंट लिखेंगे तो वैल्यू रिटर्न करना पड़ेगा। उसके बाद फंक्शन का जो भी नेम देना चाहते हैं दे दो, ये पैरेंथेसिस होगा। यहाँ से आप चाहो तो पैरामीटर भी पास कर सकते हो, यानी आर्ग्यूमेंट भी पास कर सकते हो अगर आपकी मर्जी हो तब, ऑप्शनल होता है। और इस ब्लॉक के अंदर, ये जो ब्लॉक है इसी ब्लॉक के अंदर कोड लिखा होगा, इसीलिए तो बोला जाता है function is a block of code. तो ये हो गया फंक्शन का ओवरव्यू। अभी चलिए इसी सिंटैक्स का यूज़ करके सिंपल सा एक प्रोग्राम बना के देखते हैं यूज़र डिफाइंड और प्री डिफाइंड फंक्शन का। तो हमने जो आपको फंक्शन का सिंटैक्स लिखाया, सबसे पहले वो सिंटैक्स लिख के हम एक फंक्शन बना लेते हैं, user defined function. Return type int देते हैं, फंक्शन का नेम हम रख दे रहे हैं सम, ठीक है। ये फंक्शन की बॉडी होगी, इसी बॉडी के अंदर हम क्या लिखेंगे, कोड लिखेंगे, इसीलिए बोलते हैं function is a block of code. अभी यहाँ से हम क्या कर रहे हैं, दो पैरामीटर पास कर रहे हैं, इंटीजर टाइप का इंट ए इंट बी। आप चाहें तो पैरामीटर नहीं भी पास कर सकते, ये ऑप्शनल है। अभी क्या होगा, जो भी पैरामीटर ए और बी का वैल्यू होगा उसको हम क्या करेंगे, जोड़ देंगे, ए प्लस बी कर देंगे। उसके बाद रिटर्न की मदद से उस वैल्यू को रिटर्न करेंगे, तो ये वैल्यू रिटर्न होगा कॉलिंग के पास, जहां से इस फंक्शन को कॉल किया गया है। तो कॉल कहां से किया जाएगा, कॉल किया जाएगा इसको इस मेन फंक्शन से, यहाँ से कॉल किया जाएगा। तो फंक्शन हमने जब डिफाइन किया था तो दो पैरामीटर यहाँ पे लिया था, तो दो वैल्यू यहाँ से देना होगा, एक को दे देते हैं दस, दूसरे को दे देते हैं बीस। तो ये जो दस है वो ए का वैल्यू बनेगा, ये जो बीस है वो बी का वैल्यू बनेगा, ठीक है। उसके बाद फंक्शन क्या करेगा, इन दोनों को जोड़ेगा और रिटर्न करेगा। तो एक इंटीजर वैल्यू रिटर्न होगा थर्टी, थर्टी इस इंट से पास होके यहाँ पे आएगा कॉलिंग के पास, ठीक है। कॉलिंग के पास वैल्यू आ चुका है, तो अभी आप चाहें तो प्रिंटफ में इस फंक्शन को ही प्रिंट कर दो, पर हम क्या कर रहे हैं, एक Variable में स्टोर कर ले रहे इस वैल्यू को जो भी कॉलिंग फंक्शन के पास वापस रिटर्न होके आया है। अभी क्या करेंगे, रिजल्ट डिस्प्ले करने के लिए प्रिंटफ फंक्शन की मदद से हम अपने आउटपुट को देख सकते हैं।
क्या करेंगे, अपने Variable स्टोर को यहाँ पे प्रिंट कर देंगे, क्योंकि वैल्यू तो वही स्टोर कर रहा। हमारा प्रोग्राम बिल्कुल रेडी है, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। चलो इसको रन करते हैं और आपको रिजल्ट दिखाते हैं। तो देखो सक्सेसफुली रन हुआ है। अभी इसका आउटपुट भी आ जाएगा। आउटपुट क्या आएगा, 10 और 20 को जोड़ेंगे 30 आएगा। तो ये तो समझ में आ गया आपको। आप चाहें तो पैरामीटर हटा दो यहाँ से और अपने से रन टाइम में यूज़र से वैल्यू इनपुट ले सकते हो। क्या करो, इंट ए बी यहाँ पे बना लो अपने से और स्कैनएफ फंक्शन की मदद से। स्कैनएफ फंक्शन का यूज़ हम करते हैं वैल्यू इनपुट लेने के लिए। तो यहाँ पे हम वैल्यू इनपुट लेंगे, दो वैल्यू लेंगे, दो बार परसेंट डी, उसके बाद किसमें लेना है, एम परसेंट ए, ए में वैल्यू आएगा, ए Variable के एड्रेस में वैल्यू जाएगा, बी Variable के एड्रेस में वैल्यू जाएगा। वैल्यू जा चुका है। अभी जो भी वैल्यू हम इनपुट किए हैं उसका ए प्लस बी हमें चाहिए, तो ए प्लस बी तो हमने लिख रखा है। और इससे पहले एक मैसेज भी लगा देते हैं यहाँ पे, प्रिंटफ फंक्शन हम यूज़ कर रहे हैं, यहाँ पे क्या लिख देते हैं, एंटर एनी टू नंबर। हम कोई भी दो नंबर्स को इनपुट कर सकते हैं अपने इस प्रोग्राम में। इसको रन कराते हैं तो अभी देखना सबसे पहले एंटर एनी टू नंबर्स बोल रहा, इसका मतलब प्रोग्राम काम कर रहा है। नंबर इनपुट कर देते हैं 100 और 600, तो रिजल्ट देखो 700 प्रिंट हुआ है। मतलब हम इसी काम को इस तरह से भी कर सकते हैं। तो इस प्रोग्राम में देखो ये वाला जो फंक्शन है इसको बोलते हैं यूजर डिफाइंड फंक्शन, और ये जो प्रिंटफ और स्कैनएफ यूज किए हैं ना इसको बोलते हैं प्री डिफाइंड फंक्शन। ठीक है, ये इसलिए लिख दे रहे ताकि आपको समझने में एक परसेंट का भी डाउट ना रहे। प्री डिफाइंड फंक्शन क्या होता है कि जहां हम यूज करेंगे वहीं पे इसका सेमी कोलन रहेगा, यही यानी ये वहीं पे बंद हो जाएगा, इसकी कोई भी बॉडी नहीं होती है, कार्ली ब्रैकेट इसका नहीं होता है और पर्सनल यूज़ के लिए नहीं कर सकते। इसका काम है आउटपुट दिखाना, इसका इनपुट लेना, तो इसी दो काम के लिए ही इसका यूज़ कर सकते हैं। जबकि इस फंक्शन को हम किसी भी काम के लिए यूज़ कर सकते हैं। मैं चाहूँ तो कोई अदर प्रोग्राम भी बना सकता हूँ इसी फंक्शन के अंदर यहीं पे। तो इसका एक बॉडी होता है कार्ली ब्रैकेट, और इसी बॉडी के अंदर हम क्या लिखते हैं, कोड लिखते हैं। इसीलिए बोला जाता है function is a block of code. तो मैंने आपको जब जंप स्टेटमेंट पढ़ाया था तब मैंने बोला था रिटर्न मैं आपको बताऊंगा जब फंक्शन पढ़ाऊंगा। तो रिटर्न क्या करता है, एज अ रिजल्ट जो भी वैल्यू यहाँ पे ए प्लस बी हो रहा है उसको रिटर्न कर रहा है कॉलिंग फंक्शन के पास। तो वैल्यू कैसे रिटर्न हो रहा है, इस रिटर्न जंप स्टेटमेंट की मदद से वैल्यू यहाँ पे कॉलिंग के पास आया, फिर हमने उसे स्टोर करा और प्रिंट कर दिया। तो उम्मीद करते हैं आपको फंक्शन समझ में आ गया C Language का।
अब बात करते हैं अपने अगले टॉपिक स्टोरेज क्लास के बारे में कि व्हाट इज स्टोरेज क्लास, ये होता क्या है, इसका पर्पस क्या है, फुल एक्सप्लेनेशन मतलब कितने टाइप से इसे हम डिफाइन कर सकते हैं और ये स्टोरेज क्लास हमें बताता क्या है। Storage class defines the scope and life time of variables and functions.
स्टोरेज क्लास हमें ये बताता है कि Variable का स्कोप क्या है, यानी Variable कहाँ तक एक्सेसिबल है, और Variable का लाइफ टाइम क्या है, यानी Variable को हम कब तक एक्सेस कर सकते हैं, उसका लाइफ क्या है, वो कहाँ तक एक्टिव है। तो ये कौन बताता है? स्टोरेज क्लास बताता है। तो C Language में कितने तरह से स्टोरेज क्लास को डिवाइड किया गया है? पहला होता है auto storage class, second static, extern और रजिस्टर स्टोरेज क्लास। तो यही टोटल चार स्टोरेज क्लास है C Language में। तो यहाँ पे देखो, हमने आपको एक चार्ट बना के समझाने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे सबसे पहले ऑटो स्टोरेज क्लास की बात करें तो इसकी मेमोरी बनेगी रैम में, डिफ़ॉल्ट वैल्यू होगा गार्बेज, और इसका जो स्कोप होगा यानी कहाँ तक हम इसे यूज़ कर पाएंगे विद इन ब्लॉक। ऑटो मतलब लोकल Variable, तो लोकल Variable किसी ब्लॉक के अंदर लिखा होता है, जिस भी ब्लॉक के अंदर होगा वहीं तक इसे एक्सेस किया जा सकता है, ठीक है। लाइफ टाइम मतलब कब तक यूज़ कर सकते हैं, स्टिल ब्लॉक इज एक्टिव, जब तक ब्लॉक एक्टिव रहेगा तभी तक ऑटो Variable यूज़ कर पाएंगे। स्टैटिक की बात करें अगर हम तो इसकी मेमोरी भी रैम में बनती है, गार्बेज वैल्यू जीरो होता है, इसका भी स्कोप होता है विद इन ब्लॉक और life time till the termination of program, जब तक प्रोग्राम हमारा टर्मिनेट नहीं हो जाता तब तक इस Variable को हम यूज़ कर सकते हैं। अभी बात करते हैं एक्सटर्न स्टोरेज क्लास की। एक्सटर्न मतलब ग्लोबल, ठीक है। इसकी मेमोरी भी रैम में बनती है, डिफ़ॉल्ट वैल्यू है यहाँ पे ज़ीरो, स्टैटिक का भी ज़ीरो था। स्कोप क्या है? एनीवेयर, प्रोग्राम में कहीं भी आप यूज़ कर सकते हो एक्सटर्न को, जो भी एक्सटर्न मेंबर होगा उसे प्रोग्राम में कहीं भी यूज़ किया जा सकता है, ठीक है। और लाइफ टाइम क्या है? Till the termination of program, जब तक प्रोग्राम टर्मिनेट नहीं होगा तब तक ये एक्टिव रहता है। अभी बात करते हैं रजिस्टर स्टोरेज क्लास की। इसकी मेमोरी रजिस्टर में बनती है, इन तीनों का मेमोरी रैम में बनता है, इसकी रजिस्टर में बनती है। इसका मतलब इसका जो एग्जीक्यूशन होगा काफ़ी ज़्यादा फास्ट होगा, क्योंकि रजिस्टर एक छोटा सा मेमोरी होता है सीपीयू का, जो सीपीयू के बहुत करीब होता है। डिफ़ॉल्ट वैल्यू क्या है रजिस्टर का? गार्बेज। स्कोप क्या है? विद इन ब्लॉक, ब्लॉक तक ही हम इसे यूज़ कर पाएंगे। और life time still the block is active, जब तक ब्लॉक एक्टिव रहेगा तभी तक इसका लाइफ टाइम है, तभी तक हम इसे यूज़ कर पाएंगे। तो चलिए सबसे पहले हम आपको ऑटो और स्टैटिक का प्रोग्राम बना के एग्जाम्पल के थ्रू समझाते हैं, उसके बाद इन दोनों का डिफरेंस भी डिस्कस करेंगे, फिर इनकी बात करेंगे बाद में।
ऑटो स्टोरेज क्लास का Variable बनाने के लिए हमें यूज़ करना होगा Keyword ऑटो, इंट ए, इसमें वैल्यू दे देते हैं टेन। तो ये जो हमने Variable बनाया ए ना, ये एक ऑटोमेटिक Variable है। अगर हम इस तरह से भी एक Variable बनाते हैं बी इक्वल बीस, तो ये वाला भी ऑटोमेटिक Variable ही है। आप चाहे ये ऑटो Keyword लिखो या ना लिखो, ये बाय डिफ़ॉल्ट हर एक लोकल Variable के साथ चिपका हुआ रहता है, ठीक है। तो इसको हटाते हैं क्योंकि इसे हमने बहुत सारे प्रोग्राम में आपको दिखाया।
तो ये बनाया हमने ये एक ऑटोमेटिक स्टोरेज क्लास का Variable, तो ये लोकल Variable है क्योंकि ये मेन ब्लॉक के अंदर लिखा हुआ है। जो भी Variable किसी फंक्शन के अंदर लिखा होगा C Language में वो एक लोकल Variable होगा, ठीक है। अभी एक इफ ब्लॉक बनाते हैं और इस इफ ब्लॉक के अंदर भी हम एक Variable बनाते हैं, ऑटो इंट बी इक्वल बीस। तो ये भी एक लोकल Variable है, ठीक है, क्योंकि ये भी एक ब्लॉक के अंदर है। ये देखो, ये तो ब्लॉक हुआ ना इफ का, तो जो भी Variable ब्लॉक के अंदर होगा, फंक्शन के अंदर होगा या ब्लॉक के अंदर, लूप के अंदर, वो लोकल Variable कहलाएगा C Language में। तो इस इफ के अंदर घुसने के लिए हम एक कुछ भी कंडीशन दे देते हैं जो हमें इस इफ के अंदर ले आए, तो ये कंडीशन हमेशा ट्रू रहेगा, इफ के अंदर हमें लाएगा। अब दोनों लोकल Variable में अंतर क्या है आपको अभी पता चलेगा। परसेंट डी वैल्यू प्रिंट करने के लिए कॉमा, उसके बाद ए को प्रिंट करेंगे हम। इसी तरह से क्या ये प्रिंटफ फंक्शन बी को कर सकता है? प्रिंट कर सकता है, बिल्कुल कर सकता है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, बी कर देंगे। प्रोग्राम हमारा रेडी है, प्रोग्राम में कुछ भी कहीं भी कमी नहीं है। सबसे पहले इसका रिजल्ट दिखाते हैं। तो अगर रिजल्ट 10 और 20 डिस्प्ले होता है, इसका मतलब प्रोग्राम सक्सेसफुली रन हो चुका है। ये देखो 10 और 20 प्रिंट हो चुके हैं, स्लैशन नहीं लगाया था, अब लगा देते हैं, ठीक है, 10 20 प्रिंट हो गया। लेकिन अब ये वाला जो लोकल दिख रहा है ना Variable, इस ए का लाइफ टाइम स्कोप, ठीक है, इस ए का स्कोप इस पूरे मेन ब्लॉक के अंदर तक है, और ये वाला जो लोकल बी दिख रहा है इसका स्कोप सिर्फ और सिर्फ इस इफ तक ही है। प्रूफ कैसे करेंगे उसी चीज़ को? बिल्कुल कर सकते हैं प्रूफ, हर चीज़ प्रूफ करके दूंगा, आपका एक भी डाउट नहीं बचेगा। मैंने स्टार्टिंग में ही बोला था वीडियो देख लोगे, C Language गारंटी है, सिखा दूंगा। अभी देखो हम क्या कर रहे हैं, ए को भी इफ ब्लॉक के बाहर प्रिंट कर रहे और बी को भी फिर से इफ ब्लॉक के बाहर प्रिंट कर रहे हैं। यहाँ पे भी स्लैशन लगा देते हैं। तो अभी हमें ना एक बढ़िया सा एरर मिलेगा। ये देखो एरर क्या मिला है, बी अनडिक्लेयर्ड। ये जो Variable बी है ना, कंपाइलर बोल रहा है ये अनडिक्लेयर्ड Variable है, इसे तो आपने डिक्लेयर किया ही नहीं है। आप बोलोगे किया तो है, यहाँ पे किया, यहाँ पे क्या किया, डिक्लेयर ही तो किया है। तो मैंने क्या बोला था, कंपाइलर इस बी को ना इस इफ बॉडी के बाहर पहचान नहीं पा रहा। कंपाइलर बोल रहा है ये कौन है, हम नहीं जानते। तो ये जो बी है ये लोकल Variable आप सिर्फ यहीं पे यूज़ कर सकते हैं, इसका सबूत यहाँ पे मिल चुका है। अगर इसको हटा दें, अभी प्रोग्राम रन होगा, ए को हम यूज़ कर पा रहे हैं। देखो ये जो ए Variable है इसको हम इफ के बाहर भी यूज़ कर पा रहे हैं कि नहीं, तभी तो रिजल्ट यहाँ पे 10 आया है, तभी एरर आ रहा था बी का चलते। तो इसका मतलब प्रूव हो गया कि लोकल Variable अगर मेन ब्लॉक के अंदर लिखा है तो पूरे मेन फंक्शन में कहीं भी यूज़ कर सकते हैं, उसका स्कोप पूरे मेन फंक्शन तक रहेगा।
अगर इफ़ ब्लॉक के अंदर लिखे हैं तो जिस ब्लॉक में है उसी ब्लॉक तक ही उसका स्कोप रहेगा, ठीक है। तो ये होता है ऑटो स्टोरेज क्लास का लोकल Variable. अब बताते हैं स्टैटिक Variable, ठीक है। अगर इसी को मिटा के यहाँ पे लगा दे स्टैटिक और इसको भी मिटाएं और यहाँ पे लगा दे स्टैटिक, प्रोग्राम को रन करेंगे, एक परसेंट का भी फर्क नहीं पड़ेगा। ये बी को तो नहीं है पहचान पाएगा, वो बाद में डिस्कस करेंगे। देखो प्रोग्राम सक्सेसफुली रन हो गया, एक परसेंट का भी फर्क नहीं पड़ा, ठीक है। ये स्टैटिक Variable है, ये भी। तो ऐसा क्यों हुआ? ये जो स्टैटिक Variable होता है ना, ये भी जिस ब्लॉक के अंदर लिखा होता है उसी ब्लॉक तक ही हम इसे यूज़ कर सकते हैं, यानी प्रिंट करा सकते हैं, वैल्यू ले सकते हैं, इसमें ब्लॉक के बाहर नहीं कर सकते। इसीलिए तो इस इफ़ वाले स्टैटिक Variable को हम देखो यहाँ पे बाहर में प्रिंट करने का जब कोशिश किए थे तो एरर आया था। तो इफ़ और लोकल, ये जो हमारा स्टैटिक Variable है और लोकल Variable है, इन दोनों में ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है, बस दोनों का लाइफ टाइम में डिफरेंस होता है, स्कोप में कोई डिफरेंस नहीं है। इस कोड का कोई काम नहीं है तो इसे सबसे पहले हटा देते हैं। और अभी हम क्या कर रहे हैं, लोकल Variable और स्टैटिक Variable का लाइफ टाइम कैसे अलग है इसे समझाने के लिए हम एक फंक्शन बना रहे हैं वॉइड फन नाम का। फन फंक्शन का रिटर्न टाइप अभी हमने वॉइड लिया है, मतलब कोई भी वैल्यू रिटर्न नहीं होगी, ठीक है। इसके अंदर अगर हम Variable बनाते हैं इंट ए इक्वल इसमें देते हैं दस और एक बनाते हैं स्टैटिक इंट बी, इसमें वैल्यू देते हैं बीस, ठीक है। इसमें भी दे देते हैं दस, तब आपका डाउट और अच्छे से क्लियर होगा, ठीक है। दो Variable है, एक है ऑटो Variable, एक है स्टैटिक Variable. देखो यहाँ पे ऑटो लिखो या ना लिखो, मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ, वो ऑटोमेटिक Variable ही है, ठीक है। अभी यहाँ पे आते हैं, सबसे पहले हमारा काम क्या होगा, सिंपल सा काम होगा इनकी वैल्यू को प्रिंट करना। अंतर इतने अच्छे से समझाऊंगा ना कि आपका डाउट हमेशा के लिए क्लियर। एक स्पेस दे रहे बीच में ताकि वैल्यू स्पेस में प्रिंट हो। उसके बाद कॉमा, अभी यहाँ पे क्या ए को प्रिंट करेंगे, बी को प्रिंट करेंगे और स्लैश एन लगा दे रहे यहाँ पे। फंक्शन का कोडिंग रेडी है। वैल्यू प्रिंट होने के बाद दोनों की वैल्यू को क्या कर रहे हैं, बढ़ा भी दे रहे हैं, प्लस प्लस बी। मेन में आते हैं, सबसे पहले अपने प्यारे फंक्शन फन को कॉल कर रहे हैं और कर देते हैं प्रोग्राम को बिना सोचे समझे रन। तो यहाँ पे देखो सक्सेसफुली रन हुआ है। अभी जो रिजल्ट आएगा उससे कुछ खास आपको फ़र्क पड़ेगा नहीं, आपको लगेगा इसमें क्या जादू हो गया, दोनों तो सेम ही है, बिल्कुल सेम है, लेकिन अब सेम नहीं रहेगा। अभी आपको पता चल जाएगा ऑटो Variable और स्टैटिक Variable का लाइफ टाइम में अंतर क्यों है, ठीक है। अभी ध्यान से देखना, ये रहा जादू। पहली बार तो दस दस प्रिंट हुआ, उसके बाद लोकल Variable ए का वैल्यू बार बार दस ही प्रिंट हो रहा, जितनी बार फंक्शन को कॉल कर रहे, लेकिन स्टैटिक वाला का वैल्यू बढ़ते हुए जा रहा, दस, ग्यारह, बारह, फिर करेंगे तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह। इसीलिए लिखा हुआ था, मैंने लिखवाया था कि ये जो स्टैटिक Variable होता है इसका लाइफ टाइम जब तक प्रोग्राम टर्मिनेट नहीं हो जाता वहाँ तक होता है। तो प्रोग्राम तो मेन में भी चल रहा है, मेन ही तो एंडिंग पॉइंट है, टर्मिनेट इसके बाद ही हो रहा प्रोग्राम। तो ये स्टैटिक यहाँ तक यूज़ हो रहा, जब तक प्रोग्राम चलेगा तब तक स्टैटिक रहेगा, लेकिन लोकल इस ब्लॉक के एक्टिव रहने तक ही रहेगा, इस ब्लॉक के बाहर लोकल का कोई काम नहीं है। इसीलिए जितनी बार फंक्शन कॉल कर रहे इसकी नई मेमोरी बन रही और नया वैल्यू इसमें फिर से टेन आ जा रहा, बार बार इंक्रीज नहीं हो पा रहा, इंक्रीज होके ब्लॉक के बाहर जा रहे वो ख़त्म हो जा रहा। तो ये जो आउटपुट है इसे चलो हम आपको ड्राई रन करके समझाते हैं कि इसका मतलब क्या है और ये आ क्यों रहा है।
ड्राई रन करके चलिए आपको समझाते हैं कि आउटपुट ऐसा क्यों आ रहा था। तो यहाँ पे देखो सबसे पहले मेन फंक्शन से प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन स्टार्ट होगा। तो जैसे ही हम फन फंक्शन को देखो यहाँ पे पहली बार कॉल कर रहे हैं, फन फंक्शन का डेफिनेशन हमने जहाँ पे दिया है यहाँ पे हम आ जाएंगे, ठीक है। फन फंक्शन के अंदर दो Variable है, एक लोकल है और एक स्टैटिक Variable। तो दोनों Variable का जो स्कोप है वो सेम है। स्कोप मतलब कहाँ तक हम यूज़ कर सकते हैं, तो इसी ब्लॉक के अंदर ही दोनों को हम यूज़ कर सकते हैं। इस ब्लॉक के बाहर ए और बी को हम प्रिंट नहीं कर सकते, तब एरर मिलेगा। अब बात करते हैं लाइफ टाइम की। दोनों का लाइफ टाइम काफ़ी ज़्यादा अलग है। लाइफ टाइम को समझाने के लिए मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, एक सिंपल सा मेमोरी बना रहा हूँ, तब आपको समझा पाऊंगा, आपका डाउट क्लियर होगा। ये हमारा रैम मेमोरी है, ठीक है। सबसे पहले ये दो Variable है, तो लोकल Variable के लिए एक मेमोरी बनेगा मेमोरी में, और कहीं पे स्टैटिक के लिए भी बनेगा। इसमें भी वैल्यू टेन है, इसमें भी टेन, दोनों में वैल्यू क्या हो गया, टेन टेन आ गया। इसका नाम ए है, इसका बी है, ठीक है। और यहाँ पे एड्रेस कुछ भी हो सकता है, एड्रेस है ये मेमोरी ब्लॉक का। अब हम प्रिंटफ में ए और बी को प्रिंट कर रहे हैं, तो यहाँ से भी टेन प्रिंट होगा, यहाँ से भी टेन प्रिंट होगा, तो टेन और टेन क्या हुआ, प्रिंट हो गया। उसके बाद वैल्यू क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। ए का वैल्यू हो गया इलेवन, कमेंट सेक्शन में लिख रहे हैं, बी का वैल्यू भी हो गया इलेवन। तो यहाँ पे भी क्या होगा, वैल्यू अपडेट होगा इलेवन और इलेवन। अब जैसे ही इस ब्लॉक के बाहर हम जाएंगे ना, इस लोकल Variable का लाइफ टाइम खत्म हो गया, क्योंकि इसका लाइफ टाइम भी क्या है, still the block is active. तो इस फंक्शन का ब्लॉक यहाँ से शुरू हो रहा है, यहीं तक ये एक्टिव है। तो जैसे ही इस ब्लॉक के बाहर जा रहे, दोबारा फंक्शन को कॉल करने के लिए यहाँ पे दोबारा कॉल कर रहे फन को हम, तैसे ही क्या हुआ, इसकी जो मेमोरी बनी थी लोकल Variable की, ये डिस्ट्रॉय हो चुकी है। अभी जब दोबारा फंक्शन को कॉल किए तो दोबारा से लोकल Variable का एक नया मेमोरी बनेगा।
अभी आप बोलेंगे कि इस स्टैटिक वाले का नया मेमोरी क्यों नहीं बना, क्योंकि स्टैटिक का लाइफ टाइम पूरे प्रोग्राम तक है, ठीक है, मैंने आपको लिखाया था। तो प्रोग्राम यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा मेन से लेके यहाँ तक पूरा हमारा प्रोग्राम का पार्ट है। तो जब तक प्रोग्राम चलेगा तब तक स्टैटिक Variable रहेगा, ठीक है। तो अभी क्या होगा, इस लोकल का नया मेमोरी बना तो इसका वैल्यू फिर से क्या होगा, इसमें टेन आएगा, इसका नाम ए ही रहेगा। एड्रेस मान लो कुछ भी चेंज भी हो सकता है। स्टैटिक का सेम मेमोरी है। अब बात करते हैं प्रिंट करने की, ए और बी को प्रिंट करेंगे तो ए का वैल्यू यहाँ से क्या प्रिंट होगा, यहाँ से टेन प्रिंट होगा। अब बी का वैल्यू क्या प्रिंट होगा, मेमोरी में देखो इलेवन है अपडेटेड वैल्यू, यहाँ पे इलेवन प्रिंट होगा। उसके बाद वैल्यू क्या होगा, बढ़ेगा, ये हो गया टेन था, अभी इलेवन हो गया, इसका वैल्यू इलेवन था लेकिन अभी यहाँ पे बढ़ रहा है बी प्लस प्लस, तो यहाँ पे इलेवन हट के ट्वेल्व आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो चुका है ट्वेल्व। अब जैसे ही इस ब्लॉक के बाहर जा रहे फिर से क्या होगा, इसका मेमोरी डिस्ट्रॉय हो चुका है लोकल Variable का। अब जब थर्ड टाइम यहाँ पे वन फंक्शन को कॉल कर रहे हैं हम, तो फिर से क्या होगा, लोकल Variable का इस बार फिर से एक नया मेमोरी बनेगा। जितना बार फंक्शन कॉल होगा उतना बार इसका नया मेमोरी बनेगा, सेम वैल्यू इसमें आएगा, इसका नाम ए ही रहेगा। अब वैल्यू को अगर प्रिंट करते हैं तो इसका फिर से टेन प्रिंट होगा, और बी प्रिंट करते हैं तो बी का वैल्यू क्या है, ट्वेल्व है, तो यहाँ पे ट्वेल्व प्रिंट होगा। फिर वैल्यू बढ़ेगा तो टेन से हो गया इलेवन ए प्लस प्लस, और इसका वैल्यू ट्वेल्व था तो ये हो गया थर्टीन। ब्लॉक के बाहर जाते ही इसका मेमोरी फिर से क्या हो गया, ख़त्म हो गया। अभी तो फंक्शन कॉल करने के लिए है नहीं। तो यही सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। स्टैटिक Variable का लाइफ टाइम यानी कब तक वो जिंदा रह सकता है, जब तक आपका प्रोग्राम चलेगा। लेकिन लोकल Variable का लाइफ टाइम और स्कोप यहीं तक है, इसी ब्लॉक तक। इसीलिए जितनी बार फंक्शन कॉल कर रहे हैं उतनी बार इसकी नई नई मेमोरी बन रही, और इसका एक बार ही मेमोरी बनता है और उसी सेम मेमोरी को बार बार ये क्या करता है, यूज़ करता है। इसी वजह से इसका जो वैल्यू होता है वो स्टोर रहता है सेम मेमोरी में। तो दोबारा जब फंक्शन कॉल करते हैं तो वहीं से आगे इंक्रीमेंट वैल्यू हमें मिलता है। तो यही सिंपल सा डिफरेंस है ऑटो और स्टैटिक Variable में। ऑटो को आप लोकल Variable भी बोल सकते हैं, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि आपका जो भी डाउट रहा होगा ऑटो स्टोरेज क्लास और स्टैटिक स्टोरेज क्लास के बीच, ये दोनों क्लियर हो गया होगा। अगर ये डाउट क्लियर हो गया हो तो अभी हम बढ़ते हैं अपने अगले टॉपिक की ओर, external storage class. External storage class क्या होता है कि इसमें ग्लोबली सारा चीज़ होता है, एक प्रोग्राम के डेटा को दूसरे प्रोग्राम में भी हम एक्सेस कर सकते हैं, और रजिस्टर को भी हम इसी के साथ डिस्कस कर लेंगे। एक्सटर्न स्टोरेज क्लास का प्रोग्राम बनाने के लिए क्या करना होगा, हमें Variable बनाने होंगे। तो यहाँ पे एक्सटर्न मतलब ग्लोबल होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो भी Variable बनेगा वो ग्लोबल Variable होगा। तो ग्लोबल Variable ऐसा Variable होता है जो किसी भी फंक्शन के बाहर होता है, ठीक है। फंक्शन के अंदर कभी भी ग्लोबल Variable नहीं होता है, याद रख लो। तो यहाँ पे अगर मैं एक Variable बनाता हूँ इंट ए, इसमें वैल्यू दे देता हूँ टेन।
तो ये हमारा हो गया ग्लोबल Variable, ठीक है, क्योंकि ये सभी फंक्शन के बाहर है। सभी फंक्शन के बाहर मतलब अगर हम यहाँ पे एक फन नाम का फंक्शन बना दें, मेन फंक्शन है अपना, तो इस ग्लोबल Variable को हम प्रोग्राम में कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने इसके स्कोप में ही लिखाया है। स्कोप का मतलब कहाँ तक यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर मान लो यहाँ पे हम प्रिंटफ फंक्शन लिखें इसके अंदर और क्या करें, ए को धड़ाधड़ प्रिंट कर दे, बिना सोचे समझे यहाँ पे ए को हम प्रिंट कर दिए। अब यही काम हम मेन फंक्शन के अंदर भी कर सकते हैं। मेन के अंदर हम आए, यहाँ पे भी प्रिंट कर दिए। वैल्यू प्रिंट करने के बाद फन फंक्शन को कॉल कर रहे हैं ताकि फन वाला वैल्यू भी प्रिंट हो जाए। उसके बाद हम अगर यहाँ पे एक इफ का ब्लॉक बनाते हैं और इस ब्लॉक के अंदर भी हम उसको एक्सेस कर सकते हैं, क्योंकि ये ग्लोबल Variable है, कहीं भी एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। रिटर्न ज़ीरो। अभी प्रोग्राम को करेंगे रन तो आपको आउटपुट सक्सेसफुली देखने मिलेगा हंड्रेड परसेंट। इफ का कंडीशन हमने दिया ही नहीं, जो कि कंपलसरी है, वन लिख देते हैं जो कि ट्रू को इंडिकेट करेगा। चलो तो यहाँ पे देखो अभी प्रोग्राम सक्सेसफुली रन हो चुका है। अभी हमारा आउटपुट थोड़ा ही टाइम में प्रिंट हो चुका है, टेन टेन टेन। तो पहला टेन ये वाला मेन का प्रिंट हुआ क्योंकि प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन यहीं से स्टार्ट होता है। फिर ये फन मेथड कॉल हुआ, फन फंक्शन कॉल होने के बाद ये वाला टेन प्रिंट हो गया। फिर क्या हुआ, इफ का टेन प्रिंट हुआ लास्ट में। तो ग्लोबल Variable का स्कोप क्या होता है, anywhere accessible in the program, और इसका लाइफ टाइम बिल्कुल स्टैटिक Variable की तरह होता है, जब तक प्रोग्राम टर्मिनेट नहीं होगा तब तक इसका लाइफ टाइम होता है। और ग्लोबल Variable का खासियत क्या होता है कि आप अपने किसी दूसरे C Program में भी इस Variable को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। एक्सटर्न स्टोरेज क्लास का यही एडवांटेज है। अब हम आपको बताते हैं रजिस्टर Variable के बारे में। अगर हम कोई Variable मान लो बनाते हैं, बनाते हैं यहाँ पे इंट ए टेन, तो ये Variable मेन फंक्शन के अंदर है। तो अभी आप बोलेंगे कि ये एक ऑटो Variable या फिर लोकल Variable है, लेकिन इसी इंट के पहले अगर हम लिख दें रजिस्टर, तो बन गया ये रजिस्टर स्टोरेज क्लास का रजिस्टर लोकल Variable, ठीक है। अभी ये रजिस्टर Variable बन चुका है। तो जब ये रजिस्टर Variable बन गया तो अभी इसकी मेमोरी रैम में बनेगी, ठीक है। तो प्रिंटफ फंक्शन से क्या कर सकते हैं, इसको हम प्रिंट कर सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं परसेंट डी कॉमा ए। लेकिन ये गारंटी नहीं है कि इसकी मेमोरी रजिस्टर में ही बनेगी, वो आपके सिस्टम के ऑपरेटिंग सिस्टम हार्डवेयर के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। प्रोग्राम को करते हैं रन, तो अभी रिजल्ट देखो टेन आ चुका है, मतलब ये रजिस्टर Variable काम कर रहा, लेकिन इसका जो एग्जीक्यूशन होता है वो नॉर्मल Variable के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा फास्ट होता है। अभी प्रोग्राम इतना छोटा है तो हमें पता नहीं चल रहा, लेकिन बड़े-बड़े प्रोग्राम में जहाँ पे Variable को ज़्यादा जल्दी एक्सेस करने की बात होती है उसे रजिस्टर जनरली बनाया जाता है, ठीक है। तो ये रजिस्टर Variable जो है इसका जो स्कोप है वो इसी ब्लॉक तक ही है। लाइफ टाइम जब तक ये ब्लॉक एक्टिव रहेगा तभी तक इसका लाइफ टाइम है, बस। तो ये सिंपल सा स्टोरेज क्लास का कॉन्सेप्ट था। उम्मीद करते हैं आपको हम समझाने में पूरी तरह से सक्सेसफुल हुए हैं।
अब हम आपको स्ट्रक्चर चैप्टर के बारे में बताएंगे कि C Language में स्ट्रक्चर क्या होता है, इस चैप्टर का कॉन्सेप्ट क्या है, साथ ही साथ यूनियन क्या होता है इसे भी हम बताएंगे। तो इन दोनों में कुछ बेसिक डिफरेंस है, सबसे पहले डिफरेंस जान लेते हैं, उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे। मान लो स्ट्रक्चर में हम तीन Variable बनाते हैं, इंट ए, उसके बाद हमने क्या बनाया कैर बी, फिर हमने बनाया लास्ट में फ्लोट सी। अगर हम इन तीन डेटा मेंबर्स को बनाते हैं स्ट्रक्चर में, ठीक है, तो इन तीनों का टोटल कितना मेमोरी ऑक्यूपाई होगा रैम में, सेवन बाइट्स। सेवन बाइट्स का मेमोरी बनेगा क्योंकि दो बाइट, एक बाइट, तीन बाइट और चार बाइट, सात बाइट्स। तो मान लो ये हमारा रैम में मेमोरी बना, तो इंट के लिए दो बाइट बनेगा, कैर के लिए एक बाइट बनेगा और फ्लोट के लिए चार बाइट मेमोरी बनेगा, ठीक है। और मान लो स्ट्रक्चर का नाम हमने क्या रखा है, हमने रखा है स्टू। तो इस स्टू स्ट्रक्चर के लिए सात बाइट का मेमोरी बना और तीनों मेंबर के लिए अलग-अलग मेमोरी बना, तो तीनों एक साथ अपने काम को कर सकते हैं, ठीक है। अब यूनियन की अगर बात करें, यूनियन में भी अगर हम लिखें int a char b float c, तो इसमें टोटल कितना बाइट्स का मेमोरी बनेगा, इसमें टोटल फोर बाइट्स का ही मेमोरी बनेगा। अभी आप बोलेंगे ऐसा क्यों, इसमें भी तो इंट और कैर है दो ठो। तो यूनियन में क्या होता है, जो सबसे बड़ा मेंबर होता है तीनों में सबसे बड़ा कौन है, फ्लोट है, तो फ्लोट सबसे बड़ा है, इसीलिए चार बाइट्स का मेमोरी टोटल बनेगा इसी फ्लोट के लिए रैम में। मान लो इस यूनियन का नाम हमने क्या रखा है, एम्प्लॉय, ठीक है। तो यहाँ पे टोटल चार बाइट्स का मेमोरी बना है और इसी चार बाइट मेमोरी को सबसे पहले ये यूज़ करेगा फ्लोट, उसके बाद इसके यूज़ करने के बाद इंट करेगा, फिर जाके कैर करेगा। एक एक करके सेम मेमोरी को ये आपस में शेयर करेंगे और एक एक करके यूज़ करेंगे, इसीलिए इसमें टाइम लगता है कोड को एग्जीक्यूट करने में। इसमें डिपेंडेंसी होता है क्योंकि एक ही मेमोरी ऑक्यूपाई होता है। अगर आपसे कोई पूछे स्ट्रक्चर का टोटल साइज क्या होता है, तो आप सिंपली कहेंगे sum of its all member equal to size of structure. और यूनियन का कोई साइज बोलेगा तो आपको क्या बोलना है, सम नहीं बोलना है, ये वाली चीज़ गलत हो जाएगी। आपको बोलना है biggest member size equal to union size. तो ये बेसिक डिफरेंस होता है इन दोनों में। अगर स्ट्रक्चर और यूनियन में हम कोई भी Variable बनाते हैं तो उसे हम मेंबर कहते हैं, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले स्ट्रक्चर क्या होता है, What is structure, ये जान लेते हैं।
Structure is a user defined name. Structure एक यूज़र डिफाइंड नेम होता है। जैसे हमने आपको एग्जांपल में दिखाया था, हमने स्ट्रक्चर का नेम क्या लिया था, स्टू लिया था, ठीक है। Which are use to store a group of different types of values. Structure क्या करता है, अलग-अलग तरह की वैल्यू को स्टोर करता है, ठीक है। जिस तरह से एरे में हम सेम तरह की वैल्यू को सिंगल Variable में स्टोर करा सकते हैं, उसी तरह से अगर हमारे पास अलग-अलग तरह का वैल्यू है और उसे एक सेम Variable से हमें रिप्रेजेंट करना है, तब हम स्ट्रक्चर यूज़ करेंगे। जैसे किसी भी स्टूडेंट का रिकॉर्ड, उसका name, roll number, address, mobile number, तो ये सभी अलग-अलग डेटा हो गए। तो इन रिकॉर्ड को रिप्रेजेंट करने के लिए हम स्ट्रक्चर यूज़ करते हैं, ठीक है। और मान लो एक तरह का डेटा है स्टूडेंट का मार्क्स, तब हम एरे में जा सकते हैं। मैंने आपको एग्जाम्पल के थ्रू एरे बताया भी है। तो स्ट्रक्चर का प्रोग्राम बनाने से पहले आपको याद क्या रखना है, struct keyword is use to declare structure. Structure को बनाने के लिए स्ट्रक्ट Keyword की ज़रूरत पड़ती है, बिना इस Keyword के आप स्ट्रक्चर को डिक्लेयर नहीं कर पाएंगे, ठीक है। Structure allocates different memory for each member. Structure में जितने भी मेंबर होंगे सभी के लिए अलग-अलग मेमोरी बनेगी। जैसे मैंने आपको बताया था ना, int a, char b, float c, तो इन तीनों के लिए अलग-अलग मेमोरी ऑक्यूपाई होती है स्ट्रक्चर में। थर्ड पॉइंट, थर्ड पॉइंट क्या है, the size of structure depends on the member of structure. Structure के अंदर कितने मेंबर हम बनाए हैं उसी मेंबर के ऊपर डिपेंड करता है स्ट्रक्चर का टोटल साइज, ठीक है। सिंटैक्स देखो स्ट्रक्चर को डिक्लेयर करने का, बनाने का, स्ट्रक्ट Keyword, उसके बाद स्ट्रक्चर का नेम आप कुछ भी यहाँ पे ले सकते हैं, मैंने एग्जांपल में लिया था स्टू। उसके बाद यहाँ पे डेटा मेंबर होगा, data types variable name, data types variable name. अब जितने भी मेंबर लेना चाहें ले सकते हैं, वो अलग-अलग तरह का टाइप होगा। तो अलग-अलग तरह के जितने भी यहाँ पे मेंबर होंगे उन सभी को रिप्रेजेंट करने के लिए यहाँ पे एक सिंगल नेम होगा स्टू, यानी स्ट्रक्चर नेम। तो चलिए इसी बेसिक सिंटैक्स का यूज़ करके हम सिंपल सा स्ट्रक्चर प्रोग्राम बना के आपको दिखाते हैं।
स्ट्रक्चर का प्रोग्राम इंप्लीमेंट करने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना होगा, स्ट्रक्ट Keyword यूज़ करना होगा स्ट्रक्चर को बनाने के लिए, ठीक है। उसके बाद स्ट्रक्चर का एक नेम लेना होगा, तो हम स्टू ले लेते हैं अपने स्ट्रक्चर का नेम। स्टू हमने इसलिए लिया है क्योंकि हम स्टूडेंट के अलग-अलग तरह के रिकॉर्ड को यहाँ पे इनपुट करेंगे और उसे प्रिंट करेंगे स्ट्रक्चर यूज़ करके। तो सबसे पहला स्टूडेंट रिकॉर्ड हम ले लेते हैं, स्टूडेंट का रोल नंबर। सेकंड होगा स्टूडेंट का नेम, तो इसका साइज 20 दे देते हैं, मतलब 20 कैरेक्टर्स लॉन्ग नेम हम इनपुट कर सकते हैं। उसके बाद स्टूडेंट कितना मार्क्स ला रहा परसेंटेज के लिए यहाँ पे डबल टाइप का Datatype ले रहे हैं, आप फ्लोट भी ले सकते हो, ठीक है। मार्क्स नाम का Variable बना दे रहे हैं।
डबल का रेंज थोड़ा सा ज़्यादा होता है फ्लोट से, बाकी कोई डिफरेंस नहीं है। अभी मेन फंक्शन में चलते हैं। अब हमें मेन फंक्शन को ये बताना होगा कि हम स्ट्रक्चर के मेंबर को एक्सेस करना चाहते हैं तो किस स्ट्रक्चर के, तो हमें लिखना होगा स्ट्रक्ट स्टू स्ट्रक्चर के मेंबर को रोल नेम मार्क्स को हम एक्सेस करना चाहते हैं। तो स्टू स्ट्रक्चर का भी हमें एक Variable बनाना होगा, तो मैं यहाँ पे एस नाम का Variable बना रहा हूँ। इसी एस Variable के थ्रू हम क्या कर सकते हैं, रोल नेम मार्क्स को इनपुट कर सकते हैं यहाँ मेन फंक्शन के अंदर, ठीक है। तो अभी क्या करेंगे, स्कैनएफ फंक्शन से इनपुट होगा, उससे पहले हम प्रिंटफ फंक्शन में एक मैसेज दे देते हैं। मैसेज क्या होगा, एंटर स्टूडेंट रिकॉर्ड, ठीक है। ये हमारा मैसेज होगा जो आउटपुट स्क्रीन में हमें दिखेगा जब प्रोग्राम को हम रन करेंगे। अब स्कैनएफ फंक्शन से एक एक करके आउटपुट को इनपुट लेना स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले रोल नंबर है, परसेंट डी फॉर्मेट स्पेसिफायर, उसके बाद नेम है, नेम स्ट्रिंग के फॉर्म में हम लेंगे, डबल कोट्स में होगा तो परसेंट एस। उसके बाद डबल टाइप का Datatype का होता है percent L F format specifier. L F मतलब लॉन्ग फ्लोट, फ्लोट का रेंज थोड़ा सा बढ़ जाता है, डबल में ज़्यादा मिलता है, ठीक है। अभी क्या करना है, वैल्यू इनपुट करनी है तो लिखेंगे यहाँ पे हम एम परसेंट एस डॉट रोल। उसके बाद हमें क्या लिखना है, कॉमा, फिर से हम लिखेंगे एम परसेंट एस डॉट नेम। उसके बाद सेम इसी तरह से हमें एक और Variable में वैल्यू डालनी है तो एम परसेंट एस डॉट मार्क्स। हमने तीनों Variable में वैल्यू इनपुट कर लिया। अब हम क्या करेंगे, इन वैल्यू को प्रिंट करेंगे जो हम इनपुट किए हैं। तो प्रिंटफ फंक्शन की मदद से हम इस काम को बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। सबसे पहले इस फंक्शन का नाम चेंज कर देते हैं प्रिंटफ, ठीक है। यहाँ से एम परसेंट हटा देते हैं हम, और वैल्यू हमें स्पेस में प्रिंट में चाहिए तो यहाँ पे हम स्पेस दे देते हैं हर एक फॉर्मेट स्पेसिफायर के बीच में, ठीक है। यहाँ स्ट्रक्चर की जब हम बॉडी बनाए थे, जब स्ट्रक्चर डिक्लेयर कर रहे थे, तो देखो यहाँ पे सेमी कॉलन हमने नहीं दिया था। सेमी कॉलन देना कंपलसरी है, नहीं तो हमें एक एरर मिल जाएगा सेमी कॉलन के लिए। प्रोग्राम हमारा बिल्कुल रेडी है। अब इस प्रोग्राम को हम एफ इलेवन प्रेस करके रन करने जा रहे हैं। तो देखो ये सक्सेसफुली रन हुआ है। तो हमें अभी क्या बोलेगा, एंटर स्टूडेंट रिकॉर्ड। तो सबसे पहले स्टूडेंट रिकॉर्ड में रोल नंबर टेन इनपुट कर देते हैं। स्टूडेंट का नेम ले लेते हैं हम अखिलेश। उसके बाद उसका मार्क्स ले लेते हैं, कुछ भी मार्क्स 78.98% उसने लाया। हमने एंटर करा तो देखो हम यहाँ पे अपने रिकॉर्ड को एक्सेस कर पा रहे हैं जो हमने इनपुट किया। तो आप देखो स्ट्रक्चर का यूज़ यही होता है कि अलग-अलग तरह की वैल्यू को एक सिंगल Variable के थ्रू आप कैसे एक्सेस कर सकते हैं। तो एक से ज़्यादा वैल्यू है मतलब ग्रुप में अलग-अलग तरह का वैल्यू है, ठीक है। Group of collection of different types of Datatype value, int, char, double, ठीक है। तो यही स्ट्रक्चर का यूज़ होता है। अगर आपको एक तरह का वैल्यू चाहिए एक सिंगल Variable में तो मैंने आपको एरे पढ़ाया। अलग-अलग तरह का वैल्यू चाहिए एक सिंगल Variable से आप एक्सेस करना चाहते हैं तब आप स्ट्रक्चर यूज़ करेंगे।
अब बात करते हैं व्हाट इज़ यूनियन. यूनियन क्या होता है, ध्यान से सुनना।
Union is a user defined name. Union भी एक यूज़र डिफाइंड नेम होता है, जैसे हमने एग्जांपल में यूनियन का नेम ई एम पी लिया था, which is use to store a group of different types of values. अगर आपके पास अलग-अलग तरह की वैल्यू है, बहुत सारी वैल्यू है, तो उनका एक ग्रुप बनाइए और उस ग्रुप का एक नेम दे दीजिए। जैसे यहाँ पे हमने ई एम पी दिया है, यही एक ई एम पी नेम होगा जो यूज़र डिफाइंड नेम होगा, यूनियन का नेम होगा। अलग-अलग तरह की वैल्यू को ये रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है। इस नेम के थ्रू हम सारे अलग-अलग तरह की वैल्यू को एक्सेस कर सकते हैं। तो डेफिनेशन दोनों का सेम है, स्ट्रक्चर यूनियन का अंतर क्या है यहाँ पे देखो। Union keyword is use to declare union. Union keyword हमें यूज़ करना होगा यूनियन को डिक्लेयर करने के लिए, सिंटैक्स में दिखाऊंगा मैं। Second, union allocate same memory for each member. Union क्या करता है, एक मेमोरी ही बनाता है, सेम मेमोरी को सारे मेंबर क्या करते हैं, एलोकेट करते हैं। और वो मेमोरी किस मेंबर के लिए बनेगी, जो मेंबर यूनियन में सबसे बड़ा होगा। Third point, the size of union depends on the biggest member of union. Union का साइज कितना होगा, जो यूनियन का बिगेस्ट मेंबर होगा, जो सबसे बड़ा मेंबर होगा वही यूनियन का टोटल साइज होगा। इसीलिए स्ट्रक्चर और यूनियन में क्या डिफरेंस था मैंने स्टार्टिंग में बता दिया ताकि आपका डाउट क्लियर रहे। सिंटैक्स देखो यहाँ पे, इसी सिंटैक्स का यूज़ करके प्रोग्राम बनेगा। यूनियन कीवर्ड, सबसे पहले यूनियन को डिक्लेयर करने के लिए यूनियन नेम कुछ भी ले लो, यहाँ पे हम एम्प्लॉय ले लेते हैं। एम्प्लॉय का डिटेल मान लो हमें रखना है, अलग-अलग तरह का डिटेल हो सकता है, उसका नेम, एड्रेस, मोबाइल नंबर, तो यूनियन बना रहे हैं उसके लिए, ठीक है। यूनियन का ये हो गया body, open curly bracket, close curly bracket. Union और स्ट्रक्चर का जो बॉडी एंड होता है वो सेमी कॉलन से होता है, ठीक है। और यहाँ पे यूनियन के मेंबर रहेंगे इंट, कैर, फ्लोट, जो भी अलग-अलग तरह का मेंबर आप लेना चाहें। तो चलो यूनियन का भी सिंपल सा प्रोग्राम आपके साथ शेयर करते हैं।
ये हमारा प्रीवियस प्रोग्राम है स्ट्रक्चर का, जो हमने आपको स्ट्रक्चर में एग्जांपल शो करके दिखाया। तो जब ये स्ट्रक्चर का प्रोग्राम था तो इसमें क्या हुआ था, इंट के लिए अलग मेमोरी बना, कैर के लिए अलग बना, डबल के लिए अलग मेमोरी बना था, तीनों के लिए अलग मेमोरी बना, तो कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ। लेकिन यूनियन का प्रोग्राम बनाने के लिए अगर इस स्ट्रक्ट कीवर्ड की जगह हम यूनियन कीवर्ड लगा दें तो ये यूनियन का प्रोग्राम बन चुका है। तो अभी ये यूनियन का प्रोग्राम बन गया, तो यहाँ पे अंतर क्या आ गया कि जो इन तीनों में सबसे बड़ा मेंबर है उसी का मेमोरी बनेगा। तो इन तीनों में सबसे बड़ा मेंबर है ये वाला, इसके लिए 20 बाइट्स का मेमोरी बनेगा और इसी 20 बाइट्स की मेमोरी को ये तीनों आपस में शेयर करेंगे, एक मेमोरी को तीनों एक्सेस करेंगे। तो अगर इस प्रोग्राम को अभी हम कर देते हैं रन, तो सक्सेसफुली तो रन हो चुका है, लेकिन आउटपुट ध्यान से देखना, enter student record, roll number input करते हैं, स्टूडेंट का नेम ले लेते हैं, उसके बाद एक मार्क्स ले लेते हैं उसका।
तो आप यहाँ पे आउटपुट ध्यान से देखो, आपको समझ में नहीं आएगा, ये किसी को समझ में नहीं आएगा। अगर वो देखेगा बोलेगा क्या गलती करा मैंने, गलती आपने कुछ नहीं करा, ये यूनियन का प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम क्या है कि अगर आप एक बार में सभी मेंबर में वैल्यू इनपुट करते हैं, जैसे यहाँ पे हमने तीनों में पहले वैल्यू इनपुट कर दिया, तो ये तीनों सेम टाइम में एक सिंगल मेमोरी को यूज करने पहुंच गए, 20 बाइट्स की मेमोरी जो इसके लिए बनी थी। तो सबसे लास्ट में जिसका वैल्यू हमने इनपुट करा था ना, सिर्फ उसी को मेमोरी में सही से जगह मिला और उसी का रिजल्ट आ रहा। ये दोनों करप्टेड डेटा शो हो रहा हमें, ये गलत डेटा है। तो अभी यूनियन का ये प्रॉब्लम है, तो इसका सॉल्यूशन क्या है? सिंपल सा सॉल्यूशन है, आप एक एक करके इनपुट लो और एक एक करके आउटपुट भी प्रिंट कर दो। जैसे हमने रोल नंबर इनपुट लिया, तो अभी यहाँ से क्या करेंगे, इन दोनों को हटा देंगे और इसे भी यहाँ से हटा देंगे, ठीक है। एक एक करके वैल्यू हमें इनपुट लेनी है। जैसे रोल नंबर इनपुट हो चुका है, अब क्या करेंगे, रोल नंबर को हम इनपुट करने के जस्ट बाद प्रिंट कर देंगे। तो प्रिंट करने के लिए प्रिंटफ फंक्शन और यहाँ से एम्परसेंट को हम हटा देंगे, ठीक है। तो जिस तरह से हमने रोल नंबर का काम किया उसी तरह से हम बाकी मेंबर का काम भी कर सकते हैं। वो कैसे करेंगे, यहाँ पे हम लिखेंगे enter student name, name input होगा, नेम का परसेंट एस होगा और यहाँ पे एस डॉट नेम। उसके बाद यहाँ पे क्या करना है, प्रिंट करना है, तो फिर से परसेंट एस और नेम। अभी क्या करना है, सबसे लास्ट में हम इनपुट करेंगे स्टूडेंट का मार्क्स, ठीक है। तो मार्क्स के लिए क्या होगा, मार्क्स Variable में वैल्यू इनपुट होगा, percent L F format specifier होगा और प्रिंटिंग में भी सेम वही यूज करेंगे, तभी रिजल्ट आएगा, नहीं तो रिजल्ट आने से रहा। तो देखो हमने तीनों में एक एक करके वैल्यू अभी इनपुट लिया है, तो अभी इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। आप देख पाओगे प्रोग्राम हमारा सक्सेसफुली रन करेगा, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। करते हैं हम इसे रन। अभी हमारा प्रोग्राम रन हो रहा है। Enter student roll number input कर देते हैं 9। उसके बाद एंटर स्टूडेंट नेम, तो देखो 9 इनपुट करा, 9 प्रिंट हो गया। अब नेम इनपुट करने जा रहे हैं, नेम क्या इनपुट कर दें, अंकुश। उसके बाद एंटर स्टूडेंट मार्क्स, तो नेम इनपुट करने के बाद यहाँ पे देखो नेम प्रिंट भी हो चुका है, ठीक है। अभी मार्क्स क्या इनपुट कर दें, कुछ भी कर देते हैं, तो देखो मार्क्स भी आ चुका है। तो इस तरह से आप यूनियन में करप्टेड डेटा से बच सकते हैं। यूनियन में एक मेंबर को एक बार में इनपुट करो और इनपुट करने के बाद ये पूरा ध्यान रखो कि उसकी वैल्यू को आप प्रिंट भी कर दो साथ ही में।
अभी हम आपको प्रोग्राम के ज़रिए ये बताएंगे कि यूनियन कॉन्सेप्ट के होते हुए स्ट्रक्चर कॉन्सेप्ट को क्यों लाया गया।
स्ट्रक्चर को लाने का पर्पस क्या था, ठीक है। तो पहले के टाइम पे याद करो हमारे पास बहुत कम मेमोरी हुआ करता था, 10 एम बी पंद्रह एम बी का ही टोटल मेमोरी हुआ करता था। तो जब कम मेमोरी हुआ करता था तो हमें उसी मेमोरी में अपने सारे काम को करना होता था, तब हम यूनियन यूज़ करते थे। तो यूनियन में एक ही मेंबर के लिए मेमोरी बनती थी और उसी को सभी शेयर करते थे। तो अभी इन तीनों में सबसे बड़ा कौन है? इन तीनों में सबसे बड़ा है डबल, ठीक है। तो इसी डबल के लिए ही मेमोरी बनेगा और एट बाइट्स का, क्योंकि डबल का साइज एट बाइट्स होता है, और उसी एट बाइट्स मेमोरी को ये तीनों शेयर करेंगे। तो अगर आपको पता करना हो यूनियन का मेमोरी कितना बना है इस प्रोग्राम में, तो आप पता कर सकते हैं। परसेंट डी लिखो, उसके बाद कॉमा दे के साइज ऑफ लिखो। साइज ऑफ एक ऑपरेटर होता है C Language में, ये क्या करता है, किसी का भी हमें साइज बताता है। तो हमें यूनियन एस टू का साइज चाहिए, तो क्या करते हैं मेन फंक्शन को यहाँ पे उसे बताना होगा कि हम यूनियन एस टू का साइज पता करना चाहते हैं, ठीक है। Variable यू ले लेते हैं क्योंकि अभी यूनियन है, तो यहाँ पे यू कर देंगे तो हमें यूनियन का साइज पता चल जाएगा। करते हैं प्रोग्राम को रन, तो आप आउटपुट देखो यहाँ पे एट प्रिंट हुआ है, इसका मतलब एक मेमोरी ही बना है इसके लिए, और एक एक करके तीनों अलग-अलग टाइम में आके उसी एट बाइट्स की मेमोरी को एक्सेस करेंगे ये यूनियन के मेंबर। तो पुराने ज़माने में जब बहुत कम मेमोरी हुआ करती थी तब हम यूनियन में काम करते थे, लेकिन आज के टाइम पे देखो हमारे पास बहुत ज़्यादा मेमोरी कैपेसिटी है, बहुत ज़्यादा साइज है, टेराबाइट में साइज है। तो जब साइज बहुत ज़्यादा है तो हम यूनियन के प्रॉब्लम से बचने के लिए स्ट्रक्चर में आ गए। तो इसमें क्या होता है कि इसमें साइज हम हर मेंबर के लिए अलग-अलग ले सकते हैं, हर के लिए अलग-अलग मेमोरी बनेगा, तीनों के लिए अलग-अलग। चार बाइट एक बाइट हो गया पाँच बाइट और आठ तेरह बाइट्स, टोटल थर्टीन बाइट्स का यहाँ पे अभी मेमोरी बनेगा। तो यहाँ पे सिक्सटीन बाइट्स का मेमोरी बना है, एट फोर ट्वेल्व और वन, थर्टीन होना चाहिए। एक सेकेंड, कैर का वन ही होता है, Dev C plus plus में हम चेक कर लेते हैं। हम क्या करेंगे, एस डॉट नेम से चेक कर लेते हैं। अभी करते हैं इसको रन, तो जी हाँ देखो कैर का वन बाइट साइज ही होता है। तो वन बाइट इसका, फोर बाइट इसका, फाइव बाइट और एट बाइट इसका, टोटल थर्टीन बाइट्स यहाँ पे स्ट्रक्चर इस टू के लिए मेमोरी बनेगा, ठीक है। तो जब मेमोरी आज हमारे टाइम पे बहुत ज़्यादा है तो हम स्ट्रक्चर कॉन्सेप्ट पे आ गए हैं, यूनियन पे अब हम नहीं जाते हैं।
स्ट्रक्चर और यूनियन चैप्टर ख़त्म होने के बाद अब हमारा अगला चैप्टर है मैक्रो। मैक्रो क्या होता है, इसका कॉन्सेप्ट क्या है, कितने टाइप्स का होता है, हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद हम आपको लास्ट चैप्टर में पढ़ाएंगे फाइल हैंडलिंग क्या होता है, ऐसा क्या पर्पस होता है कि फाइल को हैंडल करना पड़ता है और फाइल में ही हम क्यों जाते हैं अपने डेटा को लेके। तो चलिए सबसे पहले मैक्रो देख लेते हैं। What is macro, macro क्या होता है, फुल एक्सप्लेनेशन, ठीक है। Macro is a name which replace value expression in place of variable and function.
मैक्रो एक नेम होता है, ये नेम कुछ भी हो सकता है, आप देते दे सकते हैं, ठीक है, यूज़र डिफाइंड नेम होता है। ये क्या करता है, वैल्यू एक्सप्रेशन जो भी हम पास करते हैं उसको रिप्लेस कर देता है Variable या फिर फंक्शन के साथ, ठीक है। तो यही मैक्रो का काम होता है। तो हो सकता है अभी आपको समझ में ना आता हो, एग्जाम्पल में समझ में आ जाएगा। दो टाइप का होता है, सिंपल मैक्रो, फंक्शन मैक्रो। तो सिंपल मैक्रो क्या होता है, इसका सिंटैक्स देख लो। सिंटैक्स देखने के लिए hash define pre processor command, उसके बाद मैक्रो नेम और यहाँ पे आपको वैल्यू देनी है, सेमी कोलन नहीं लगाना है, ठीक है, यही सिंटैक्स होता है। तो ये जो हैश से स्टार्ट होते हैं कुछ भी स्टेटमेंट C Language में, इसको बोलते हैं प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव हैश होता है। इसमें ये स्टेटमेंट लगा दे तो प्री प्रोसेसर कमांड बन गया। तो जितने भी प्री प्रोसेसर कमांड होते हैं वो कंपाइलेशन से पहले ही चल जाते हैं। इसका मतलब जब हम प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करने जाएंगे तो ये वाला जो वैल्यू है ये इस मैक्रो नेम के साथ रिप्लेस हो जाएगा। उसके बाद जहाँ जहाँ हम ये वाला नेम यूज़ करेंगे वहाँ वहाँ ये वाली वैल्यू हमें प्रिंट में मिलेगी। एग्जाम्पल में हम आपको दिखाएंगे भी ये कैसे होता है। अभी बात करते हैं फंक्शन मैक्रो का सिंटैक्स। हैश डिफाइन सेम लिखना है, मैक्रो नेम पैरेंथेसिस, और यहाँ पे आपका एक्सप्रेशन होगा जो भी लॉजिक आप लिखना चाहें फंक्शन के लिए। तो इससे क्या होगा कि जहाँ जहाँ आप फंक्शन नेम यूज़ करेंगे वहाँ वहाँ ये जो एक्सप्रेशन आप यहाँ पे देंगे वो एक्सप्रेशन एग्जीक्यूट करेगा। तो चलिए एग्जाम्पल के थ्रू दोनों सिंटैक्स को हम देख लेते हैं।
बड़ा ही सिंपल काम है सिंपल मैक्रो का प्रोग्राम बनाना। प्रोग्राम में मान लो हमारे पास क्या है, एक यूज़र है, उसका नेम हम 20 कैरेक्टर का नेम होगा मान लो, उसका नेम हम दे देते हैं अंकित, ठीक है। ये एक यूज़र है जिसका नेम अंकित है। इसी तरह से क्या है, पाँच छः यूज़र है हमारे पास, ठीक है, और सभी का नेम अलग-अलग है। नेम बदल देते हैं हम कि हम मैक्रो क्यों यूज़ करते हैं, मैं आपको वो समझाना चाह रहा हूँ, ठीक है। और यहाँ पे लास्ट में नाम रोहित। तो ये पांच यूज़र है। अब इन पांचों यूज़र को मान लो मुझे हंड्रेड रुपीज़ देना है, सभी को देना है, तो मुझे क्या करना होगा, जब सभी को एक अमाउंट ही देना है, सेम अमाउंट देना है, तो मैं क्या करूँगा, एक मैक्रो डिफाइन कर दूंगा। तो यहाँ पे हैश डिफाइन की मदद से हम मैक्रो डिफाइन कर सकते हैं। उसका नेम हम दे देते हैं, मैक्रो का नेम हम मनी ले लेते हैं, और इसका वैल्यू 100, क्योंकि मुझे 100 सभी को देने हैं। तो अभी क्या होगा, अब हम इन सभी को मनी दे सकते हैं। वो कैसे, परसेंट एस गोट परसेंट डी, उसके बाद क्या, रुपीस।
अभी क्या करना, कॉमा देना है, किसको मनी मिलेगा, सबसे पहले मनी मिलेगा, इनका नाम भी बदल देते हैं, टू थ्री फोर और फाइव। तो मनी मिल रहा है हमारा नेम को, सबसे पहले इसको मनी मिला, ठीक है। तो कितना मिलेगा, M O N E Y money. अभी इसी तरह से सभी को मुझे देना है, तो हम क्या करेंगे, जितने मेंबर्स को देना है उतने के लिए अलग-अलग प्रिंटफ यूज़ कर लेते हैं। इसका परसेंटेज हट गया। अभी यहाँ पे किसको मनी देना है, हमें नेम टू को देना है, नेम थ्री को देना है, नेम फोर को देना है और नेम फाइव को देना है। मनी सेम अमाउंट देना है। तो इसी पर्पस के केस में हम क्या यूज़ करते हैं, हम यूज़ करते हैं मैक्रो। आपको उम्मीद करते समझ में आ गया होगा कि क्यों मैक्रो का यूज़ किया जाता है। ये पांच अलग-अलग बंदे हैं, ये पांच हंड्रेड रुपीज़ चाहते हैं। तो अगर हमें सेम वैल्यू सभी को देना है और बार-बार प्रोग्राम में किसी वैल्यू को हम यूज़ करना चाहते हैं, तो हम क्या करेंगे, उस वैल्यू का एक मैक्रो बना देंगे। तो जब हम प्रोग्राम को रन करने जाएंगे तो ये हंड्रेड मनी के साथ रिप्लेस हो जाएगा। तो यहाँ मनी के जगह पे हंड्रेड दिखेगा हमें। चलो प्रोग्राम को करते हैं हम रन। तो यहाँ पे देखो आउटपुट अभी आ जाएगा, थोड़ा ही टाइम में वेट करते हैं। सक्सेसफुली प्रोग्राम हमारा रन हुआ है, ठीक है। Ankit got hundred rupees, Akhilesh got hundred rupees, पता नहीं चल रहा। तो क्या करते हैं, स्केप सीक्वेंस स्लैश एन मैंने जानबूझ के नहीं लगाया ताकि मैं आपको याद दिला सकूं कि न्यू लाइन के लिए स्लैश एन यूज़ करना है। अगर नहीं यूज़ करोगे तो आउटपुट क्या आएगा आपको समझ में नहीं आएगा। अभी देखो सभी को हंड्रेड हंड्रेड रुपीज़ मिल चुके हैं जैसा मैं चाहता था। तो इसी पर्पस के केस में, इसी केस में हम क्या यूज़ करेंगे, मैक्रो यूज़ करेंगे। तो ये जो एग्जांपल मैंने आपको बताया ये सिंपल मैक्रो का सिंपल सा एग्जांपल था। आप इसी मैक्रो का यूज़ करके एरिया ऑफ सर्कल का प्रोग्राम बनाइएगा, ठीक है। अब अगर सेम प्रोग्राम को हम बोले कि फंक्शन मैक्रो में कैसे बनाओगे आप, उससे पहले रिक्वायरमेंट सुन लो कि मान लो दिवाली फेस्टिवल आ गया, ये पांचों एम्प्लॉय टेन परसेंट बोनस पाने वाले हैं मेरी तरफ से। तब हम क्या करेंगे, फाइव परसेंट इंक्रीमेंट करेंगे। तो यहाँ पे मान लो हम एक फंक्शन बना देते हैं, पैरेंथेसिस हमने लगा दिया। अभी क्या करेंगे, यहाँ पे जो हंड्रेड है इसमें हम क्या करेंगे, टेन परसेंट इन्हें बोनस चाहिए तो टेन ऐड कर देंगे। तो अभी क्या होगा कि ये फंक्शन हम जहाँ जहाँ यूज़ करेंगे हमारा वन हंड्रेड टेन वैल्यू रिप्लेस हो जाएगा, ठीक है।
इस तरह से। अभी हमें फंक्शन यूज़ करना है सभी के साथ, क्योंकि अभी मनी नाम का जो फंक्शन है उसमें बोनस रखा हुआ है, ठीक है, ten percent bonus plus hundred rupees salary. तो अभी सभी को क्या होगा, फंक्शन यूज़ करना होगा, तभी इस बोनस को भी वो ले पाएंगे। तो सेम प्रोग्राम को अगर रन कर दे तो अभी सभी को कितना पैसा मिलेगा, एक सौ दस रुपया। हंड्रेड रुपीज़ उनका सैलरी है, टेन रुपीज़ क्या है, दिवाली का बोनस है। तो देखो मैक्रो यूज़ करने का फ़ायदा क्या होता है कि एक सिंगल नेम को आप अपने प्रोग्राम में जहाँ जहाँ यूज़ कर देंगे ये वहाँ वहाँ उस वैल्यू के साथ रिप्लेस हो जाएगा। जैसे यहाँ पे हमने मनी मनी वेरिए फंक्शन को यूज़ कर दिया सभी के साथ, तो मनी फंक्शन का वैल्यू क्या है, 110 है, तो ये 110 सभी को मिल चुका है। यही यूज़ होता है मैक्रो का, ठीक है।
What is file handling, ये हमारा लास्ट चैप्टर है C Language का, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट भी है, इसको ध्यान से पढ़ना। फाइल हैंडलिंग क्या होता है, full explanation. Storing data in a file and accessing data from a file called file handling. File में डेटा स्टोर करना और उस फाइल से डेटा को एक्सेस करना, यही कहलाता है फाइल हैंडलिंग। सिंपल वर्ड में बोले तो फाइल में डेटा रखना और निकालना फाइल हैंडलिंग कहलाता है, ठीक है। जब भी हम कोई प्रोग्राम बनाते हैं C Language में, मान लो ये हमारा प्रोग्राम है, तो इस प्रोग्राम की मेमोरी कहाँ बनती है, मेमोरी बनती है रैम में। ये मान लो हमारा रैम मेमोरी है, ठीक है। अब मान लो मुझे इस मेमोरी में कहीं भी, ये मान लो बहुत सारे ब्लॉक्स हैं, मुझे यहाँ पे कहीं पे भी इस मेमोरी के किसी भी एड्रेस में, ये एड्रेस मान लो, कुछ भी एड्रेस मान लो मैं दे देता हूँ रैंडम, किसी भी पर्टिकुलर एड्रेस में मुझे डेटा स्टोर कराना है इस मेमोरी के, ठीक है। तो मुझे क्या करना होगा, Variable लेना होगा। मान लो मैंने इंट ए इक्वल टेन लिया, तो ये टेन क्या होगा, किसी भी पर्टिकुलर मेमोरी के प्लेस में जाके स्टोर हो जाएगा, उसका नेम क्या होगा, ए होगा। अब जब प्रोग्राम को हम रन करेंगे तो इस डेटा को हम इस ब्लॉक से एक्सेस कर सकते हैं और यहाँ पे डेटा हम Variable के थ्रू स्टोर भी कर लिए। जब प्रोग्राम हमारा कंप्लीट रन हो जाएगा तो फिर क्या होगा, ये मेमोरी डिस्ट्रॉय हो जाएगा, ये प्रोग्राम हमारा ख़त्म हो गया। तो इस Variable में जो डेटा हमने स्टोर करा था टेन, ये डेटा भी गायब हो गया। अब हम इस डेटा को नहीं एक्सेस कर सकते। तो हम चाहते हैं कि ये जो Variable का डेटा टेन था, जो प्रोग्राम रन होने के बाद मेमोरी जब रिलीज़ हुई, रैम से खाली हुई, तो ये जब डिलीट हो गया, हम चाहते हैं ये परमानेंट स्टोर रहे। तो हम क्या करेंगे, हार्ड डिस्क में स्टोर कर सकते हैं इस डेटा को। किसके थ्रू, फाइल के थ्रू। हम सेकेंडरी स्टोरेज में क्या करेंगे, एक फ़ाइल बना लेंगे और उस फाइल में हम क्या कर सकते हैं, इस Variable के डेटा को फाइल में स्टोर करके रख सकते हैं। तो इससे क्या होगा कि जब दोबारा मुझे इस डेटा की ज़रूरत पड़ेगी टेन की, तो हम फाइल को एक्सेस कर सकते हैं, फाइल से डेटा को मंगा सकते हैं। इसीलिए फाइल की ज़रूरत पड़ती है। रियल लाइफ एग्जांपल, अगर हम कंप्यूटर सिस्टम में कुछ भी काम करते हैं, जब हम सेव कर देते हैं तो हम इसलिए सेव करते हैं ताकि हम जब बाद में उस डेटा को लेना चाहें तो हम सिस्टम से ले सकें। अगर हम सेव नहीं करेंगे तो डेटा रैम में रहेगा, सिस्टम क्लोज होते ही डेटा गायब हो जाएगा। इसीलिए जब हम सेव करते हैं तो डेटा सेकेंडरी स्टोरेज में सेव होता है और वो
एक फाइल में सेव होता है, फाइल में सेकेंडरी स्टोरेज में जो भी डेटा सेव होता है फाइल के फॉर्मेट में होता है, ठीक है। उसका extension dot T X T, P N G, ठीक है, कुछ भी हो सकता है। तो ये हो गया फाइल हैंडलिंग का कॉन्सेप्ट। अभी हम आपको फाइल में हम क्या-क्या ऑपरेशंस को परफॉर्म करा सकते हैं वो दिखाते हैं। फाइल को क्रिएट करेंगे सबसे पहले, फिर फाइल में डेटा रीड कर सकते हैं, राइट कर सकते हैं, फाइल को डिलीट कर सकते हैं, कॉपी कर सकते हैं, इन सारे काम को हम कर सकते हैं। तो अगर फाइल क्रिएट करनी है तो हम क्या करेंगे, एफ ओपन फंक्शन यूज़ करेंगे। ये क्या करेगा, अगर फाइल पहले से ही बनी होगी तो उस फाइल को ओपन करेगा, अगर नहीं बनी है तो नई फाइल बना के ओपन करेगा। इसका यूज़ हम करेंगे। रीड करना है फाइल से डेटा को, scan F, F scan F function, और मान लो कैरेक्टर बाय कैरेक्टर रीड करना है, F get C function use करेंगे। राइट करना है, फाइल में कुछ लिखना है, डेटा डालना है, तब क्या करेंगे, एफ प्रिंट एफ फंक्शन यूज़ करेंगे। कैरेक्टर बाय कैरेक्टर राइट करना है तब क्या करेंगे, एफ पुट सी फंक्शन हम यूज़ करके हम कर सकते हैं। और जो भी फाइल में हम काम करेंगे बाद में हम क्या करेंगे, एफ क्लोज फंक्शन की मदद से उस फाइल को क्या करेंगे, क्लोज भी करेंगे सिक्योरिटी पर्पस के लिए। जो भी फाइल हम ओपन किए उसे क्लोज करेंगे, ठीक है। तो चलिए प्रोग्राम के जरिए इन फाइल ऑपरेशंस को डिस्कस कर लेते हैं।
प्रोग्राम में सबसे पहले हम आपको एक फाइल क्रिएट करके दिखाएंगे कि C Language में फाइल कैसे क्रिएट किया जाता है। फाइल क्रिएट करने के लिए हम लिखेंगे कैपिटल लेटर में फाइल। फाइल एक Datatype है जो कि studio dot H header file से बिलोंग करता है। तो हम क्या करेंगे, इस फाइल Datatype का एक पॉइंटर बना लेते हैं, एफ पी नाम का, मतलब फाइल पॉइंटर। इसी पॉइंटर के थ्रू जो भी फाइल हम क्रिएट करेंगे उसको ये पॉइंटर क्या करेगा, होल्ड करेगा, उसको रिप्रेजेंट करेगा। इसीलिए हमने इसे बनाया है। मैंने आपसे एक फंक्शन बताया था, फंक्शन के बारे में, फंक्शन का नेम था F open. F open function क्या करता है, दो पैरामीटर लेता है, पहला फाइल का लोकेशन और दूसरा फाइल का मोड। तो सबसे पहले फाइल का लोकेशन हम फाइल डेस्कटॉप लोकेशन पे बनाना चाहते हैं, तो हम यहाँ पे डेस्कटॉप लोकेशन का जो पाथ है वो कॉपी कर लेते हैं। आप भी अपने सिस्टम में इसी तरह से कॉपी कर सकते हैं, क्योंकि मुझे जो फाइल है वो डेस्कटॉप में बनानी है, ठीक है। मैं आपको बनते हुए दिखाऊंगा जब फाइल बनेगी लाइव। फाइल का हम एक नेम ले लेते हैं। फाइल का हम नेम क्या ले लें यहाँ पे, राज डॉट टी एक्स टी, ठीक है। फाइल का नाम राज है, वो एक टेक्स्ट फाइल है। ये हो गया एक पैरामीटर। दूसरा पैरामीटर मैंने बोला था ये क्या लेता है, फाइल का मोड। तो यहाँ पे फाइल मोड हम रख देते हैं डब्लू, डब्लू मतलब राइट। फाइल राइट करने के लिए हम क्रिएट कर रहे हैं, फाइल में हम राइट कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी ये फंक्शन जो भी वैल्यू रिटर्न करेगा उसको कौन स्टोर करेगा, हमारा पॉइंटर एफ पी स्टोर कर लिया इसने। अब एक मैसेज दे देते हैं अपने समझने के लिए प्रिंटफ फंक्शन की मदद से, वो क्या होगा, फाइल क्रिएटेड
सक्सेसफुली, ठीक है। ये मैसेज बस हमारे समझने के लिए होगा, इसको देख के हम ये समझ जाएंगे कि फाइल बन चुका है। अब हम क्या करते हैं, फाइल को क्लोज कर देते हैं, जो फाइल हमने ओपन करा है एफ ओपन की मदद से। तो क्लोज करने के लिए एफ क्लोज फंक्शन होता है C Language में। तो अभी हमारे फाइल को कौन रिप्रेजेंट कर रहा है, फाइल का सारा कुछ अब ये पॉइंटर है, तो इसी पॉइंटर को हमें एज अ पैरामीटर यहाँ पे पास करना होगा। अगर इस प्रोग्राम को अभी मैं रन कर दूंगा ना, ये सक्सेसफुली रन होगा, कोई प्रॉब्लम हमें नहीं देगा। मैं फाइल आपको बनता हुआ दिखाऊंगा, ठीक है। डेस्कटॉप लोकेशन पे यहाँ पे कहीं देखना फाइल बनेगा। एफ इलेवन से करते हैं प्रोग्राम को रन। तो यहाँ पे जब मैसेज आएगा फाइल क्रिएटेड सक्सेसफुली, तभी यहाँ पे फाइल बनेगा। तो देखो मैसेज आ चुका है फाइल क्रिएटेड सक्सेसफुली। इसका मतलब यहाँ पे देख लो राज नाम का टी एक्स टी फाइल बन चुका है। इसको अगर हम ओपन करते हैं डबल क्लिक करके, तो ये फाइल बिल्कुल ही खाली है, इसमें कुछ भी डेटा नहीं है क्योंकि अभी हमने कुछ लिखा ही नहीं है। अब हम क्या करेंगे, इसमें लिखेंगे, इसमें क्या डेटा राइट करना है अब हम उसका कोड यहाँ पे लिख के आपको दिखाएंगे। तो सबसे पहले इफ का एक कंडीशन लगाते हैं। मान लो फाइल में हम जब डेटा राइट करने जा रहे हैं तो फाइल नहीं है या कुछ भी, कुछ भी प्रॉब्लम के चलते एरर आ जा रहा है, तो उसके लिए भी हमारे पास एक कंडीशन होना चाहिए। तो अगर हमारे पॉइंटर का वैल्यू हो जाता है नल, नल एक ऐसा वैल्यू है जो कि किसी को रिप्रेजेंट नहीं करता, ठीक है, नल मतलब नथिंग। तो यहाँ पे अगर पॉइंटर वेरिएबल का वैल्यू नल होता है तब क्या होगा, तब यहाँ पे हम प्रिंटफ फंक्शन में एक मैसेज दे देते हैं कि फाइल नॉट क्रिएटेड, ठीक है, फाइल नहीं क्रिएट होगा क्योंकि हमें एरर आया है। और यहीं से प्रोग्राम को क्या करेंगे, टर्मिनेट करेंगे, तो एग्जिट फंक्शन यूज करेंगे। ये एक इंटीजर वैल्यू लेता है एज अ पैरामीटर, तो वन पास कर देते हैं। अगर मान लो फाइल सक्सेसफुली क्रिएट हो जा रहा है तब तो जो फाइल का लोकेशन होगा, फाइल का मोड ये पॉइंटर रिप्रेजेंट करेगा, तो उसका वैल्यू तो इस नल के साथ इक्वल नहीं होगा, तब फाइल बननी चाहिए। तब यहाँ पे फाइल बनेगी तो उसका कोड अब हम यहाँ पे लिखेंगे। हमें क्या करना है, फाइल में राइट करना है। तो प्रिंटफ फंक्शन की मदद से हम क्या कर रहे हैं, एक मैसेज दे रहे हैं, एंटर आ नंबर। हम क्या करेंगे, एक नंबर इनपुट लेंगे और उसी नंबर को क्या करेंगे, फाइल में राइट करके आपको दिखाएंगे। इसमें स्लैशन लगा देते हैं और यहाँ पे भी स्लैशन लगा देते हैं ताकि न्यू लाइन में हमारा सारा काम होता रहे। अभी स्कैनफ फंक्शन की मदद से हम वो नंबर इनपुट करेंगे। तो नंबर हमें इनपुट करना तो हमारे पास वेरिएबल होना चाहिए, तभी हम वैल्यू इनपुट ले सकते हैं। तो हम इंटीजर टाइप का एक नम नाम का वेरिएबल बना लेते हैं। इसी नम में हम क्या करेंगे, जो भी इंटीजर नंबर स्कैनफ फंक्शन की मदद से यहाँ पे हम इनपुट करने वाले हैं नम वेरिएबल में, सेम यही वैल्यू हमारे फाइल में क्या होना चाहिए, राइट होना चाहिए। तो राइट करने के लिए फाइल में एक फंक्शन होता है C Language में एफ प्रिंट एफ, मतलब फाइल प्रिंट फंक्शन।
ये फाइल में राइट करता है। तो हमें क्या राइट करना है, ये जो नंबर इनपुट किया है इसी को तो राइट करना है। तो फाइल को रिप्रेजेंट कर रहा हमारा पॉइंटर एफ पी, आप देख लो यहाँ पे जब क्रिएट कर रहे तभी पॉइंटर में स्टोर कर दिए। कौन सी वैल्यू स्टोर करानी है, जो अभी हमने इनपुट लिया है स्कैनर फंक्शन की मदद से इस नम Variable की वैल्यू। तो इतना कोड अगर हम रन कराते हैं तो प्रोग्राम हमारा सक्सेसफुली क्या होगा, रन भी होगा, फाइल क्रिएट तो है ही है, पहले से ही क्रिएट है, उसके बाद इसमें डेटा भी राइट होगा। चलो प्रोग्राम को रन करते हैं। तो देखो ये सक्सेसफुली रन हुआ है। सबसे पहले यहाँ पे अगर फाइल बनेगा, फाइल क्रिएटेड सक्सेसफुली मैसेज आया, एंटर अ नंबर, एक नंबर इनपुट कर देते हैं हम वन थाउजेंड। तो वन थाउजेंड इस फाइल में राइट हो चुका है, क्लिक करके देख लो यहाँ पे आ चुका है वन थाउजेंड। तो जब ये डेटा हमने एंटर करके मारा तो यहाँ पे एक मैसेज आ जाना चाहिए था कि फाइल में सक्सेसफुली डेटा लिखा जा चुका है, राइट हो चुका है। तो उसके लिए भी आप यहाँ पे थोड़ा सा मेहनत कर सकते हैं। फाइल में नंबर इनपुट करने के बाद यहाँ पे प्रिंटफ फंक्शन की मदद से आप एक और अपने समझने के लिए मैसेज दे सकते हैं, डेटा रोट, ठीक है, इन ए फाइल। फाइल में आप जो लिखना चाहते थे वो डेटा लिख चुका है, फाइल में राइट हो चुका है। प्रोग्राम को करते हैं रन। अभी जैसे कोई भी नंबर इनपुट करेंगे 200, तो data wrote in a file, इससे क्या पता चलता है कि अब हमें फाइल जाके चेक करनी चाहिए लिखा हुआ है कि नहीं। ये आप अपने समझने के लिए अपने प्रोग्राम में कुछ भी कर सकते हैं। तो अभी देखो पहले वाला डेटा हट के अभी नया वाला डेटा आ गया 200। तो इस तरह से आप किसी भी C Language में फाइल क्रिएट करके उसमें डेटा राइट कर सकते हैं। अब सेकंड क्वेश्चन आता है, फाइल में डेटा रीड कैसे करेंगे, फाइल से डेटा रीड कैसे करेंगे। मान लो हमारे फाइल में अभी अभी हमने 200 क्या किया है, स्टोर करा है, राइट करा है। तो उसी 200 को अगर मुझे रीड करना हुआ तो मुझे क्या करना होगा, सिंपल सा काम है। जब हम फाइल क्रिएट कर रहे हैं ना, इसी टाइम पे अगर हम फाइल से डेटा रीड करेंगे तभी क्या हो सकता है, एरर आ सकता है। तो अभी हम इस वाले कोड को क्या करेंगे, कंडीशन में डालेंगे। इफ की कंडीशन में अभी हमारा ये सोर्स कोड होगा, क्योंकि जब भी फाइल से हम कुछ भी डेटा रीड करते हैं तो उस टाइम पे क्या होता है कि एरर आ सकता है। तो इफ में हमने फाइल की कंडीशन को डाल दिया, जो भी फाइल से डेटा रीड करने जा रहे, अगर मान लो कुछ भी एरर आता है तो क्या होगा, प्रिंटफ फंक्शन हमें ये बताएगा एरर अकर्ड। इसका मतलब भैया आपके प्रोग्राम में एरर आया है जब आप डेटा को रीड करने की कोशिश कर रहे थे इस राज टेक्स्ट फाइल से। अगर मान लो कोई एरर नहीं आता है तब क्या होना चाहिए, तब फाइल में डेटा सक्सेसफुली क्या हो जाना चाहिए, फाइल से डेटा सक्सेसफुली रीड हो जाना चाहिए। यहाँ पे सेमी कॉलन नहीं होगा, इफ की बॉडी होगी, क्योंकि अभी इसमें हम एक और स्टेटमेंट लिखने जा रहे हैं।
एरर आने के बाद हम चाहते हैं प्रोग्राम वहीं से बंद हो जाए, तो उसके लिए मेथड यहाँ भी यूज़ कर देंगे, एक वैल्यू दे देंगे, ठीक है। अभी ये सारा कोड हटा रहे क्योंकि ये राइट का कोड है। अभी क्या करते हैं, हम डेटा रीड कर रहे हैं तो इसको भी मिटा देते हैं, इसका भी कोई काम नहीं है। अभी सिंपल सा काम क्या है कि एफ स्कैनएफ फंक्शन हम यहाँ पे यूज़ करेंगे, क्योंकि अभी डेटा रीड कर रहे हैं। तो एफ स्कैनएफ फंक्शन फाइल से डेटा को क्या करता है, रीड करता है। तो नंबर से हम रीड करेंगे, एक नंबर वेरिएबल, नंबर टाइप का वैल्यू हमारे इस फाइल में है। तो इस डेटा को रीड करने के लिए एक वेरिएबल होना चाहिए हमारे पास, इसीलिए ये नम वेरिएबल से अभी हम फाइल से डेटा रीड करने के लिए यूज़ कर रहे हैं इसका। अब मान लो हम फाइल से डेटा रीड कर लिए, हमें स्क्रीन में चाहिए, प्रिंट भी तो होना चाहिए स्क्रीन में, तो इसको हटाओ। प्रिंटफ फंक्शन क्या करेगा, हमें बताएगा कि डेटा रीड हो चुका है कि नहीं। तो यहाँ पे सिंपली हम क्या करेंगे, प्रिंटफ फंक्शन में अपने वैल्यू को प्रिंट कर देंगे। सिंपली हमें लिखना है परसेंट डी, उसके बाद नम वेरिएबल का डेटा को हम क्या कर रहे हैं, फाइल से रीड कर रहे हैं। रीड करने के बाद हम अपनी फाइल को क्या कर रहे हैं, क्लोज कर दे रहे हैं। अभी अगर इस प्रोग्राम को हम करें रन, तो इसका आउटपुट आप देखिए 200 प्रिंट होगा, ठीक है, क्योंकि एरर अकर्ड। फाइल से डेटा रीड करते समय यहाँ पे हमें एक एरर मिला है। अभी हम फाइल से डेटा रीड कर रहे हैं तो सबसे पहले तो हमें फाइल का मोड चेंज करना होगा, आर, आर मतलब रीड कर रहे हैं। और मान लो फाइल से डेटा रीड करते समय कोई एरर आता है तो उस एरर वैल्यू को हमें किसी के साथ कंपेयर करना होगा, क्योंकि हमें अगर मान लो एरर नहीं आता है तो इस पार्ट में आके डेटा भी तो रीड करना है। तो हम क्या कर रहे हैं, सेम नल वैल्यू के साथ इसको भी कंपेयर कर रहे हैं। ये हमने नहीं करा तो यहाँ पे वही सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। तो एक एक्स्ट्रा हमने पैरेंथेसिस यहाँ पे क्लोज किया तो उसको यहाँ पे क्या कर लेते हैं, ओपन कर लेते हैं। अभी देखो हम जिस भी फाइल से डेटा को एफ स्कैनएफ फंक्शन की मदद से रीड कर रहे हैं उस फाइल को कौन स्टोर करके रखा हुआ है, ये हमारा फाइल पॉइंटर। तो हमें क्या करना होगा, इस फाइल पॉइंटर को भी यहाँ पे दिखाना होगा, तभी क्या होगा कि पता चलेगा कि हम जो नंबर रीड करना चाहते हैं वो पॉइंटर एफ पी फाइल से लेना चाहते हैं। तो हमें यहाँ पे सिंपली क्या लिखना होगा, एफ पी पॉइंटर और कॉमा दे देना है। इस प्रोग्राम को अगर अभी हम रन करेंगे कोई एरर मिलेगा तो प्रोग्राम यहीं पे टर्मिनेट होगा, और मान लो कोई एरर नहीं आता है तो वैल्यू नल के साथ बराबर नहीं होगा तो डेटा रीड होगा, जो भी डेटा रीड होगा वो स्क्रीन में दिखेगा। प्रोग्राम को करते हैं रन अभी, तो देखो सक्सेसफुली तो अभी रन हो चुका है, देखते हैं क्या होता है। तो यहाँ पे ज़ीरो आया है, ज़ीरो, जबकि हमारे फाइल में डेटा क्या है, फाइल में डेटा है हमारे कुछ भी नहीं है, ठीक है, अभी फाइल में डेटा कुछ भी नहीं है।
तो कंट्रोल एस से एक डेटा डाल देते हैं इसमें फोर, हमने अपने से अभी एंट्री कर दिया, ठीक है। अभी क्या करते हैं, प्रोग्राम को फिर से रन करते हैं। आप अपने से भी रीड कर सकते हो, जाके राइट कर सकते हो। अभी रीड करेंगे, अभी अगर फोर आउटपुट आता है इसका मतलब हम रीड कर पा रहे हैं। चलो फिर से फाइल में चलते हैं। यहाँ पे क्या करें, अभी इसको हटा के अपने से डेटा क्या डाल देते हैं, टेन थाउजेंड। कंट्रोल एच से सेव कर रहे, प्रोग्रामिंग स्क्रीन में आते हैं, अभी फिर से रन करते हैं। टेन थाउजेंड आउटपुट आया, इसका मतलब डेटा रीड हो पा रहा, फाइल से हम डेटा को फेच कर पा रहे हैं। तो फाइल हैंडलिंग का यही कॉन्सेप्ट है, फाइल क्रिएट करना, रीड राइट ऑपरेशन परफॉर्म कराना। आपको क्या करना है, एक फाइल को दूसरे फाइल में कॉपी करना है, फाइल को डिलीट करना है, इन सभी का प्रोग्राम बना के प्रैक्टिस करना है। उम्मीद करते हैं आपको हमारा ये C Language का कंप्लीट सीरीज पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो theory notes जो मैंने लिखाया है उसके लिए लाइक करिए, कॉन्सेप्ट जो समझाया है उसके लिए शेयर करिए, और जो प्रोग्राम बना के हर चैप्टर का मैंने दिया है उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।
ये हैं कुछ C Language के Basic और इम्पोर्टेंट प्रोग्राम्स जो आपको एग्ज़ाम में देखने को मिल जाएगा। कोई भी एग्ज़ाम देना सेमेस्टर का, आपको C Language का यही सब प्रोग्राम दिया जाएगा। पहला है add two numbers, second calculate area of circle, rectangle, triangle and square, third calculate factorial, fourth हो गया check number is odd और even, prime number, palindrome number, perfect number, multiplication table print करके दिखाइए किसी भी नंबर का, Armstrong number, Fibonacci, Tribonacci series print करके दिखाइए, reverse number, sum of digits, sum of array elements, find smallest and biggest element of array, palindrome string, pattern programs बनाइए, बहुत सारे पैटर्न होते हैं, calculate sum and average of student marks. तो ये जितने भी Basics प्रोग्राम्स थे ये आपका होमवर्क है, आपको बनाना है। अगर इन प्रोग्राम्स को बना लेते हैं तो एग्ज़ाम में जो प्रोग्राम पूछेगा इससे बाहर तो पूछेगा नहीं, ये गारंटी है, मैं गारंटी देता हूँ इसकी। अगर आप कंप्लीट C Language सच में सीख गए हो, आपको ये video अच्छा लगा हो, मेरी मेहनत अगर पसंद आई हो तो video को लाइक करिए, शेयर करिए और अपने हर फ्रेंड्स के बीच इसे पहुंचाइए ताकि वो भी C Language आपकी तरह बहुत ही आसानी से एक video के ज़रिए सीख सकें।